नमस्कार साथियो मैं हूँ अन्रा मिस्रा और आज एक वार फिर से आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक वार फिर से स्वागत करता हूँ साथियो आज हम लोग या हम क्या लोग हैं हम अके लिए हम स्वयम हैं आपके सामने फिर से प्रिकट हो गया हूँ और एक नए वीडियो के साथ चो कि हम कह सकते हैं भारत का भोगो लेयानी की इंडियन चियोगरफी पार्ट वन है और ये पार्ट जो है हम जो है जब हम सुरुबात करते हैं तो हमेशा बड़ा ही बनाते हैं लोगों को जो मुझे जानते हैं पुराने समय से मुझे जानता हूं कि हमेशा मैं बड़ा ही वीडियो बनाता हूं ठीक है और इस वीडियो का एक छोटा सा पर्चे हम मुझे लगा कि कुछी मतलब नहीं है छोड़ने का दुबारा से करते रही है ठोड़ा बाद सपोर्ट करते रहे लोगों का ठीक है इस वीडियो के बारे में बता दूं कि यह जो वीडियो है यह कॉंप्लीट पेकेज होने बाला है इंडियान जुगरफी का इंडिय जिगलफी वेल्ल्ल जिगलफी इंडियान एकॉनमी और वीडियो और दे चुकह हूं आपको जिससे लोगों को लाग हो रहा है आनंद ले रहे हैं जो कि मैंने सीरीज बनाई है जिसका नाम रखा है Zero to Hero Guaranteed. Zero to Hero कैसे होगा कि आप माल लिजीए कि आपको किसी भी तरह से आने कि आप पढ़ने बैठे हैं और पढ़ने के बाद आपको जिगरफी का जीवी नहीं आता है तो मैं आपको इस बात की गारंटी लेता हूँ कि आज जिगरफी के लिए आप क्या बन जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद आप हीरो बन जाएंगे hero बनने के लिए सर्थ सर्फ इतनी होगी कि आपको इस video को देखना होगा इस video को देखना होगा इस video को देखने के साथ एक notebook और एक pen ले लेना है pen लेने के बाद आप जब note कर लेंगे तो आपका एक complete जो है एक study हो जाएगा जिसमें आप जब भी किसी भी exam में बैठेंगे चाहे कोई भी exam हो चाहे one day हो चाहे कोई भी हो छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा जब exam में आप बैठेंगे तो आप उस topic से आका है भारत के भूगों से जड़े होए परसनों को आप आसानी से हल कर पाएंगे इस बात की guarantee लेता हूँ बस सर्त मैंने बता दी कि आपको वीडियो देखना होगा जो लोग मुझे जानते हैं पहले से जो मेरे वीडियो देखते हैं उनके बारे में उनने कुछ बैताने की जरूद नहीं है मैं बस इतना जानता हूँ कि मैं कहके ले लेता हूँ मैं subject की कहके ले लेता हूँ क्या ले लेता हूँ class लेता हूँ बैसे ही जब आप इस वीडियो को देख लेंगे तो आप जोगरफी के जितने भी person होंगे उनकी कहके ले लेंगे तो यहाँ पर ले ही रहे हैं हम class भी ले रहे हैं उसके बाद हमें exam में जाके वहाँ पर solve करना है तो चलिए फिर आज इस वीडियो को शुरू करते हैं और सर्थ मैंने बता दी कि आपको इस वीडियो को बड़ा धहर के साथ देखना पड़ेगा क्योंकि हम नए व्यक्ति से connect नहीं उपाते हैं नए व्यक्ति से connect होने के लिए सर्थ सिर्फ इतनी होती है कि आपको कुछ समय देना पड़ता है क्योंकि मैं आपको और आप मुझे नहीं जानते हैं तो जब नहीं जानते हैं तो जानने के लिए हमें कुछ समय देना पड़ेगा तो इस बात की guarantee देता कि आप सिर्फ 10 से 15 मिनट का वीडियो देख लेना उसके बाद आप मुझसे connect हो जाएंगे और मैं इस बात की सर्थ लगाता हूं कि आप 12 से 20 गंटे का वीडियो देख लेंगे तो आप बोर नहीं होंगे आपको पूरा आनंद आएगा पूरा आनंद आएगा यानि कि आपने बीडियो बहुत से देखे होंगे दो गंटे तीन गंटे में बोर होने रखते हम बोर भी आपको नहीं होने देंगे पूरा आनंद भी दिरवाएंगे तो हमारा काम है कि आपको यहाँ पर इस बीडियो को पूरा दिखाना तिक है अपना लेबल थोड़ा हटके रहता है हम है ठोटा सा अलग style में यहाँ पर हम देते हैं हम teacher बनके नहीं पढ़ाते हम यहाँ पर बच्चा बनके और एक आम भारती बनके पढ़ाते हैं एक आम भारती जो होता है वो आप लोग समझे जीते हैं किस तरह का होता है तो चलिके फिर आपका यह जो इंडियान जुगरती क करना ना भूलें साथ ही कमेंट करके थोड़ा सा बता दिया करें छोटे-मोटे कमेंट डाल के बता दिया करें कि वीडियो कैसा लगा ठीक है और चलिए तो नदर डालते हैं आपका इस वीडियो में हमें क्या-क्या पढ़ना है इस वीडियो में संपूर अध्यन होगा आपका एक एक परसन जो आप हल कर पाएंगे, ठीक है, सबसे पहले इसमें बात करेंगे आकरती, इस्तिती, विस्तार के बारे में, इसके बाद हम आगे बढ़ जाएंगे सीर्स पांच, छेत्रपल वाले राज्यों के बारे में, पड़ेसी दोसों की सीमा पर अबस्तित राज्यों के बारे में, भारत के अंतिम सीमा बिंदूओं के बारे में, इसके बाद पड़ोसी देसों के साथ सीमा बिस्तार के बारे में, प्रमुक अंतराश्टी सीमा रेखाओं के बारे में, भारत के किन किन राज्यों से करकर रेखा होकर गुजरती है, सीर्स पांच, छेत के बारे में बात करेंगे, बारत की समुद्री सीमा के बारे में बात करेंगे, जिसमें प्रयादेशिक समुद्री सीमा आजाती है, अवचिन मंडल समुद्री सीमा आजाती है, अनन आर्तिक छेत्र भी आ जाता है, बारत की चक्टानों के बारे में बात करेंगे, जिसमें आप परवती छेतर, उत्तरी मैदान, प्राइदीपी पठार, रेगिस्तान, तटिय मैदान और दीप समूँ, ठीक है? तो इसको हम एक एक करके समझे कैसे हम पढ़ने वाले हैं, तो हम यहाँ पर देखेंगे, भारत की भुह आकरती यानि कि जो पूरा भारत देश है, उसकी भुह आकरती को हम साधार रूप से छे भागों में यहाँ पर देखकर पढ़ने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला जो आता है, उत्तर का हिमाले, परवस्रिंखला, दूसरा जो आ जाता है, प्राइदीप ये पठार, तीसरा जो आ जाता, तट्रवर्ती ये मैदान, उसके बाद आ जाता, उत्तर भारत का मैदान, उसके बाद आ जाता, दीप समू, उसके बाद आ जाता, भारती मरिश्टा, जिसको हम रेग इस्थान की कहते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर सबसे पहले बिवाजन करेंगे, हिमाले का बिवाजन, जिसमें सबसे पहले पढ़ने वाले हैं, ट पंजाब हिमाले आ जाता है कुमाहिय। हिमाले पर उत्तर भारत का मैदान में हम देखें जिसमें आपका खादर, बांगर, भाबर तरह ही आ जाता है। इसके बाद हम हिमनदों के बारे में चर्चा करेंगे जिसमें देखें जालेने कि सियाचिन बड़ी है कि क्यों बड़ी है तो हम यापर कुछ टॉपिक्स जुँए जैसे कि कुछ बंदे जो थे बंदे नहीं में बच्चे कह सकते हैं तैयारी करने वाले लोग वो जाते हैं कोट में और वहाँ पर केस करते हैं कि ऐसे से हमने जो ससाइनी लगाया था हमने कुछ बगेरा जो है उसमें हमने ससाइनी को देखा था तो हमने जब लगा दिया तो ससाइनी गलत माल लिया या फिर माल लिया तो किस आधार पर ससाइनी बारे में दूसरा आजाता है आपका परवत सिरीडियों के बारे में तो इसमें पठारों की बात करें तो मालवा का पठार, बुंदिरकंद का पठार, बिंद्यांचल, बगेलखंद का पठार, मेगाले का पठार, महाराष्ट का पठार, डंडदारियन का पठार, तेलंगाग चलह करें ये थाल्ड जाट भूर गांड पाल गाट उया अगुन पार बात करने वाले हैं नेक्स लिज नम बात करेंगे ने तटर्वरती ज़रटी मेयदानू है और हम पर पूर्थ जटर्चार करेंगे सि screening हम आगे बढ़ जाएंगे अपवाद तंत्र के बारे में या नहीं ड्रेनिंग सिस्टम के बारे में बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है यह इसके बारे में आपर चर्चा करने बाले में इसके हम बात करेंगे जल गिरड चेत्र यानि के बारे में बात करेंगे अपवाद रो तो गंगा नदीतन तो ब्रह्मों पुत्र नदीतन ठीक, दूसरा जो आजाता है प्राइदीव विबातन तो इसमें हम आगे बात करने वाले हैं, इसके बाद हमें आपर देखेंगे पश्मी तटीय दीप, बेस्टन, कॉस्टल, आइसलेंट, पीरम, भेंसला, खाडियावेट अलियावेट, एलिफेंटा, सालसेट और बूचर, पूर्वी तटी दीप के बारे में बात करने में हैं जिसमें आपका आजाता है न्यूमूर दीप, गंगा सागर दीप, गंगा डेल्टा, पंबन या मनार की खाड़ी वाले, वीलर दीप, मानदी, ब्रहमडी के महाने पर इसमें बात करेंगे, सिंदु नदी तंतर के बारे में, सतलज, व्यास, रावी, चिनाब, छे लम, छे नदीओं के बारे में आपर पढ़ने वाले हैं, इसमें बाइं तट से मिलने वाली नदीओं के बारे में बात करेंगे, जिसमें चासकर, सियांग और सियगार हो जाती ह इसके बाद काबुल नदी के बारे में हम बहुत वरी गंगा नदी तंतर के बारे में बात करें जिसमें आप का जाता है गंगा नदी की साइक नदियों के बारे में दाये तटकी साइक नदियां यमना सून टॉंस पुनपुन दामुतर तंसा टॉंस बाये तटकी नदियों के के बारे में थोड़ी स्चानकारी लेंगे जिसमें आपका हुजा था चंबल नदी बेतवा नदी के नदी सिंद्र नदी बाए तड़की नदियों के बारे में बात करेंगे ब्रह्मों पुत्र अप्वाथ अंतर के बारे में इसकी साइक नदियों के बारे में बात करेंगे ज पढ़ने का तरीगा बता दू इसकी लंबाई उद्गमिस्थान किस तरह से यह सारी की यह आपर पढ़ने वाले हैं कुछ अन्य नदियों के बारे में बात करेंगे जो बंगाली खाड़ी में अपना चल गिराती हैं जैसे की आपका हो जाता है जोंक, तेल, सिवनात, इव, मा दो, प्रवरा, मंजीरा, पूड़ा, विन गंगा, बर्दा, इद्रावती, प्राण इता, कोईना, पंची गंगा, दूद गंगा, तुंगबद्रा, मूसी नदी, इनके बारे में यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं नेक्स नम बात करेंगे अरब सागर में जल गिराने वाले नदियों के बारे में लूनी नदी, सामर्वती नदी, माही नदी, घगर नदी, नर्मदा नदी, तापी, सतरंजी, भादर, मांडवी, जुआरी, सावरती, पेरियार, बरत, पुझा और बेमानाद नदी इसके बारे में हमें यहाँ पर बात करने वाले हैं नेक्स नम बात करेंगे राज ताथा केंसासे प्रदेशतों की जीलों के बारे में जम्मुकस्मी, बुलर जील, डल जील, गाडसर जील, सेसनाग, वेरिनाग, कोसरनाग, तेसमरी, गंगावल और मानसवल इमाचल प्रदेस की नदियों के बारे में बिरंगु, मच्छी ताल, रेडुका, सूरज ताल, चंदर ताल, उत्रागंड की बात करें तो नयनी ताल, डोडी ताल, भीम ताल, साथ ताल, देप ताल, हे ताल, खुर्पा ताल, रक्ष ताल, नौक नेक्ट बात करेंगे पंजाब की सुखना जील, राइस्तान की बात करें तो राय समन, जय समन, नकी, सांभर, फते सागर, लूण करसर, डीडवाना, फ्योहौला, आना सागर, डेवर, कुचालान, पुसकर जील, महराश्त की बात करें तो लोनार जील, ओबई जील, नेक्ट करें उडीजा की तो उडीजा में आपका चिलका आ जाता है मडीपूर में आथ बात करें तो लोगटग जील, के बोलाम जाओ, ठीक, सिक्किम की बात करें तो सांगमा चील के बारे में हम बात करने बाले हैं ठीक है, चलिए, नेक्स्ट देखते हैं इसमें और के हम क्या प्रपात नो कलिकाई जल प्रपात हुंटरू जल प्रपात राजर जल प्रपात वारही पानी इसके बार डूडूमा बजराही अमबोली ठीक है इस तरह को खुछ जल प्रपात है चलिए आईए सबसे पहला टॉपिक देखते हैं भारत की आकृति इस्तती एवंबिस्तार से पोजीशन एंड एक्स्टेंशन फिर से बोदू पहला टॉपिक आकृति इस्तती एवंबिस्तार किसके उपर गिलोब की उपर यानि कि जो हमारी क्रत्वी है इसके उपर भारत कहां पर इस्तत है इसका विस्तार कितना है इसकी लंबाई कितनी है इसकी चोडाई कितनी है इ भारत का बिस्तार की बात करें तो उत्तर में लदाक से लेकर यहां से उपर से मैं आपको दिखा दूँ उत्तर में लदाक से लेकर नीचे चलते चले आएंगे कन्या कुमारी तक कितना है फैला हुआ है लगवक बत्तिस सो किलो मीटर तक फैला हुआ है पूर से लखे पश्च यह मौटा मौटी बता रहे है, ठीक है? इस्थिते के अगर बात करें, तो उत्तरी गोल आर्ध में यह इस्थित्देश है, ठीक है? करक रेखा जो है हमारे भारत देश सह बीच ओ बीच से गुजरती है, जो की आठ राजियों से होकर बुजरती है क्या करकर रेखाओ तो इसके बारे में आगे चल्चा करेंगे दच्छिड से उत्तर की ओर अगर बात करें तो भारत की मुख्य भूमी का बिस्तार जो है नीचे से देखें यहाँ से सुरू होता है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी आचा डिग्री छे मिनट उत्तरी आचांस के बीच में यह फैला हुआ है डिटेल में हम जानेंगे ठीक है पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें यहां से पश्चिम से पूर्व की अगर हम बात करें तो यहाँ पर यह आपका पश्चिम और यह है पूर्व तो पश्चिम से पूर की अगर बात करें तो यहाँ पर 68 डिग्री 60 मिनट पूर भी देशांतर से लेकर चलते चले हैंगे 97 डिग्री 25 मिनट तक इसकी चोड़ाई है समझे रहा ना उत्तर से दच्छड और या दच्छड से उत्तर की बात करें आप पूर से पश्चिम तो समझ में आ रहा है न हैं आपको उसके बाद बात करें लगबबग दोनों का देखा जाये यान की 10 छे से उत्तर कितना देशांतरों के बिस्टता conservative एंट कितना आच्छांसों का परति से पूर की अगर बात करें तो कितना बिस्टता रहें 30 डिग्री आच्छांसों का ठीक है चलीए इसको हम किलि साथ देशों के साथ इस्तली सीमा बनाता है, जिसकी कुल लंबाई की बात करें, साथ देश कौन से हो जाते हैं, यहां से सुरू होता पाकिस्तान से, गुजरात का चलता चला जाता है, इस तरह से चलता है पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद यह इस तरह से अफगानिस्तान, अ और यहां पर चलता चला जाता है चलता चला म्यामार आ जाता है इस तरह से म्यामार के बाद यहां पर आपका बंगलादेश आ जाता है तो लगबग मैंने कितने बता है साथ देशों ते इस्तली सीमा का निर्मार करता है जिसकी कुल लंबाई जो है कितनी है 15200 किलो मीटर है ठ तर्टी सीमा की तो तर्टी सीमा यहां से गुजरात से सुरू होती है इस तरह से इसके बारे में डिटेल में जाने के इस तरह सुरू होती है गुजरात फिर महाराष्ट गोवा फिर करनाटक फिर केरल पिर तमिल नाडू इसके बाद आंध्र प्रदेस आंध्र प्रदेस इसक सात अजार पांसो सूल है या मोटा मोटी जो होती सूल होता है लेकिन पॉइंट में कुछ करके हैं आप है स्तरह लिग दिया है तो साट अजार पांसो सत्रह किलिए मैं भारत में बर्तमान में 2021 में अगर बात करें तो 28 राज्य तथा आठ के इंसासित प्रदेश है ठीक है तो चलिए फिर आपका शुरुबात करते हैं आगे बढ़ते हैं सबसे पहले भारती इस्तिति विस्तार के बारे में तो भारत की आकरती जो है चतुसकोंडी है गुलार्द तता पूर्वी गुलार्द में है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि आचांस की दरश्टी से भारत उत्री गुलार्द का देश है तता देशांतर की दरश्टी से हमारा पूर्वी गुलार्द का देश है भाया ये कैसे हो गया तो आईए इसको किलियर करते हैं मान लीजिए है हमारा globe यानि कि हमारी प्रत्वी है और प्रत्वी पर के इस तरह की रेखाएं होती है दो तरह की रेखाएं मानी जाती है जिसमें खड़ी जो रेखाएं होती है उनको देशांतर रेखा कहते हैं और लेटी यानि कि latitude जो होती है उनको आचांस रेखा कहते हैं तो जीरो डिगरी देशांतर जो है बीचो बीच पे प्रत्वी के ऊपर खीची जाती है इस तरह से यानि खड़ी खड़ी रेखा इस तरह से खीची दी जाती है तो जीरो डिगरी देशांतर के पूर बाला जो भाग होता है वो पूर्वी गोलार्द कहलाता है यानि कि पूर्वी विस्तार जो है मौटा मौटी 68 डिगरी पूर्वी देशांतर से लेके 97 डिगरी पूर्वी देशांतर में है समझ रहा है ना तो पूर्वी सब्द का इस्तामाल हुआ यानि कि भारत जो है पूर्वी गोलार्द का देश है देशांतर की आदार पे वहीं हम अगर बात करते हैं फिर से गुलोग बना देते हैं इस तरह से मालीजी तो हमने 0 डिग्री आचांस कीज़ दिया तो 0 डिग्री आचांस को हम कहते हैं विस्वत रेखा का मतलब है प्रत्वी के बीचों बीच में यानिकी दो भागों में यह ब आठ डिगरी से लेकर कितना माना जाता है 37 डिगरी उत्री आचांस माना जाता है समझ रहा ना तो पूर्वी देशांतर और उत्री आचांस का देश होने का मतलब सीधा सा यह हुआ कि भारत देश जो है पूर्वी गोलार्द तथा उत्री गोलार्द में इस ते देश हैं तो उत्री गोलाद में कब जब आचांस की द्रश्टी से देखा जाए क्यों क्योंकि 8 डिगरी उत्री आचांस से लेकर 37 डिगरी उत्री आचांस तक इसका क्या है आचांसी विस्तार है मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर 8 डिगरी से लेकर यहां पर मैं जून करके दिखा द इस्तार है वहीं देशांतरी विस्तार की अगर बात करें है तो माना जाएगा 68 डिगरी यहां से सुरू होता है इस तरह से कुजरास से सुरू होता है 68 68 67 71 73 74 75 76 77 88 89 89 82 82 यहां पर क्या हो जाता है यह उत्तरपर मिर्जापुर में आ पर 82, 83, 84, 85, 87, 88, 89, 90, 91, 93, 94, 95, 96, 97, 97, 97 आपर आजाता है आपका अर्णा चल तो 68 68 पूर्वी देशांतर से लेकर 97 पूर्वी देशांतर तक इसका आच्छांतरी विस्तार है तो उत्री गोलार्द तता पूर्वी गोलार्द में इस्ति देश हैं समझ मा गया तो फिर से बोल कि आच्छांस की दरश्टी से ये बोला जाए तो उत्री गोलार्द में इस्तित है वहीं देशांतर की आधार पे अगर बोला जाए तो पूर्वी गोलार्द में इस्तित ये देश हैं बारत का आच्छांसी विस्तार की अगर बात करें तो आठ डिगरी चार मिनट से लेकर 37 डिगरी 6 मिनट उत्री गुलार्थ के बीच में इस्तित है यानि कि यहां से सुरू होता है इस तरह से चलते चले जाते हैं चलते चले जाते हैं और 37 डिगरी लड़ाख में खतम हो जाता है वहीं देशांतरी बिस्तार की अगर बात की जाए तो देशांती बिस्तार जो है 68 डिगरी 7 मिनट से लेकर 97 डिगरी 25 मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में इस्तियां से शुरू होता है अर्शट 71 एस तरह ठीक है तो भारत जो है बिस्त में सेत्रबल की दिरश्टी से सातमा सबसे बड़ा देश है वहीं जनसंक्या के आधार पेर यह दी देखा जाए तो भारत जो है दूसरा सबसे बड़ा देश है उसके बारे में आगे बात करेंगे देश का मानक समय की अगर बात की जाए देश का मानक समय जो है पूर्वी देश अंतर है साड़े व्यासी पूर्वी देश अंतर हैं जो कि भारत के उत्तर प्रदेश नामक एक राज्ज में मिरजापुर नामक जिले से होकर गज़ाता है यह ग्रीन विज समय से साड़े-पांच घंटे आगे है इसक ग्रीन विच से यानि कि लंदन का जो ग्रीन विच से यानि जीरो डिगरी देशांतर से कितना आगे है साड़े ब्यासी साड़े व्यासी का मतलब यह है कि मान लीजिए मैंने आपको बताया था कि यह गलोब है गलोब पर आप मान लीजिए यह है गलोब और गलोब पर यह 0 डिगरी देशांतर है 0 डिगरी देशांतर का पूर बाला भाग जो है पूर में जाते हैं तो एक पूर में जाते हैं तो क्या होता है समय जो होता है पिलस होता है और पस्षिम क्यों जाते हैं यानिकि 0 डिगरी देशांतर के पूर पस्षिम क्यों जाएंगे तो समय जो होगा गटेगा ठिक और मैंने आपको बताया था कि 21 प्रत्थिवी को एक डिगरी पार करने में क चार मिनट समय लगता है इसके बारे मैं आगे बात करेंगे अभी केवल आप सुन लीजिए चले तो मैंने क्या बताया भारती मानक समय रेका साड़े व्यासी पूर्वी देशांतर पर इस्तित है और भारती मानक समय रेका भारत के पांच राजियों से होकर गुजरती है तो पांच राजी कौन कौन से हैं तो यहां पर सबसे पहला जो आ जाता है उत्तर प्रदेश यहां से शुरू होता है इस तरह से हम यहां पर देखा सकते हैं आपको इस तरह से यानि कि आपका हो जाता है उत्तर प्रदेश इस तरह से आता है उत्तर प्रदेश से होता हुआ यह पिर आंध्य प्रदेश से होता हुआ ये गुजर जाता है समझ पा रहा है ना तो मैं फिर से बता दूँ भारती मानक समय रेका भारत के पांच राजियों से होकर गुजरती है पहला जो है उत्तर प्रदेश दूसरा जो है मत्य प्रदेश तीसरा जो है आपका च्छतिस बिच के समय से क्या होता है आगे चलता है भारत क्यों चलता है उसको हम आगे किलियर करेंगे भारत का कुल छेत्रपल जो है 32,87,263 बर किलो मिटर है जो कि विश्व के कुल छेत्रपल का कितना है दो दसमलब चार दो परसेंट है ठीक है और विश्व में ये छेत्रपल के आध सात्मा सबसे बड़ा देश है भारत में बारत में विश्व की कुल जन्संक्या का सत्रे दस्मलब पांच तीन पर USA, नमबर चार पर इंडोनेसिया, नमबर पर ब्राजील, नमबर छे पर आपका पाकिस्तान, नमबर साथ पर नाइजीरिया, और नमबर आठ पर जो आपका आजाता है, वंगला देश आजाता है, ठीक है, छेत्रपल के आदार पर बात करें कि दुनिया का सबसे अधि है, वो आता है आपका USA, नमबर पांच पर जो आता है आपका व्राजील, नमबर छे पर आता है आपका ऑस्टेलिया, नमबर साथ पर आपका नमबर जो आता है वो आता है भारत का, नमबर आटमा जो है वो है अर्जेंटीना, ठीक है, तो एक नजर फिर से डाल दू, सबसे नमबर एक पे आता है आपका रूस, दूसरे नमबर पे कैनेडा, नमबर तीन पे आपका आपका चीन, नमबर चार पे USA, नमबर पांच पे ब्राजील, नमबर छे पर आपका ऑस्टेलिया, नमबर साथ पे आपका आता है, क्या भारत, समझगा ना, चलिए, तो भारत से पाख 41,000 भारत में गाउं हैं जो 2011 की जनगड़ना के साफसे 2021 चल रहा है इसकी जनगड़ना होगी उसके आतार पर हम बात करेंगे ठीक है चलिए आगे बात करते हैं पश्चिम से पूर की और मैंने आपको बताया था कि प्रत्वी जो है पश्चिम से पूर की और घूमती हुई प्रत्वी का लगवग 360 देशांतर रेखाएं हैं और प्रत्वी को 360 रेखाएं या कर 360 देशांतर रेखाओं को घूमने में या फिर पार करने में 24 गंटे यानि कि 1440 मिनिट का समय लगता है और प्रत्वी को मैंने आपको बताया था कि प्रत्वी जो है 4 मिनिट में 1 डिगरी देसांतर को पार कर पाती है इसलिए भारत के पच्चिमी सोर जो कि आपका 68 डिगरी 7 मिनिट पूर्वी देसांतर से लेके पूर्वी छोर जो इसका है 97 डिगरी 25 मिनट पूर्वी देशांतर गूमने में प्रत्वी को लगबग 120 मिनट का समय लगता है यानि कि आणाचल प्रदेश पो गुर्दिरात के मद्धिल लगबग 2 गंटे का अंतर होता है किलियर करेंगे एक एक पॉइंट भी विस्तों में अधिक देशांतर्य विस्तारard वाले देश्तों में मद्ध की जो बीच की जो रेखा होती है यानि कि नju 13 मेरा तो मद्ध की देशांतर रेखा को मानक समय रेखा मान जो मानी जाती है वहीं का जो समय होगा वह पूरे देश का समय मान लिया जाता है तो भारत में इस समस्या का समाधान करने के लिए साड़े ब्यासी पूर्वी देशांतर को पूर्वी देशांतर को भारत के मानक समय के रूप में निधार किया गया है इस को स्विकर कर लिया गया और यहीं पर यानि साड़े 82 पूर्वी देशांतर को पर जो समय होगा पूरे देश का समय माना गाएगा इसका मतलब अंतरराष्टी मानक समय रेखा जो होती है जीरो डिगरी देशांतर लंदन के ग्रीन बिच नामकिस्तान से गुजरती है और व ग्रीदेशांतर से लेकर 85 पूर्वी देशांतर के मथ 5.5 घंटे का समय अंतराल है क्यों कि भारत जो है पूर्वी गोलाग में स्टित है इसलिए मैंने आगको बताया था कि भारती अमानक समय साड़े ब्यासी पूर्वी देशांतर यानि की गिरीनिवीच के समय से साड़े पांच घंटे आगे होगा इसका मतलिवी होगा कि भारत में सामके साड़े पांच बज रहे होगा तो लंदन में कितना समय होगा लंदन में साड़े बारे बज रहे होगे अगर भारत में साड़ फिर से clear करते हैं मैंने क्या बताया मान लीजिए आपका ये है गूलार्द गूलार्द है यानि कि पूरी प्रत्वी है इसको मान लेते हैं जीरो डिग्री देसांतर और ये यहाँ पर मान लीजिए लंदन लंदन के समय से क्या है मैंने बताया तागे अगर पूर की ओर बढ़ते हैं इस तरह थे पूर की ओर तो समय क्या होगा पिलस होगा पस्चिम की ओर जाते हैं इधर की ओर तो समय होगा माइनस मैंने आपको बताया था कि पिरत्वी जो है किसी भी पिरत्वी क्या गोल जो बस होती है उस पर 360 अंस का कोण खींचा जा सकता है तो इस गुलोब पर भी क्या है पिरत्वी जो है एक पूरा चक्कर लगाने में कितना समय लेती है 24 गंटे का 24 गंटे को अगर हम गुणा कर देत हैं कितने का 360 का अगर हम भाग देते हैं वो 60 का 360 का भाग देते हैं तो निकल के आएगा बरावर कितना आ जाएगा चार तो एक डिगरी पार करने में कितना समय लगता है चार मिनट का समय लगता है प्रत्वी को तो यहां पर मैंने क्या बताया प्रत्वी का देशांत्री व विस्तार जो है वो कितना है 30 ओossen दीजीु तो भारत का मैंने कया बताया बारत जो है कितना फैला हुआ इस तरह से मालीजे बारत है भारत यहां से अरसट से सुरू होता है अरसट से और मालीजे 97 पर खत्म हो जाता है तो यह मोटा मोटी जो इसका निकल के आता है कितने 33 विस्तारों निकल के आता 30 का क्योंकि अगर गुजरात के एसाब से हम कर लें कि गुजरात में पांच बज़ रहे हैं तो पूरे देश में अंतर कितना आ रहा है दो गंटे का तो हम बीच का समय निकालते हैं तो अरसट से हम बढ़ेंगे 99,77,77,47,47,46,47,98,89,89,86,18, erstmal यानी कि पूरे ब्यासी पर पांच बज़ रहें हैं तो पूरे देश में क्या बज़ रहें होंगे पांच बज़ रहें होंगे अब यह साड़े-वìnसी साड़े-फाँच गंटे का अंतर कैसे आया? तो उसको माल miss आएं चाले एक नेचर पहले तो हम छड़ा सा यहा अ पे रीजर निकाल लेते है इसको छड़ा सा नकर देते हैं इस तरह से 시ह करते हैं Craft hardly को कितना समय का अंतराल है साड़े पांच गंटे का कैसे आ हम इसको भी रहा करते हैं anál साड़े व्यासी को गोड़ा करें 82 दसमला 5 या नहीं 82 गुणा 4 क्योंकि एक डिग्री को पार करने में एक डिग्री को पार करने में कितना लगता है 4 मिनिट तो 82 तो 82 का गुणा कर देते हैं 4 में तो 82 गुणा 4 बराबर आ जाएगा 2, 328 ठीक पिलस कर देते हैं 0.5 multiply 4 यानि कि कितना आजाएगा 2 तो 328 पिलस दो बराबर आ जाएगा कितना 330 यानि कि 0 डिग्री से लेकर 0 डिग्री से लेकर 85 पूरवी देशांतर तक कितना मिनिट का अंतर आ गया 330 मिनिट तो 330 मिनिट इनकलाए तो हम इसको क्या कर देते हैं भाग दे देते हैं, 60 का, तो 330 में 60 का भाग देंगे, तो 6,35 यानी कि 5 गंटे और 30 मिनिट हैं, यानी 5 गंटे का अंतर हो जाता है, के लिए रुगा, किते अंतर हो जाता है, 5.5 गंटे का अंतर हो जाएगा समझ मैं है न, क्योंकि अब वहीं बात आ जाती है यहाँ पर अब मान लीजिए साड़े पांच गंटे का जैसे मान लीजिए अंतर आ गया तो यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना देशांतरी विस्तार है यहाँ से लेकर यहाँ तक 68 डिगरी 7 68 degree 7 minute से लेकर 7 minute से लेकर 97 degree 25 minute तक है तो यहां पर कितना हो रहा है कितना हो रहा है यहां पर जो हो रहा है वो हो रहा है 30 degree तो यहां का मानेंगे तो 23 विस्तार कितना हो रहा है 30 degree यानि कि 30 देशामतिर विस्तार है तो 30 तो बारत को पार करने में कितना समय लगेगा तो 4 का चार बराबर 120 यानि कि यहां से लेकर यहां तक यानि कि गुजरात और अणाचल के समय में कितना अंतर हो जाएगा दो गंटे का अंतर हो जाएका क्योंकि 120 मिनिट यहां पर समय लगेगा इसको पार करने में समझ पार है न किलियर हुआ तो अम्मीद है आपको किलियर हो गया होगा कि क्यों कि मानक सेमे मानते हैं क्योंकि मान लीजिए जो मान लेते हैं गुजरात को माल लीजिए बज़राे नहीं तो यहां पर आप से तो भाईया यह कहें हम तो अपने fluffy सर्थalis और सूरagnम करेम बात हैं कि सूरज इंतुरा थोड़ी न करेंगा सूरज हंपर निकल तुरेखा ने सुन फॉरज हंच बजी और यहा पर निकल निकल रहा तुरिक्तुम। साथ बजय का अंतरा लो रहा तो इसलिए आम बीच का माल ले ते बीच का जब समय मानते हैं तो न त词रा न सेअंतर में 2 से रहें तो कया कर्देगे उल्टा कर देंगे आने की साड़े 5 गंटे तो यहां पर जो समय हो रहा होगा वो कितना हो जह रहा होगा साड़े 6 बजरहे होंगे कि Rapha पर 18.85 देस नंतर में समझपा रहे हैं? चलेए आगे बढ़ते हैं भारत देश का विस्तार उत्तर से लेकी देशषिड नंग मंधर परदेश चले रहा है उत्तर से लेकी देशषिड में ब्रुट परदेश πरिए हिमाचल परदेश पंजाब, हर्यान और पूर से पश्षिम कियोड़ा चले है जब यह पश्माला टी तरह पश्षिम ले में समक्राइब है उसके जानुस zwrahी कि बता दू है, isको लंबाई जो है, कितनी है, 3200 km और पूर से पश्चिम की बात करें तो इसकी चोड़ाई कितनी है 2900 km है समझ पा रहे हैं बारत की इस्तली सीमा की लंबाई की बात करें तो 15200 km है केवल भारती प्राइजदीप की 30 सीमा की अगर बात के जाए तो 6100 km है तटी भाकी भी अगर बात कर ली जाए तो 7516 km या मोटा मोटी मालने 7516 km दीप समू को मिला कर है अगर दूसरे सब्दों में समझें तो भारत की इस्तल सीमा जो है 15200 km है और इसके मुख्य भूमा की 30 सीमा जो है 6100 km इसको हम थोड़ा सा किलियर करते हैं समझते हैं मैंने क्या बताया माल लीजिए हमने अभी बताया कि यहां से सुरू होती है इस्तल इस्तल खंड का मतलब होता है जो पानी से न लगता हो यह नहीं समुद्र से न लगता हो तो यह तो हो गया पाकिस्तान लद्दाक में प्रिवे मतलब लद्दाक से सीमा बनाता हुआ उसके बाद अफगानिस्तान से उसके बाद लद्दाक जो है चीन से सीमा बनाता हुआ आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते चले जाते हैं चीन से चलता चला जाता है फिर इमाचल प्रदेश उसके बा राज आता है तो मोटा मोटी यहां से तक चलते चले आते हैं और उसके बाद फिर यहां पर पशी मंगाल की तरफ चले आते हैं पशी मंगाल यानि बंगला देश तक चले आते हैं यहां पर आपको देख रहा होगा तो यहां से लेकर यहां तक यहां गुजरात से लेकर स्थली सीमा की अगर बात करें तो कितना हो जाता है पंद्रे हजार दो सो किलियो मीटर की इसकी स्थली सीमा है वहीं तटी सीमा की बात करें तटी सीमा की तो तटी सीमा कहां से तुरू होती है यहां से सीमा सुरू हो जाती है आपकी गुजरात वाली तटी सीमा जो पानी से ल जली सीमा जो है अनिकि जो समुद्र सीमा लगा रही है वो कितना है मुख्यु वहा की मुख्यु वहा की जो है वो है छे हजार सो किलो मीटर समझ पारा ना छे हजार सो किलो मीटर क्या है इसकी जली सीमा इस तली सीमा पंदर हजाद 200 km वहीं यह तो मुख्य हुभाती होगी अब अगर दीप समू को मिला लिया जाए दीप समू आपके कौन से हो जाते हैं जो समदर के बीच वीच में जैसे कि अंड़मान निकोवर दीप समू और लच दीप को भी तो लच दीप को भी अगर इसमें जोड लिया जाए तो जली स सी मा जो है पंदरे हजार दूसों km है वहीं जली सी मा जो है मुख्यू भुबाकी छे हजार सो km है और दीप समू हो तर अगर इसकी अस दीप सम्मो को मिला कर कितना हो जाता है इसको मूटा मोटी हम 7,517 km भी बोल सकते हैं इसी परकार तो दौनों की अगर हम देखे हैं तो इस परकार भारत की कुल सीमा की बात करना है कुल सीमा इस्थली और जली सीमा को मिला लिया जाए तो 15,200 प्लस 7,516 km को दौनों को जोड़ जाए तो 22,716 km हो जाती है समझ पार है ना किलेर हुआ शरी देखते हैं भारत के अंतिम बिंदु या लास्ट वर्डर पॉइंट देख लेते हैं भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो है अडाचल प्रदेश में बलांगू यानि की किबुथू में होता है सबसे पूर्वी बिंदु यानि की किबुथू में देखने को मिल जाता है सबसे पच्च्च्मी विंदुकि अगर बात किया तो गौर्माता कहा पर है। कहाँ पर है। कुजरात में सतद है। सबसे उत्री विंदुकि अगर बात की जाएा। ठीक है इंद्रा कॉल के नाम से जाता है सबसे दख्षडी बिंदु की अगर बात की जाता है तो यहाँ पर सबसे दख्षडी बिंदु जो है वो आ जाता है यहाँ पर इंद्रा पॉइंट किस में इसमें अंडमा निकूबर दीप समू में इंद्रा पॉइंट को पहले पिग 6.8 km है, ठिक है, इसके बास, प्राज़ Dhī가지고 भारत का सबसे दच्री बाक की अगर बात की में, इसतिता है, यानि कि प्राज़दी भारत की अनि मुख बुवाग का सब से दच्छिर्दम बिंदु की अगर बात की जाए, तो वो आता है तमिल, लाड़ू, केप, गुमोरे निया कान्या, कुमारीमारीमें, ठीक है? सीर्स पांच छेत्रपल बाले राजी देख लेते हैं पांच सबसे बड़े छेत्रपल बाले राजी सबसे ज़्यादा छेत्रपल जो है वो आपका आजाता है राजिस्तान का राजिस्तान आपका यहां से सुरू होता है मैं आपको राजिस्तान दिखा देता हूँ, जूम कर के दिखा देता हूँ, राजिस्तान आपका पंजाब, हरयाना, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मद्ध प्रदेश, और गुजरात से सीमा लगाता है, ठीक है। फिर से बतातू हूँ राजिस्तान सबसे बड़ा राजी है छेत्वड़क दिरिश्टी से जो की आपका एक गुजरात, दो मद्धि प्रदेश, तीन उत्तर प्रदेश, चार आपका हर्याना, पांच जो है आपका पंजाव, यहीं कि पांच राजियों से सीमा लगाता है, दि प्रदेश की अगर बात कर ली जाए तो मद्धि प्रदेश जो है तीन लाग के चेतपल के साथ, बर किलूमेटर के साथ, दूसरे नंबर पे आता है, जो की आपको यहां पर मैं दिखा दूँ, आपका उत्तर प्रदेश एक हो जाता है, उत्तर प्रदेश सीमा लगाता है, नंबर दो जो है आपका 36 गड़ से सीमा लगाता है, नंबर तीन महाराष्ट से सीमा लगाता है, नंबर चार जो है वो आपका गुजराश से सीमा लगाता है, और नंबर पांच जो है आपका किस सीमा लगाता है, आपका राजिस्तान से, तो दूसरे नंबर पर आपका आ आ और करनाटक और गोवा से सीमा लगाता है ठीक है चोहता सबसे बड़ा राजी की बात करें तो है आपका उत्तर प्रदेश ये भी यहां से सुरू होता है आपका नंबर एक बियार से सीमा लगाता है नंबर दो जारकंड से सीमा लगाता है नंबर तीन च्छतिज़र से सीमा ल लगाता है नमबर छे उत्तरा खंड से सीमा लगाता है नमबर साथ और यहां पर एक आपको दिख जाएगा हिमाचल प्रदेश से भी थोड़ी सी सीमा इसकी लगती है थोड़ी सी सीमा हिमाचल प्रदेश से भी इसकी लग जाती है यानि कि आठ राजियों से सीमा लगाता है पर एक इंसा से प्रदेश से सीमा लगाता है और इसके साथ ही है चौथा चौथा छेत्रबल के आदा पर चौथा सबसे बड़ा राज हो जाता है पांचमा राज की अगर बात कि जाए चेत्रबल की दिरस्टी से तो आपका छेत पर दिरश्टी से गुजरात की अगर बात की जाए तो आपका राजिस्थान से सीमा लगाता है उसके बाद मध्य प्रदेश सीमा लगाता है और यहां पर मध्य प्रदेश उसके महराष्ट और दमन दीप से भी सीमा लगाता है समझ पा रहा है ना तो एक ब पिर से बता दूँ आपका Rajasthan उसके बाद Madhya Pradesh उसके बाद महाराश्ट उसके बाद Uttar Pradesh उसके बाद Gujara तो जाता है नंबर एक पर राजिस्थान नंबर दो पे Madhya Pradesh नंबर तीन पर महाराश्ट नंबर चार पे यहांपर मैं नहों करके दिखा दूम है यहां पड़त्वान अदर्वन तिसल मेर्र wnतंसर कोद дан्य में यहां पर यह इसका नुनार तर्यॉच को नकि health है कि आता है पर पर आता संथ दो नमब्छम का चाहना यहां पर दुठ पर है कश्प्र नमबर अब यहां पर आपको लग्दाक का नमबर तीन पर आपका जैसल मेर यहां पर देख जाएगा यहां पर जैसल मेर कहां गया जैसल मेर यहां जैसल मेर यहां जैसल मेर उसके बाद यहां पर देख जाएगा यह बीकाने उसके बाद यहां पर देख जाएगा बाड मेर चलिए भारत से गुजन बाली एक रेखा है, जिसको हम कहते है करकरेखा, करकरेखा जो होती है, मैं आपको दिखा दूँ, यह है आपका ग्लोब, ग्लोब में यह आता है, जीरो डिग्री आचांस, जीरो डिग्री आचांस को कहते हैं, विस्वत रेखा, विस्वत रेखा के उत्तर मे जाएंगी तो करक्रेका बनती है साड़े तेईस उत्री आचांस में करक्रेका कहते हैं साड़े तेईस उत्री आचांस को करक्रेका कहते हैं महीं साड़े तेईस दच्छडी आचांस को मक्का करक्रेका कहते हैं तो जो करक्रेका है वह भारत के बीचों बीच में से होकर जाती ह यानि साड़े तेश उत्रिय च्छांस जो है भारत के बीच province से हो कर जाती है जो की लगवग आठ राज्ज को हाँ लगवग नहीं होता है सीध़ा सीध़ा आठ राज्टीं से होकर गुजरती है नंबर एक जो आता ता है आपका गुजरात नंबर दो आ आजाता है आपका राजिस्तान नंबर तीन आ जाता है आपका मद्धिप्रदेश नंबर चार आ आजाता है आपका यहां पर 36 गड़ नंबर चार नंबर पांस जो आ जाता है आपका जार घंड नंबर छे आ जाता है प्रश्षिविंगाल नंबर साथ तिरपुरा और नमबर आठ जो है वो आ जाता है आपका नमबर आठ जो आ जाता है वो आ जाता है मिजुरम नमबर आठ जो आता है वो आता है मिजुरम ठीक है फिर से बता दू नमबर एक गुजरात नमबर दो राजिस्तार नमबर तीन मद्वर्दे नमबर चाच छतीर नमबर पांच जारक नमबर छे पश्यूंगाल, नमबर साथ तिरपुरा और नमबर आठ जो आता है, वो आ जाता है, मिजूरम ठीक है, कौन सा जाता है, मिजूरम आ जाता है, इसके बाद नेक्ट बात करते हैं, इसी में ही, मैं आपर दिखा देता हूँ, यहाँ पर लिखती है, यह आठ राज्य पश्यूंगाल, तिरपुरा और आपका मिजूरम, जोम करके दिखा देता हूँ, एक मिनट जोम करके दिखादा हूँ, गुजरात, राजिस्तान, मद्दपर देश, छंटिसगर्ड, जा रकन, पश्यूंगाल, तिरपुरा और मिजूरम, चलिए, नेक्ट बात科 करते हैं, साथ यो आगे बात करते हैं भारत में बिदेशी चेत्रों का क्या मतलब चाहिस क्लान ता है कि बहारद के लिजती चेत्रां का चाहिस को आ शाता है last of the म lista रहता है कि यह कुछ ऐसे शेथ ज् gren बोगों का और में hello पर से पहला यह सरत हम कोत्त अब दाधर नगर अग आफिली और दमनोर्दीब यह हँ आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से ठीक है इस तरह से यहाँ पर यहाँ पर इस तरह से देखने को मिल जाएगा दूम कर देखाऊं तो दीब दमन दादर नगर अविली पुर्थगालियों के अंडर में था इसके बाद यहाँ पर भी देखने को आपको मिल जाएगा दादर नगर अविली और प्षेतर पर इतना था पा जो यहां है छंद्रोत पक्र माहय और Extra यहां पर आपको दिखता हूँ यहाँ पर नहीं धिर्टम आपको देखने को मिल जाएगा में जूम करके दिखाता हूं आपको यहाँ पर देखिए सबसे बहुते ले इट्स स्टेट एंड यूनियन टेडिटरीज देखते हैं किलियर करते हैं ठोड़ा सा क्यांकि अभी संसोधन हुआ इसलिए मैंने थोड़ा सा एक अलग ठोटा सा टॉपिक बना दिया है क्यांकि संसोधन होने के बाद थोड़ा सा अगर हविली इन्टु ए सिंगल यूनियन टेरिटरीज टू नॉन एज दादर एंड नागर हविली एंड दमन द्यू एफेक्टिव फ्रॉम तर्टीश यह वरी टूटाउज़न ट्वेंटी सीधा तो मतलब यह था कि नवंबर दोजार उन्निस में क्या था भारती जू सरका थी बारत की जो सरकार थी उसने क्या किया एक दिल पास किया जिस में पहले क्या था दादर नगर हविली अलग हुआ करता था एक दादर नगर हविली क्या हुआ करता था एक अलग केंसादी प्रदेस हुआ करता था और दमन और दीब एक अलग केंसादी प्रदेस हुआ करत बर्तमान में अगर बात की जाए तो बर्तमान में यानि की 2021 की बात कर रहा है तो 28 राजजी तथा आठ केंसासित प्रदेश्त हैं उनको भी हम किलिए करते हैं गुजरात को पंदर में राज़ी के रूप में 1960 में महाराश्तिय अलग करके बनाया गया था बर्तमान में 28 प्रदेश की एक अपनी स्वयम की सरकार है राज तीय राजदानी छेतर दिली एक प्रदेश चेतर जिसके पास अपनी निरवाची सरकार है और राज यह उन संग छेतर के बीच का दर्जा दिया गया है छे अगर्स 2019 से पहले भारत में 29 राजी तथा साथ केंसासित प्रदे पंजाब नमबर 3 उत्तरा खंड नमबर 4 अर्याणा नमबर 5 पिर दिली फिर मद्ध उत्तर प्रदेश राजिस्तान कुजरात मद्ध प्रदेश बियार चार खंड पस्री वंगाल आपका सिक्किम-म असम अनाचल प्रदेश नागालन्झ मढिपूर मिजूरम तिरपुरा उ उसके बाद पुदोचेरी और दादर नगर अवेली और दमन्दी यानि कि केंसाथि प्रजिस्तों में थोड़ा सा सोधार किया गया था तो 29 राज हुआ करते थे जिसमें जम्मुकस्मीर सहित आपके 29 राज होते थे ठीक है लेकिन अनुच्छे 370 को खत्म करने के बाद जम्म इसको क्या कर दिया गया था इसको दो राजियों में बाद मतलब इसको के 370 जब जारा खत्म की तो इसको राजी का दर्जा खत्म करके केंसाथि प्रजिस्तों में बाद दिया यानिकि दो केंसाथि प्रजिस्तों में बाद दिया एक लद्दाक और दूसरा जम्मुकस्मु सरक मेन लातलंुन है तो जब इसको जब 373 की लिजया तो 28 तो यह सब्सक्राइब राज्य अपने आप खतम हुआ और जम्मुकष्मी राज्य खतम हुआ तो फिस राज्य और नौ किंसादि प्रदेस हो जाते हैं इसके बाद क्या होता है तो इस राज्य जाते हैं लेकिन नौबर दोजार नहीं से के में क्या होता है दादर नगर अवेली ता दमन दीव जो हुआ करते थे उनको एक किंसासित प्रदेश में ही बदल दिया जाता है यानि कि पहले क्या ते नो हो जाते हैं तो उसके बाद क्या होता है जो दादर नगर अवेली होता है दादर नगर वेली और दमन दीव को पहल कितने अठाइस राजित था आठ किंसाजी प्रदेश बन गए तो सबसे पहले देखते हैं अंध्र प्रदेश अंध्र प्रदेश असाम बिहार शेस्टीजगर गुवा गुजरात अर्याणा इमाचल प्रदेश जारखंड करनाटा केरल मद्रप्रदेश महाराच मनिपूर राजिस्तान, सिक्किम, तमिलनाडू, तेलंगाना, तिरपुरा, उत्तर प्रदेश, प्रत्राखंड और पस्षी मंगाल आखे मन्द करके हम इनको महसूस भी कर सकते हैं कि हमारा जो है कि हम यह याद कैसे हो जाएंगे याद होने का सिंपल था तरीका है आप दो चार बाज मैप की तरफ देखेंगे तो आप पहले देख के बोलिए लगदाग्स, जम्मू कस्मीर, हिमाचर प्रदेश, पंजाब, उत्राकंड, हर्याना, दिल्ली, राजिस्तान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश, महराष्टा, तेलंगाना, करनाटा, गुवा, के बढ़ेंगे तो उडिशा, चैसिसगाड, जारकंड, पच्छिमंगाल, बिहार, आपका सिक्किम, अनाचर प्रदेश, असम, नागालेंट, मडिपूर, मिजोरम, तिरफुरा, मेगालें, इस तरह से हम क्या करेंगे, इनको चाप पांच बार जब हम देख के पढ़ेंगे उसके बार आँख्या बंद करके हम जब पढ़ेंगे, तो आपको अपने आप मैसुस होने लेगा है, का उत्तर प्रदेश के तरह जर बीच में पढ़ेंगा, जमुकश्मिल और लग्दाक चेत्र के तरह उपर है, आपका असम बाला चेत्र इस और पढ़ेंगा, आपका चलते चले जाएंगे, गुजरात की तरफ तो नीचे गुजरात की तरफ दिल जाएगा, हम तमिल नाडू की बात करेंगे, तो आपको देखने को मिल जाएगा, केरल, केरल के ठोड़ा से और ऊपर बढ़ेंगे, तो आपको करनाटक मिल जाएगा, करनाटक के तो आपको क्य मन्द कर लीजे मैं बोलता हूँ सबसे उपर आपका लग्दाग लग्दा के बाद जम्मू कस्मीर हमाचल प्रदेश पंजाब राजिस्तान गुजरात माराष्ट गोवा करनाटा के रल तमिन लाड़ू तमिन लाड़ के उपर आ जाएंगे तो आपका आंध्र प्रदेश ते से हो जाएंगे यहां पर मैंने लिख दिया है विफोर ट्वेंटी सिक्स विफोर अगर्स शिक्स तुटावन नाइंटीन यानि कि छे अगर्स दो जार उन्नीस से पहले उन्तिस राज और सास के इंसा से प्रदेश हुआ करते थे लेकिन आपका जो संसोदन होता है तो इसम समबर 29 से आगधा 29 वीडियो दवनदीप को एक कर दिया जाता है उसके बाद इसको लागू कर दिया जाता है तो 28 राजी और 8 के इंसासित प्रदेश में बदल दिया जाता है ठीक है भारत के राजी और छेत्रों के नाम देखते हैं ठीक है चलिए क्लियर हुआ ना चलिए बारत के नव गठी राजों के बारेम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले जो था list में गुजरात बनता है बंबैी सी अलग इब करके 1973 में नाखलेणन भनता है असंजाब करके 1966 में हर्याणा मनाई जाता है पंजाब से लग करके चेत्र था उनीस सो सताजी में अनाचल प्रद्य को बनाए जाता है अनाचल प्रद्य को बनाए जाता है उसके बाद दो जार में आपका दादर नगर हवेली को क्या कर दिया जाता है मिला दिया जाता है दादर नगर हवेली यह है दादर नगर हवेली और दमन्दीप को मिला दिया जाता है दो हजार उन्निस में आपका जम्मू कस्मीर का आपका जम्मू कस्मीर का आपका राज्य का दर्जा खतम कर दिया जाता है और लद्दा किसाइश प्रदेश थैं, 28 राज्जी और 8 केंसाइश प्रदेश है, शलिया आके बढ़ते हैं, ठोड़ा से देख लेते हैं, छंडिगर्व, चंडिगर्व, चंडिगर्व केंसाइशिस प्रदेश होने के साथ तो दिल यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा दादर नगर अवेली है यहां पर है महाराष्ट और गुजरात की सीमा पर दादर नगर अवेली और दमंदी विहां पर इस्तित है ठीक है दादर नगर अवेली और दमदी भीहा पर गुजरात और महाराश की सीमा पर इस्तित है पॉंड चेरी जो है हमारा पुदो चेरी या पॉंड चेरी या पुदो चेरी या पुदो चेरी जो की तीन राज्यों में फैला हुआ है तो आईए देख लेते हैं कौन कौन से तो पहले तो देख लेते हैं चार देले तो महे दूसरा पॉंड चेरी तीसरा कराइकल चौथा या नम ठिक यहां पर आईए देखते हैं तो केरल में आपको महे देखने को मिल जाएगा केरल में आपको महे कराइकल पुदू चेरी जो है तमिल लाडू में और या नम जो है आपका आंध प्रदिस में फिर से बता दू पॉंड चेरी चार इस्थानों पर अवज्दित है जो तीन राज्यों में फैला हुआ है माहे केरल में यहाँ पर पॉड़ोचेरी और कराइकल आपका तमिल राडु में यहाँ पर यनम आंध प्रदिस में यहाँ पर ठीक है पर आपको दिखाते हैं बंगलादेश बंगलादेश यह है हमारा इस तरह से जाता है इस तरह से यह इस तरह से इस तरह से इस तरह से ठीक है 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 इस तरह से यह देख पार ना यहाँ पर यह यह बंगलादेश बंगलादे मेगाले तिरपुरा चुक है और मुझोरम समझ पाना है चलें तो तिरपुरा जो है टीन उन से किसे किरा हुए है बंगलाद裡 से तो यहाँपर इसूर इसूर और नależी समझ की शलिए तिरपुरा और वंगलादेश की सीमा क्या क्या लाती है सून ने रेखा का जाता है तिरुपरा वंग्लादेश की सीमा रेखा को क्या रिका जाता है सून ने रेखा कहा जाता है ठीक है यह तिरुपरा है आपका पाकिस्तान से लगे भारत के किस राजी की सीमा सबसे लंबी है तो राजिस्तान की सीमा सबसे लंबी है यहां स तो सबसे अधिक जो लंबी जो है सीमा रेका तो राजिस्तान से पाकिस्तान से लगे कि कि इनसाथे प्रदेश की सीमा सबसे लंबी है तो वो है जम्मु कस्मीर की क्योंकि कौन से दो रहे कि इनसाथे प्रदेश सटे हुए है तो यह इस तरह से लद्दा होता है इस तरह से उ उकमादीप में भारत आ जाता है पाकिस्तान पहले तो आ जाता है नंबर एक पे भारत नंबर दो पे पाकिस्तान नंबर तीन पे बंगलादेश नंबर चार पर यहां पर मालदीप नंबर पांच पे आपका आ जाता है स्री लंका नंबर छे पे आ जाता है नेपाल नंबर चार पांच्छे साथ देश इसमें सामिल किये जाते हैं भारत की दच्रत्मबिंदु भारत की दच्रत्मबिंदु जो है एक चार लिग उत्रिया चांसे यूथ चलिए पडोसी देशों की सीमा रेका से जोड़े भारती राज्यों की संक्या कितनी हैं तो वो कितनी हैं सोले हैं भाया सोले कैसे हैं तो आईए जूम करके मैं आपका दिखा देता हूं नंबर एक पे आजाता है आपका गुजरात नंबर दो पे राजिस्थान नंबर तीन पे पंजाब नंबर पांच पे आपका उत्त्रा घंड नंबर छे पर उत्तर प्रिदेश नंबर साथ पर पे हार नंबर आट पर आपका सिक्किम नंबर नो पर आपका मालीजे पशी मंगाल नंबर दस पर आप असम नंबर ग्यारे पे अनाचल प्रिदेश नंबर बारे पर आपका मेगाले नंबर तेरह पे आपका तेरपा नंबर छौदे पे आपका नागालेंड नंबर सॉले पे आपका मनिपुर नंबर सूले पे आपका मिचूरम आजाता है ठीक है फि suzdeep डेशों के साथ पड़ोशी देशों की सीमा से जुड़े भारती राज्यों की संक्या कितनी है तो सोलह है पड़ोसी देशों की सीमा से जुड़े भारती है कि इनसाजी प्रदेशों की संक्या कितनी है तो दो है कौन कौन से आ जाते हैं लद्दाख और जम्मू कस्मी तो यहां से मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरह से गुजरात स राजिस्तान, राजिस्तान के बाद पंजाब, पंजाब के बाद जम्मू कस्मी, जम्मू कस्मी के बाद आपका लद्दाक, लद्दाक के बाद आपका आजाता है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश के बाद यहां पर उत्राखंड, उत्राखंड के बाद उत्तर प्रद तिर्पुरा के बाद आ जाता है, यहां पर मेगाला हैं. तो इस तरह से यहां से लेकर यहां तक सूल्य राज्य तता दो के इंसासित पृदेश सीमा बनाते हैं. समझ गए न चलिए. तो जितनी मतलब 15 राज्य, 16 राज्य और दो के नसासित पृदेश जितनी सीमा बनाते हैं उसकी टोटल या खुल लंबा जो है पंद्रह हजार दोसो किलो मीटर है भारत का आचानसी विस्तार के अगर बात की जाए आचानसी विस्तार और देशांत्री विस्तार का बात की जाए तो कितना है तो 29 डिगरी दो मिनट से लेकर आचानसी विस्तार ह लेकर पोरे देश का आछांगी विस्थार की लेकर बात की जाए तो और यहां पर शेंटिर्स दिग्री अब अर्शय सबस्वाद विस्थार के आगर से सुरू होता है और सट डिगरी साथ मिनट से लेकर पूरवी देसांतर में चलता चला जाता चलता चला जाता है और सट डिगरी साथ मिनट से लेकर 97 डिगरी पूरवी देसांतर के पीच मौझूद है पॉंडचेरी और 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 पॉंडचेरी यह नम जो है पुदुचेरी जो है आपका पुदुचेरी के बाग है कहां पर है आपका आंधपरदेस में चलिए भारत के बरतमान में पांट चेरी को क्या कहा जाता है पुदुचेरी कहा जाता है मरकट दी मरकट दी पयानी की एमराल्ड आइसलेंड के नाम से किसको जाना ज जाता है तो अंडमा निकोवर दीप समू को जाना जाता है फिर से बता दू मरकट दीप एनी के एमराल्ड आइसलेंड के नाम से किसे जाना जाता है तो अंडमा निकोवर दीप समू को जाना जाता है भार के पूरवतर राज जिनकी सीमा बंगला देश से नहीं लगी है तो व प्रिदेश होता है तो आपको बता दें कि नागालेंड के बीच में आपका पढ़ जाता है आपका असम के बाद आता है नागालेंड ठीक है और अरणाफ प्रिदेश तो बंगलादेश से कौन-कौन सीमा साजा करता है पश्ची मंगाल ठीक है पश्ची मंगाल इसके बाद य मेगाल हैं तिरपुरा और मिजोरम कौन कौन से नहीं करते हैं तो नागा लेंट मरणीप्र औरणा चे प्रेष नहीं करते हैं मैख मोहन रेखा चीन तथा भारत के किस राज्ज के बीच यह क्यों आपको बता दें भारत तथा चीन के बीच जिग सीमा रेखा है उसको मैंक मोहन रेखा नहीं कहते हैं पूरे को पूरे को नहीं कहते हैं केवल भारत और अरणाचल प्रदेश के बीच जो सीमा है उसको हम मैंक मोहन रेखा के नाम से जानते हैं किसके नाम से जानते हैं मैंक मोहन रेखा के नाम से जानते हैं चलिए आगे बात करते हैं इंदरा अच्छा जिसको विस्वत्रेखा क्याते हैं विस्वत्रेखा से उपर के और जाते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और आठ डिगरी चार्मेंट से सुरू होता है तो वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अन्दमा निकूबर दीप समून में यहाँ पर देखन है आठ सो छेटर किलो मीटर इंद्रापॉंट भारत का दच्छिड़तम बिंदू है भारत के सीर्स पांच तट्रेखा वाले राच्यों के नाम सबसे ज्यादा है गुजरात की उसके बाद है आंध्रदेश की नंबर तीन पर तमिलनाडू नंबर चार महराष्ट और नंबर तमिलनाडू नंबर तमिलनाडू के अंध्रदेश के बाद उडिसा उडिसा के बाद यहां पर पस्षी वंगाल आपका आ जाता है तो यहां पर जो टोटल है ट्रेखा जो है छे हजार सो किलो मीटर है अंडमान निकोबर दीव समूव लच्छी डीव को भी जोड़ लिया तो जिसमें सबसे ज़्यादा ट्रेखा वाला जो राज है वो है आपका गुजरात कौनसा राज है गुजरात नंबर एक पर आ जाता है गुजरात नंबर दो पर आपका आ जाता है आंत्र प्रदेश नंबर दो पर आंत्र प्रदेश नंबर तीन पर आ जाता है नमबर चार पर आता है आपका महराश्ट नमबर प्माच पर केरल तो सबसे जादा स्ट रिखा वाला राज राज कौन सा है यहां पर है यहांका सिक्न में यह इस्चित है सिक्ग्यम के पश्चिं में जाएंगे तो यहां पर नेपाल पूर में आपका भूटान और उत्तर में आपका चीन इस्ट पार का बह राज जिसकी अधिकत्र सीमा म्यामार से लगती है तो Hello from Just से इस तरह से सुरू होता है इस तरह से इस तरह से सबसे अधिक सीमा किसकी लगती है आपकी अर्णाचल प्रदेश की म्यामार से कौन-कौन से राजी जो है सीमा साजा करते हैं अर्णाचल प्रदेश नागालेंड मडिपूर और मिजोरम ठीक है चलिए भारत का भहराज जिसकी अधिक्तम सीमा म्यामार से लगती है तो वह नाचल प्रदेश हो गया भारत के किस पडोसी देश की सबसे लंबी इस्तली सीमा है तो वह है बंगला देश की बता भी चुका था क्योंकि जितने भी पडोसी देश हैं इस्तली सीमा की अगर बात करें तो वो सबसे अधिक कौन साजा करता है वो है बंगला देश वह देश जिससे डूरंड लाइन यानि की भारत की सीमा निधार करता है और सबसे कम तो है अफगानिस्तान अगर अफगानिस्तान जो है के इंडिरेक्टली करता है यानि कि पी ओके के माध्यम से करता है अफगानिस्त होते हैं यहां पर देख जाएगा आपको पाक जलसंदी पाक जलसंदी जो होते हैं जलसंदिया जो होती है वो दो भूखंडों को क्या करती है अलग करती है ठीक है तो यह है आपका पाक जलसंदी जो की भारत और स्री रंका के मत्य में हैं प्रुमुक्ता छे देख लेते हैं बारत का सबसे अधिक नगरी करत राजी कौन सा है? यानि कि यहाँ पर देखने को मिल लाएगा आपको गुवा सबसे अधिक नगरी करत राजी है. सबसे कम नगरी करत राजी जो है हमाचल प्रदेस है. भारत का मत्य प्रदेस सबसे अधिक बन बाला राजी है. मत्य प्रदेस होती है अरावली पर्वस सेडिय सबसे प्राचींतन पर ओर यह फ़ी सबसे नभीन पर्वस होती है सबसे नवीन पर उनकला रहाँ है यह पर अपने बारत की चलिए भारत की अंतरराटी की सीमा एवं पड़ोसी तेस के बारे में बात करते हैं. stopping हैं समझते हैं पड़ोसी देशों के साथ सीमा विस्तार के बारे में बात करते हैं लेंग और ज़ा native बारत की कुल्व भारत सुलो किलोमेटर है जो की नो राज्यों और चार की इंसासिस प्रदेसों को च्छूती है। बारत के पांच राज जैसे हैं जो किसी भी अन्तराशी सीमा रेखा को तठ या इसफर्स तठ रेखा को इसफर्स नहीं करते हैं तो कौन-कौन से हैं वो है आपके हर्याना अर्याना मद्य प्रदेश ज़ारखंड श्पतिस गड़कते लंग़ाना जैसे अर्याना के अगर बार इन बात करें तो हर्याना को करता है और यहां पर आपको देकने को मिल जाएकर राजिस्तान इस तरह से यह किसी भी देश से सीमानी जहारखंट कारें आपकोने यापको देखने को मिल जाएक जहारखंट जो है आपका वयहार से करता है पश्छी मंगाल से करता करता है तेलंगाने से करता है महराष्ट से करता है मत्ध प्रदेश से करता है लेकिन किसी देश से नहीं करता है तेलंगाना की अगर बात करता है तेलंगाना को यहां जून करके दिखा देता हूं तेलंगाना आपका आंध प्रदेश उड़ीशा शत्तिजगर्ड महराष्ट क परनाटक और परदेश लेकिन किसी देस से नहीं करता है चलिए भारती, राज्यों में गुजरात की तरत्रहा सबसे अधिक हैं, इसके बाद और अन्द प्रदेश की तरลहा सबसे अधिक हैं पिर्से बतात्स गुजरात की सबसे अधिक और दूसरे नंबर पह आपका आ तिरपरा यहां से देखिए ऊपर से भी दाएं से भी और नीचे से भी गिरा हुआ है किस से बखला देश से भारत के पांच साथ पड़ोसी देश भारत की थल सीमा को क्या करते हैं इस परस करते हैं कितने साथ पड़ोसी देश साथ पड़ोसी सबसे पहले आता है पाकिस्तान पाकिस्तान आपका गुजरात राजिस्तान पंजाब केंसांसे प्रदेश जम्हुकत्मीर लदाक से सीमाि इस्तिपरस करता है ठीक है? दूसरा आजाता चीन चीन जुए है यहांसे केंसांसे प्रदेश लदाक उसके बाद हमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, इसके बाद सिक्किम, फिर अरणाचल प्रदेश से सीमा इस परस करता है नेपाल की बात करते हैं, नेपाल भी यहां से सुरू होता है, नेपाल जो है आपका उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्ची मंगाल और सिक्टिम से सीमा साजा करता है, बंगला देश की बात करें तो बंगला देश यहां पर आ जाता है आपका पश्ची मंगाल, असम, मेगाले, तिरपुरा और मिजूरम से सीमा रेखा इसकी साजा होती है भूटान की बात करें तो आपका भूटान, सिक्किम, पस्षी मंगाल, असम और अनाचल प्रदेस से सीमा बनाता है मिहमार की बात करें तो अनाचल प्रदेस से सुरू होती है आणना चल पिरदेश नागा लेंड मनिपूर मिजूरम से करता है अफगानिस्तान की बात करें तो आपका यहां पर देखने को मिल रहागा अफगानिस्तान लद्दाक से सीमा रेखा इसकी साजा होती है चुकि इसमें पाक अधिकरस कजमी के तहती आता है यानि कि यह पाकिस से छोटी अंतराष्टी सीमा रेखा जो है अफगानिस्तान के साथ साजा होती है जो कि केवल एक सो नौ किलो मिटर है इसके बाद अगर दूसरे नंबर पे बात करें तो हमारा आ जाता है भूटान से सीमा दूसरे नंबर पे होती है जिसकी 699 किलो मिटर है पहले नंबर पे आपके अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के पास जो आता है भूटा, भार के दो पड़ोशी देश जो भार की तटी सीमा के साथ जुड़े हुए है, तो वो है स्री लंका और माल्दीव, कौन गों से, स्री लंका और माल्दीव, स्री लंका ये है, और माल्दीव यहाँ आप यहां से देखिए यानि कि बंगलादेश जो है आपका इस तरह से जल सीमा भी बना रहा है और थल सीमा भी बना रहा है पाकिस्तान किसी देखिए जल सीमा भी बना रहा है और थल सीमा भी बना रहा है म्यामार की देखिए यह यहां पर जल सीमा भी बना रहा है और थल सीमा भी चीन के साथ भारत के चार राजी तथा एक के इन साथ से प्रदेश सीमा साजा करता है तो कौन कौन से राज हैं सबते पहले तो आ जाता है हिमाचल प्रदेश में आपको दिखा देता हूं राजियों की अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश उसके बाद उत्तरा खंड उसके और अचला प्रदेश यानि कि यह चार राट हो जाते हैं हिमाचल प्रदेश उत्राकंड सिंखिपिंग और अहिंग कहते हैं जिक्यronic भारत का और इखल कि य म सब इसांच करता है नेपाल के साथ पहांच राज्य सीमा साजा करते हैं तो कौन-कौन से उत्तराखंड, उत्तरप्रदेस, विहार, सिक्किम और पश्ची मंगाल, पश्ची मंगाल का यह चुटा सा यहां दिख जाएगा दार जिलिम, चले, नेक्ट बात करते हैं, भूटान के साथ चार राज्य सीमा साजा करते हैं, कौन-कौन से हैं, पश्ची मंगाल, सिक्किम, अनाचल प्रदेस, असम, चूम करके दिखाता हूँ, सिक्किम के साथ, वो भूटान के साथ, सिक्किम, पश्ची मंगाल, असम, और अनाचल प्रदेस, मियामार के साथ, चार राज्य सीमा साजा करते हैं, क अफगानिस्तान के साथ भारत का एक किंसाथ प्रते सीमा बनाता है केवल एक सो नौ क्यूमिटर जो है लग्दाग ठीक है च्याल यह पड़ोसी देशों के साथ सीमा विस्तार में आगे देख लेते हैं पाक जल डमरूमद्य और मन्नारी की खाड़ी स्री लंका को भारत से अल तुति कोरिन और मिस्तरम यहां आपको देख जाएगा ठीक है मैक मोहन रेखा भारत और चीन के बीच में इस्तेता है यह रेखा 1914 में सिमला समझोते में निर्जात की गई थी किसके बीच में मैक मोहन रेखा भारत और चीन के बीच में लेकिन मैक मोहन रेखा जो है भारत औ और अफगानिस्तान के बीच में डूरेंट रेका इस्था पे दी गए थी लेकिन यह रेका अब अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में है ठीक है क्यों कि भारत अफगानिस्तान के बीच में कैसे किया गया था पहले जब भारत तो किस तरह से था इस तरह से था इस तरह का था इस तरह का इस तरह से इस तरह से ठीक है इस तरह से इस तरह से भारत इस तरह से हुगा करता था यानि कि ये पाकिस्तान वाला हिस्सा भी भारत में था ये पच्छी मंगल वाला भारत में था तो अठारहसो च्यासी में बारत और अफगानिस्तान के बीच में बारत और में डूरंट रेखा किय गए थी लेकिन बरतमान में क्या है भारत और पाकिस्तान के वीच में ये सीमा रेखा है ठीक है लेकिन भारत और अफगानिस्वत की बीच में कभी पूचा जाता है तो लगद्द्याक से जड़ा हो जुड़ा भारत और अफ्गानिस्तान के बीच रेड किलिफ रेखा है रेड किलिफ रेखा करने साहसा पंदर अगस्त तो सिनुससाटृ को सर्द सिरील रेड किलिप की अधिश्ता में सीमा आयोग द्वारा किया गया था सिल्झ ie six नेक्टमात करते है। बारत के राज़ियों में बारत के राज़ियों में छेट प्रल की दिरिष्टी से पांच सबसे बड़े राज़िकों से भी बड़ा है दिरिश्टी से आपसे आ जाता राजिस्तान नंबर दो पे आपका म vrij गास मथिप Guide के अम्हार jullie पर आद्रदेस दिखा देता हूं मैं मैं सबसे पहले कहां गया कहां गया कहां गया कहां पूचे पे ना पूचे कहां गया भाई यह तरह नंबर एक पर आता है राजिस्थान नंबर दो पर आपका आता है मद्रदेस नंबर तीन पर आपका आता है महराज्ट ठीक है उसके बा खांगे उत्तर पर चार पन्च चुक्त है चुद्वित दिखाता हूँ नमबर एक पे राजस्थान नमबर दो पे मत्द पर दे महाराश्च करता तो, पर दो नंबर दो पर महाराश्ट मत्यप्रदेश नंबर तीन पे महाराश्ट नंबर चार पे आपका उत्तर प्रदेश फिर से बोल दे रहा हूं नंबर एक पर राजिस्तान नंबर दो पे मध्यप्रदेश, नमबर तीम पर महाराष्ट, नमबर चार पर आपका उस्तरप्रदेश और नमबर पाँच पर आपका आण्द्रप्रदेश Thilangara जी के गठन से पहले आण्द्र परदेश छेतरबली द्रीश्टी से तीज चौता सबसे बड़ा राज हुआ करता था छेट पर दरिश्टी से भारत का सबसे छोटा राज जो है गोवा है जनसंका की दरिश्टी से भारत का सबसे छोटा राज जो है सिक्के में राज या केंसाथ दरिश्टी से अगर बात किजा तो भारत का सबसे छोटा राज य च्छे लाख एक तालिस जार गाउं है ठीक है चलिए आपके बात करते हैं भारत के पडोसी देश और सीमा विस्तार बता चुका हूं एक वा फिर से रिविजन करा देना हूं भारत का सबसे अधिक सीमा साजा करने वाला देश जो है बंगला देश है चार जार थ्यानवे किलो ठीक है समझे ना भारत का चीन से दूसरे नंबर पर आता है 3448 भारत का पाकिस्तान से 3323 किलो मिटर तीसरे नंबर पर आपका नेपाल पांचे नंबर पर म्यामार छटमे नंबर पर भूटान और आठ साथमे नंबर पर आपका आता है अफ्कानेतान सबसे अधिक सीमा साजा करने वाला देश बंगलादेश, दूसरे नंबर पे चीन, तीसरे नंबर पे पाकिस्तान, चौथे नंबर पे नेपाल, पांचमे नंबर पे आपका म्यामार, फिर से बता दू, नंबर एक पर बंगलादेश, नंबर दो पे चीन, नंबर तीन पर पाकिस्तान, नंबर चार पे नेपाल, सबसे कम नेपाल वो सबसे कम अफगानिस्तान दूसरे नंबर पे नेपाल सबसे कम है क्योंकि अब पर्टेश रूपसे इंड़रेक्ट लिए जोड़ा हुआ है क्यांकि पाक अधिकर कस्मीर तो पूछा जाये कि सब सबसे कम सीमा साजा करने वाला राजी कौन सा है फिर से बता दो सबसे सीमा साजा करने वाला राजी कौन सा है तो वो सरी सबसे कम साजा करने वाला देश कौन सा है तो वो आपका आ जाता है भूटान दूसरे तीस यहां पर ठीक चलिए फिर से बता दूं नंबर एक पर बंगलादेश नंबर दो पर चीन नंबर तीन पर पाकिस्तान नंबर चार पर नेपाल नंबर पांच पर आपका मियमार उसके अफगानिस्तान च्या लिए नेफ़ बात करते हैं कौन कौन से राज हैं बता चुका हूँ लेकर फिर से रिपीजन नहां पर हो जाता चीन से बात करें तो चीन से चार राजी ताथा एक इंसाथ प्रदेश सीमा साजा करता है तो कौन कौन सा है सबसे पहले लद्दा खा ज किम बंगला जिस से बात करना तो पांच राज सीमा साजा करते हैं आपका पश्ची बंगाल असम मेघाले तिरपुरा और मिजुरम पाकिस्तान से तीन राजी तथा दो किंसात्य प्रदेश सीमा साजा करते हैं कौन-कौन से तीन राजी है तो आपका आ जाता है गुजरात रा मनिपूर, मिजूरम, ठीक है, मनिपूर और मिजूरम, सबसे अधिक सीमा साजा कौन सा राजी करता है, तो अध्णाचल प्रदेश, भूटान से भी चार राज सीमा साजा करते है, सिक्किम, पश्य वंगल, असम, अध्णाचल प्रदेश, जूं करके दिखा देता हूँ, कहा भाग जाता है बे बिना पूंचे हद कर रखी है अरे चलिए फिर से आयो वहीं आते हैं आईए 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 आई देखिए तो भूटान से सिक्किम पश्यमंगाल असम और अरनाचर प्रदेस भारत के नो राजित था भूटान से अफगानिस्तान से एक केंसास प्रदेस करत यहां पर भारत के कुल नो राजित था चार केंसास प्रदेस समुत्री तर्से लगे हुए हैं तो कुजरात महराष्ट गुवा करनाटा केरल केरल तमिलाडू आने प्रदेस होडीता पश्यमंगाल केंसास प्रदेस की बात करत तो लक्षी दीप अंडवा निकोबर दीप सम ठीक है और यहां पर आपको देखे जाएगा दादर नगर अवेलिव और दमन्दीप ठीक केतने केंसास प्रदेस को एक दो तीन चार अगर बात करने राजियों की तो एक दो तीन चार पांच छे साथ ठीक है आठ और यह गुवा जो है नो हो जाएगा ठीक है सबसे अधिक कौन करता है गुजरात सबसे कम करता है को होगा समझ गया ना चलिए सबसे ज़्यादा राज्यों की सीमा को छूने वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेस है उत्तर प्रदेस नो राज्यों से सीमा लगाता है यहां मौटा मौटी देखें तो आठ राज्य तथा आठ राज्य तथा एक किन साथ से प्रदेस से सीमा साजा करता है तो उत्तराखंड हर्याना दिल्ली किंसाच प्रदेश है हिमाचल प्रदेश राजिस्थान मद्य प्रदेश राजिस्थान और दिल्ली से समझ गए ना पिर से बता दू उत्त्राखंड हरयाना हिमाचल परदेश राजिस्तान मद्य परदेश, 36गड, जारखंड, बिहार, जारखंड, 36गड, मद्य परदेश, राजिस्तान और ये हरयाना ठीक है दिली एक इंसास परदेश हो चलिए सीज पांस ट्रेखा वाले राज बता चुका हूँ बता देता हूँ में दोबारा से अंडवा निकोवार दीपसम मुक्य भूवाग की अगर बात करें तो तो के बार गुजरात आता है लेकिन कि इसाज प्रते राज्यों की दौनों के एक साथ तुलना कर रहे हैं अंडवा निकोवार दीपसम सबसे अधिक करता है दूसरे नमबर पे गुजरात आता है एक अजार चौतर किलोमेटर आंध प्रदेस नोसव सत्तर तमिल्नाडू तीसरे नमबर पे महराष्ट चौति नमबर पे पिर से बतातूं गुजरात नमबर एक पे आंध प्रदेस परनड़ू पांच पर माराष्ट चाहँ देखते हैं कुछ सीमा रेखा ही देख लिए भारत व चीन के बीच में मेक मोधन रेखा सप्ताई सफरण 1914 को निर्धात की ती भारत और अराचल प्रदेश के बीच में बूजच चीन और अरणाचल प्रदेश के बीच में भारत व ही समुद्री सीमा है खाडियां और चैनल के बारे में लाइए बात कर लेते हैं कि यहाँ पर फ़ोड़ा सा दे हे लेते हैं उसके बाद पिर हम इसके बारे में आगे हम detail में जानेजें पहरे तो हमदेखते हैं अंक्लोस क्या होता सेख्टराश्ट की समुद्री कानून संदी है law of the sea convention 1982 में ये बनता है 16 नमबर 1994 में ये लागव हो जाता है बर्तमान में 2021 में 157 देशों ने इस पर अस्ताक्षर किये थे इस संदी के तहित जो कोई भी देश है उसके पास जो ही समुद्री सीमा है तो उसके लिए तीन तरह की सीमा रेखा है तैकी गई थी कौन कौन सी चेतरी है जली सीमा जिसको प्रादिय से समुद्री सीमा भी कहते है जो कि समुद्री आधार रेखा से बारे समुद्री मील तक मा क्याते आधार रेखाते 24 समंदरी मील तक होता है इस पे यानि की बार ऐसे 24 तक इस पे समंदरी मील तक हो इसके अंतर चार प्रिकार की अधिकार दे गए होते हैं सीमा सुल्क का अधिकार प्रदूसर यानि की सापसपाई का अधिकार करवसूली का अधिकार और अप्रिवासन तीसरा जो है आरचित छेत्र यानि कि आरचित आर्थिक छेत्र के बारे में आधा देखा से 200 समुद्री मिल तक होता है संसादुना का दोहन का अधिकार बैग्जानिक अन्वेसर करना आती है यह कुछ प्रूम कि इसमें अधिकार होते हैं चलिए देखते हैं आगे चलिए बा है सकते है किसी भी देश का या किसी भी देश का अधिकार कियावल उसके इस्तल तक ही सीमें तनी रहता बल्कि उसका अधिकार समुद्रों में भी कुछ सीमा तक रहता है यानि कि तीपों के जो हम मालीजे यहां पर मालीजे यह हमारा है मालीजे भारत है यह इसका मुख भूखंड है लेकिन उसके आसवास का भी कुछ छेतर ऐसा होता है जिस पर वो क्या करता है उसका अधिकार बना रहता है यहां पर आपको लोगों को मैं दिख इन अंदर पानी भड़ा हुआ है तो यहां पर हम क्या बोल रहा है यहां पर माली जी यह आपके दीप समूँ है दीप जैसे की अंडवा निकुबर दीप समूँ है लक्ष दीप है और इस तरह से चोटबटे दीप है तो मैंने क्या पता है किसी भी देश का अधिकार केवल ज जो छेतर होता है यानि कि अधिकार केवल मुख भूकंड तक ही नहीं होता बलकि इस थली छेतर तक नहीं होता बलकि उसका कुछ अधिकार समुद्रों तक याकर समुद्री सीमा पर भी कुछ अधिकार उसका होता है यानि कि दीपों के तट जो होते है कापी कटे चटे यान उनको भी मिला देने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं आधार रेखा कहते हैं तट और आधार रेखा के बीच जल होता है उसको हम क्या कहते हैं आंत्रिक जल कहते हैं यानि कि यहां पर मालीजे जल है यह तट रेखा है और यहां पर क्या है आधार रेखा आधार रेखा के बीच भारत हिंद भाहसागर वाला चेतर देखने को मिल जाएगा तो भारत हिंद भाहसागर में सबसे लंबी तट्रेखार रखने बाला देश है विस्व के सभी देशों को समुद्र में अधिकार देने के लिए यानि कि उनकी समुद्री सीमाय निधार करने के लिए सन 1982 में सभी दिकार देने चाहिए यानि कि उनीसों ब्यासी में सभी सदस्य देशों ने बीच एक समझाता होता है जिसे अंक्लोस यानि कि इनाइटेड नेशन convention on the law of sea कहा गया यानि कि अंक्लोस के आधार पर भारत की भी समुद्री सीमा भी जो है कितने प्रिकार की बनाई गई तीन प्रिकार की समुद्री सीमा है बनाई गई तो आईए देख लेते हैं कौन-कौन सी वो तीन समुद्री सीमा थी तो पहली जो समुद्री सीमा थी छेत्र गहीं आइए देखते हैं एक एक करके देखते हैं तो सबसे पहरा जो देख लेते हैं वो है प्रादेशिक समुद्री सीमा प्रादेशिक समुद्री सीमा जो है आधार रेखा से बारे समुद्री मील तक प्रादेशिक समुद्री सीमा कहते हैं मैंने क्या बताया ये कटे चटे समुद्र को मिला देने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं आधार रेखा कहते हैं आधार रेखा और तट रेखा के बीच में जो जल होता है उसको हम आंतरिक जल कहते हैं तो आधार रेखा से बारे समुद्री मील तक जो भी छेत राता है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम समुद्री सीमा होती है प्राज्य समुद्री सीमा तक भारत का समपूर अधिकार होता है यानि की बारे समुद्री को घुसने के लिए जिस तरह मुंख्य गुषना होता है वह सारे क्या करने पढ़ें उसको प्रोसेस करने पढ़ेंग Shh स arada यह है की जितने उसको अधिकार या जितनी ताकत उसको मुख्ष भुभाग पर होती है उतनी उसको बारे समूदरी मिल तक उसको सारे अधिकार प्राप्त होते हैं तो यहाँ पर एक nautical मील याने कि एक समूदरी मील बराबर जो होता है बन पॉइंट एट मील ठीक है समझेगा ना एक नोटिकर मील फिर से बता दो आधारेका दे बारे समुद्री मील तक का जो दूरी होता है उसको क्या कहते है प्रादिशिक समुद्री सीमा कहते है यहां तक जो है बारे समुद्री मील है ठीक है यह इतना इतना चेत्र जाए बारे समुद्री मील है नेक्स देखते हैं अब छिन्द मंडल या सनलगन चेत्र इसको भी हम देखते हैं दूसरी है ये क्या है आधार रेका से समुद्र में पचौबी समुद्री मील तक अब छिन्द मंडल की क्या होती है सीमा होती है यानि यहां से लेकर यहां तक की जो सीमा होगी बारे यानि की जो है बारे एक से जी तट से लेकर बारे और यहां तक जो है बारे से लेकर बारे यह जो छेतर होगा आधार रेका से बारे 24 समुद्रे मील तक क्या कहलाती है आपकी क्या कहलाती है अभिछिन मंडल या सलगन छेतर कहलाता है अभिछ भी दिया गया है पहले में क्या होता है छेत्री है प्राजिसिक समुद्री सीमा में क्या होता है वो सारे अधिकार उसको मिले होते हैं जो मुख्य भुवाग पर होते हैं लेकिन अख्षिंड मंदल में क्या होते हैं सीमा सुलक का अधिकार कर्वसूली का अधिकार साफ सभाई करते optimistic आधिकार और वित्ती अधिकार ताप्त होते हैं ठीक है चलिए आगे बात करते हैं अनने आर्थिक चेत्ट में बात करते हैं अनने आर्थिक चेत्र या इसको आरेख िरा तक पहते हैं आधा होता है प्राधेसिक समुदरी सीमा दूसरा जो होता है अविचिन Israban जो होता है आधार रेका से 24 समुदरी मील तक क्या कहलाता है आपका अविचिन ऐमद्धल या फिर अविचिन मंदल या फिर सनलंग छेतर कहला तीसरा जो है बो है अनने आर्थिक्षेतर और फिर एस्क्री स्क्लूसिव एकॉनिमेक जोन्या ई ईचेट ये जो होता है आधार रेखा से 두सो समुतरी मील तक भारत का अनने आर्थिक शेतर कहलाता है अनने नार्थिक छेत्र में भारत को तीन तरह की अधिकार प्रापत होते हैं अने नार्थिक छेत्र में कौन कौन से 200 समुत्री मिलता है भारत को नई दीपों का निमार करने का अधिकार उसका दिया गया है बैग्यानिक परिच्छर करने का अधिकार होता है प्राक्सिक संसादुनो के दोवन का सनपूर आधिकार दिया गया होता है कितने है, 200 समुधरी मिलता ठीकर चेलिए चेलिए प्रम止 चेल जल्डमरू मद्य के बा realidade घ्रल क्या होते है उसको थोड़ा समझते है चेल्ल दो दीपों के बीच में जो सक्रा समुथ्र होता है या समुद्र जेतर होता है उसे चैनल कहते हैं कैसे होता है तो आई देख लिए मान दीजिए ये दो दीप है ये दो दीप है ये एक दीप ये और एक दीप ये बीच में जो है सक्रा समुद्र है मान लिए तो इसको क्या कहेंगे चैनल कहते हैं दो दीपों के बीच में जो स दिग्री चैनल इनका नाम रख दिया चाता है समझ गया ना तो यहाँ पर मैं अगर आपको जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पर आपको दिखेगा आठ डिग्री चैनल नो डिग्री चैनल यहाँ पर आपको दिख जागा दर्श डिग्री चैनल तो आठ डिग्री चैनल की बा आपका दिखेगा माल दीव माल दीव और मिनी कोई के बीच में जो है मिनी कोई माल दीव के बीच में आठ डिग्री चैनल है नो डिग्री चैनल की बात करें तो नो डिग्री चैनल ये सीधा गया है तो नो डिग्री चैनल है वह है नो डिग्री आचांस मिनी कोई दीव और ल आठ डिग्री चैनल है उसके बाद 10 डिग्री चैनल की बात करने तो यहाँ पर 10 डिग्री चैनल देख जाएगा लिटेल अंडमान और कार निकोबार के बीच में आपका 10 डिग्री चैनल है लिटेल अंडमान और कार निकोबार के बीच में क्या है 10 डिग्री चैनल है समझ पा यहां पर आपका यह है मिनिकोई और यह है लक्षदीब लक्षदीब और मिनिकोई के बीच में नो डिग्री चैनल मिनिकोई और मालदीब मिनिकोई और मालदीब के बीच में नो डिग्री आठ डिग्री चैनल है ठीक है समझाए ना फिर से बताता हूं आठ डिग्री चैनल मि निकोई और अच्छीदी पीरिद में दर्टिक्री चनल लिटेल अनवान और कार्णिकोबार के बीच में हैं चलिए चलिए आगे बात करते हैं विवाजन इस्तरखंड और चैनल अखाड़ी भारत स्री लंका जलसंदी की बीच की अगर बात करें तो कौन करता है पाक जलसंद पाक जलसंदी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी यह पाक जलसंदी भारत और स्री लंका के मत्ध में इंद्रा पॉइंट और इंडोनीसिया को कौन अलग करता है ग्रेट चैनल आईए मैं जूम करके रिखा देता हूं इंद्रा पॉइंट यह है और यह हैं इंडोन अगल को करते हैं और पॉइभ मनजी में तेन तरफ से भूमी कें समूतरी शेतर को क्या कहते हैं खाडी कहते हैं जैन गाल से बंगाली खाडी जैसे बंगाली खाड़ी के अगर बात करें तो एक और यहां पर आप देख सकते हैं क्या है इंडोनीसिया दीप संगूँ ठीक है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा पूरी में इंडोनीसिया दीप संगूँ इधर आपको देख जाएगा यह म्यामार बगेरा चेतर दे of kombat सबसे पहले देखते हैं आपक्षी कारी काई का है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाए कि गुजरात के कषची जिले के पास है यहाँ दलदरी छेतर है सर्क्री के दलदरी छेतर पादिकार को लेकर भारत और पाकिस्तान के मद्य बिबाद बना रहता है, दूसरा देखते हैं, खमबात की खाड़ी, खमबात की खाड़ी भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी गुजरात में, ठीक है, यहाँ गुजरात के दच्छिड में नर्मदा, तापी नदियों के महने पर रिष्टे थैं, यहाँ पर आ यहाँ पर इस तरह पर मन्नार इखाड़ी पाक जलसंदी और मन्नार इखाड़ी इस हो रहा है यहाँ पर भी दिखा दें आपको मन्नार इखाड़ी इस हो रहा है गल्फ और मन्नार पाक इस्ट्रेट गल्फ और मन्नार पाक इस्ट्रेट ठीक है यह भारत और स्री लंका के मद यह बंगाली खाड़ी को किस से जोड़ता है मनार की खाड़ी से जोड़ता है कौन सा पार्क जल सेंदी किस-किस के बीच में है भारत और सी लंका की बीच में बंगाल की खाड़ी के बात करें तो यह है भारत के पूर्वी तट परिस्तित एक बहुत बड़ी खाड़ी है अगर बात करें तो इंडोनेसिया दीप समू आ जाता है जिसे पूर्वी दीप समू की कहते हैं पूर्वी ये VIES चुल पर ये इन्डोनेसिया दीप समू आ जाते हैं जिसको क्या कहते हैं इस तरह से 100 ऐसं नेट बात करते हैं भारत की चट्टानों के बारे में बात कर लेते हैं, भारत की चट्टानों, रोक्स, ठीक है, तो शुरुबात कहां से करते हैं, शुरुबात की बात करने हैं, तो शुरुबात जो है, पिरत्वी, शुरु में आख का गोला थी, बाद में जब पिरत्वी के ठंडा होने के साथ चट्टानों का निर्माड होना प्रानम होता है, तो भारत में अलग-लग समयकाल में अलग-लग प्रिकार की चट्टानों का निर्माड हुआ है, भारत में इस समयकाल के आदार पर छे प्रिकार की चट्टानों का निर्माड हुआ है, आर्किन किरम की चट्टाने, दारबड कि गोला थी बाद में जब ठंडा होती है ठंडा होने के किरम में ठंडा होने के किरम में चट्टानों का निर्मार होता है तो उन चट्टानों का निर्मार जो है उसी समयकाल के आधार पर रखती है तो सबसे पहले जो चट्टाने बने जब ठंडी होई ठंडी होने के बाद तु उसके बाद धारबार किरम की चट्टाने और इसी तरह से चलता है तो चलिए देखते हैं नजर डालते हैं सबसे पहला देखते हैं वो है आर्किन किरम की चट्टाने जब प्रत्वी आग का गोला थी उसके कई सालों बाद जब प्रत्वी ठंडी होती है ठंडी होने के बाद स उसमें कुछ होगा ना कुछ नहीं होगा क्योंकि उसमें तो गरम गरम निकला है एकदम ताजा ताजा माल नेकला है तो वो उसके बाद उसे ठंडा कर रहा है तो एकदम बिना परत का होगा ना वो इसको उसमें कोई परत नहीं होगी क्योंकि बरफी जमाते है एकदम थाली मे बात करते हैं, धाल वारकिरम की चट्टानों का नाम कर्ण करना टक्य धालवार çık के नाम पर हुआ है, क्यों कि इन चट्टानो की कोच सब से पहले करना टक में पिर्मुक रूप से पाई जाते हैं करनाटा वाली छेतर के बात करें तो ये बेलादी तथा धाड़वार जिरों में पिर्मुक रूप से पाई जाते हैं ये चट्टाने खनम खने संपदा का भंडार हैं यानि कि इन चट्टाने सभी प्रकार की दातुमें पाई जाते है जैसे कि लोहा हो गया, ताबा हो गया, मैगनी जो गया, अपरक हो गया, डोलोमाइट हो गया, सोना हो गया, चांदी हो गया यही एकार्ड है कि इन चटानों की आर्थिक रूप से बहुत पूंच होती है हमें ऐसे भी कहते हैं कि धारवार किरम की चट्टाने सबसे अधिक आर्थिक रूप से समध्य चट्टाने मानी जाती हैं धारवार किरम की चट्टाने भारते में वो खुरूप से दो छेत्रों में पाई जाती हैं पहला जो है करनाटक वाले चेत्रों में और दूसरा जो है अ जिला, धारवार्द, बेलारी और स्विमोगा जिला में पाई जाते हैं, आर्थिक दरस्टी से धारवार किरम की चटाने काफी सम्रत होती हैं, और भारत की प्रमोग धातों जिन में सोना, मेगनी, तावा, जस्ता, क्रूमियम, तंगिश्टन, लोगा जत्यादी, धातों इन म गुड़वार किरम की चटानों के नाम आंध्प्रदेश के कुड़पा जिले के नाम पर पढ़ा हुआ है, क्योंकि यह चटाने सब से पहले आंध्प्रदेश के कुड़पा जिले में प्राप्त होई थी ठीक है यहां देपर यहां पर कुड़पा बिंद्यन किरम की चट्टानों के बारे में बात करते हैं इन चट्टानों का नाम कर बिंद्य परवत के नाम पर हुआ है यहां पर यह आपको देखने को मिल जाएगा बिंद्य परवत के यहां पर यह इस तरह से तो बिंद्य परव बलुआ पत्थर से दिल्ली का लाल किला बनाया गया है और सांची का इस्तूप का निर्मार किया गया पन्ना तता गोल कुंडा की हीरे की खाने इनी चट्टानों में पाई जाती है ये चट्टाने राजस्थान के चितोडगर से बिहार के सासा राम तक पाई जाती है फिर से अब आधार पर ही जोकी दीधियक प्रकार का होता है यानि की बिट्मिनेस त्रकार का कोईला होता है क्योंकि आपको पता होगा कि कोईला जो होते है चार प्रिकार के होते हैं सबसे किसके आधार पर कारवन की उपस्चिती के आधार पर कोईला जो हता है चार प्रिकार के होते हैं यानि कि सबसे अधिक जिसमें कारवन होता है उसमें वह कौन सा होता है एंत्रिसा को लद्दा के कारगिल वाले च्ट्रेंगोन पाए जाती है कौनसी गोंड़माना किर्म की चट्टावनओं वाले च्ट्र यानि के महानदी घाटी गोदावरी घाटी और यहां पर देखने को मिल जागा यह दामोतर घाटी समझ पाना है गौंडवाना किरम की चट्टाने तो गौंडवाना किरम की चट्टाने भारत में प्रमुक रूप से नदी घाटियों में पाई जाती है तो गौंडवाना किरम की चट्टानों का विस्तार भारत में प्रमुक रूप से तीन नदी घाटियों में पाई जाता है जैसे कि आपक में कोईला जो है दामोदर नदी घाटी महानदी घाटी और गुदावरी नदी घाटियों से ही प्राप्त किया जाता है आंधर में अगर बात की जाए आंधर प्रदेस वाले छेत्र में थोड़ा सा गरम चलने तो सिंग रहनी कोईला छेत्र में गुदावरी नदी घाटी में इस्तित है, तो जारखंड में इस्तित जरिया कोयला छेतर, दामोदा, नदी घाटी में मुझूद है, चलिए, दक्कन किरम की चट्टाने देख लेते हैं, महाराज्ट्रेप उसके आसपास के छेत्रों में इस्तित, दक्कन के पठार को ही हम क्या कहते हैं दककंट्रेप कहते हैं कौन सा महराष्ट वाला छेतर है यह आपका महराष्ट वाला छेतर महराष्ट वाला उसके आसवास के छेतर को हम क्या कहते हैं दककंट्रेप कहते हैं इसका निर्माड जब हुआ जब भारत अफरीका से तूटकर उत्तर पूरू की योड बढ़ने लगता है और भारत के पस्षी भाग में क्या होता है एक बहुत बड़ा ज्यालामुकी किरिया होती है और इस ज्यालामुकी से निकलने वाले बेसाट लावा के फिरवा से एक सीड़ीदार आकरती का निर्माड होता है जिसको क्या कहते है दककंड ट्रेप कहा जाता ह अगर दूसरे सब्दों में गर हम इसको समझे हैं तो प्रायदीप भारत और अफरीकी महादीप क्या है गौंडवाना लेंड के ही इस्सा हुआ करते थे और भारत क्या था अफरीका से अलग होकर उत्तर पूर की दिसा की ओर चलने लगता है और प्रायदीप भारत के अफरीक करन माड़ होता है इसको अब क्या कहते है दक्कन का पठार कहते है कैसे मैंने आपको बताया था कि यहां पर जो अपका अफरीका से यह जो भाग था यह जो भारत देश है भारत देश जो है इस तरह से यहां पर जुड़ा होता है यहां पर आप देख पा रहे होगे यह इस तरह से क्या करता है अफरीका महधीब से तूट कर क्या करता है यह अलग होता जाता है और उत्तर पूर्गी और प्रिवावित होने लगता है उत्तर पूर्गी यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से उत्तर पूर्गी और क्या हो रहा होता है यह प्रिवावित जůजाने की चलना सुरू कर देता है यहाँ पर जब चिका था चलना सुरू होता जब माल लीजे आप माल लीजे इस तरह से ये ये फौन है ये फौन जो है एगर हम इसको तोड़ दें इसका दो टौड़े इस तरह से से जुड़ा हुआ था इस तरह थे ये वाला जो छेतर था इसमें क्या होता है दरारी क्रिया काड क्या होता है गरम लावा का फिरभा होने लगता है गरम लावा जो होता है जब जमीन पर क्या करता है बिच जाता है बिच जाने के बाद क्या करता है परत दर परत क्या करता है वहाँ पर बिच जाता है बिच जाने के बाद इस्ति होती है कि एक ट्रेप सा बन जाता है इस ट्रेप को ही हम क्या कहते हैं दक्कन ट्रेप कहते हैं समझ पा रहे न किस से बना हुआ है लावा से निर्मित बना है यह किस से लावा से चलिए तो लावा के जमाब से निर्मित च गुजरात में भी है मौझूद यानि कि मैं फिर से बता दूँ यानि कि जो दक्कंट रहए वो ज्यादतर भाग किसमें सतर से सी परसेंट महाराष्ट वाले छेत्र में है उसके बाद बचा हुआ बाग जो आजाता है वो मद्द परदेश और गुजरात करनाटक मद्द परद है ठीक है ऐसालट चत्ता नो का निरुमाड लावा के चमाब से होता है है जब इन बेसालट चत्तानों का अप्ष है यान यानि कि तूटपूट होती है तो इस में से निर्मित मिठ्टी को क्या कहते है काली मिट्टी कहते है क्यों कहते है क्यों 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 क्य निर्मित मिट्टी को हम क्या कहते हैं काली मिट्टी कहते हैं इसे कहते हैं कि जब इन चट्टानों का हवा पानी, चल बेसाट लावा का परदन होता है तो इससे निर्मित मिट्टी क्या कहलाती है काली मिट्टी कहलाती है काली मिट्टी जो होती है कपास की खेती के लिए अच्छी मानी जाती है इसलिए इसे कपासी मिट्टी कहा जाता है काली मिट्टी का निर्मार लावा चट्टानों से होता है मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है ठीक है काली मिट्टी को क्या क्या का जाता है रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है काली मिट्टी में कपास की खेती बहुत अच्छी होती है इसलिए काली मिट्टी को या कहें रेगुर मिट्टी को कपास मिर्दा भी कहा जाता है ठीक है चलिए भारत के बहुत एक प्रदेश फिजिकल डीजन्स ऑफ इंडिया भारत की भूमी बहुत अधिक बहुत इक बहुत इक बिविन्यतां को दर्साती है यहां की भूख गर्वित समयत्ना की बिवित्ता ने देश के उच्चावच सता बहुत इक लच्छडों की हैं बहुत अधिक बहुत इक बिविन्यतां को दर्साती है जिसमें आपको देखने को मिल जाएंगे उच्चावच कई प्रकार के उच्चावच उच्चावच का मतलब यूता कहीं उच्च कहीं नीच यानि कहीं गैरी खाई मिलेगी तो कहीं उच्चा पठार मिलेगा तो क पाड़ी मिलेगी तो कहीं नदी तो कहीं मैदान इस तरह की कुछ आपको वेविनिता है कुछ आकृतियां देखने को मिल जाएंगे तो इन ही आकृतियों के आधार पर हम यहां पर देखने वाले हैं सबसे पहले हम एक नजर डालते हैं कि इस भारत के बहुत एक प्रदिस में रेग स्थान तटिय मैदान जीव समू उत्री परवत की बात की जाए तो हिमालय आ जाता है ट्रांस हिमालय आ जाता है और पूर्वांचल हिमालय में बात करें तो हिमाद्री आ जाता है हिमाचल वाला हिमालय आ जाता है उसकी वालिक आ जाता है ट्रांस हिमालय की बात करें कि अगर हम तरफ देखें, तो धक्कन का पथार देखने को मिल जाएं जिसमें हम धक्कन के पथार पूर्वी गाट और पश्चिमी गाट देखने वाले हैं, मद्य उच्छी मुमी कि अगर बात करें तो जिसमें आपका मालवा का पथार, छोटा मैधपूर का पथार और भी पश्च्चिमी तटकी बात करें तो नर्मदा का तापी का ठीक है दीप समू की बात करें तो अंडमान निकोबर दीप लक्षि दीप या फिर जैसी कि आपका वंगाली खाड़ी में पाए जाने वाले दीप अरफ सागर में पाए जाने वाले दीप इस तरह से कुछ हम दीप यहां पर देखने बार है ठीक है चलिए देखते हैं बारत के बातिक प्रदेश में ही चलता है चलिए बारत के संपूर छेत्रपल का अगर देखें तो 10% 10.7% में परवती छेत्र जिनकी उंचाई की अगर बात की जाए तो 2135 मीटर या इससे अधिव उंचे देखने को मिल जा पठारी छेत्र की बात करें 27.7% पर पठारी छेत्र देखने को मिल जाए 305 से लेकर 914 मीटर उंचे देखने को मिल जाए सेश चेत्र है वो आपका कायस में है आपका मैदानी फार है भारत के उच्चावच और भू आकरती लक्षड़ों में अत्यातिक बिवजिता पाई ज आईये एक-एक करके समझते है सबसे पहले देखने हैं भारत की भू आकरती को हम साधार रूप से यहां पढ़ ने जो वाले हैं वो छे वागों में देखकर पढ़ने वाले हैं सबसे पहले हम देखेंगा उत्तर का हिमाले परवस सींकला प्राजदीपीय पठार ततवरतीय मैदान उत्तर भारत का मैदान दीप समूर और भारती मरुष्टर आईए देखते हैं सबसे पहले उत्तर भारत की हिमाले परवस सिंखला हिमाले माउंटेन रेंज इन दे नौर्थ आईए समझते हैं उत्तर भारत की हिमाले परवस सिंखला में देखते हैं तो भारत की बहुत बाकरती को मैंने बताए छे बागों में बाटा जा सकता है जिसमें मैंने आपको बता दिया था तो हमाले परवत हमाले परवत भारत की सबसे उत्तरी सीमा में इस्तित है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा हमाले जो परवत है भारत की उत्तरी सीमा में यह आपको देख सो किलो मीटर क्या है लंबाई है कहां से मैंने बताया उत्तर पस्षिम कौन सा है ये आपका उत्तर पस्षिम तो इस तरह से हमाले फैला हुआ है उत्तर पस्षिम से दच्छडपूर की ओर अगर हम चले जाए इस तरह से दच्छडपूर की ओर तो लगवग कितना है तरवजा का रूप में ये फैला हुआ है और कितना देखेंगे हम लगवग 2400 किलो मीटर लंबाई में ये फैला हुआ है इसकी चोड़ाई की अगर बात करें तो ये पश्च चोड़ाई की एगर हम बात करने तो पांसो से दोसो किलो मीटर की इसकी चोड़ाई है इस परवस्षिन्गलाी तेसस सागर पर प्लेट सिधानत के आधर पर हुई है बाहर की उतरी सीमा पर अवस्द हेमाले परवस्थिन्गला जिस में सबसे उन्ची परवस से निकला है ठीक है यमाले को छूने वाले ग्यारे रज्जे बता दो किंसासी प्रदेश के बारे हम बात कर लेते हैं फिर आगे हम बात करेंगे सबसे पहले हिमाचर प्रदेश उत्राखंड सिक्किम अनाचर प्रदेश नागालें मडिपूर मिजोरम तिरपुरा मेग जाएगा ठीर दी में से आके बढ़ेंगे फिर हम सिक्किम की तरफ बढ़ जाएंगे कहां मर गया बिना पूंचे बे फिर यहां पर सिक्किम की तरफ बढ़ जाएंगे सिक्किम की तरफ फिर दी में से आएंगे तो फट्वड़ा सबाग पच्छी मंगाल में भी देखने को मिल जागा मिजोरम मरिपुर और यह दर ना काले समझ रहा है ठीक है फिर से बता दू इमाचार प्रते वे उत्राखण सिक्किम अनाचर प्रते ना करें मरिपूर मिजोरम तिरपुरा मेगाल है असन और पस्षिवंगा कि इस साथ प्रते कितने दो चलिए आगे बाग करते हैं कि नवीन वलेत परवस निकला है ले व्यपारतनिक इस सिद्धान्त यानि कि प्लेट टैक्ट़ॉनिक स्यूरी के अंसारि अज इंडिया नतार व्यर्दा से व fac습니까 निर्माड है यानि की इनका क्या क्या कहना है मैंने आपको बताय Ultra Review ने और दो भात में क्या करति है यह क्या करती है उत्तर पूर उत्तर पूर की और क्या कर रही होती है प्रवायत हो रही होते है इधर क्या है उत्तर पूर की और क्या करती है प्रवायत होती है और चलते चलते क्या होती है उत्तर पूर क्या करती है टकरा जाती है तो उसमें क्या होता है अंदर जो माल होता है वो क्या करता, उपर उठेने रखता है, तो टकरा रही होती है, जो आई देखते हैं, तो मैंने क्या पता है, प्लेट बेवर्थनी की सिधान्त के अंसार, इंडियन तता यूरेशियाई प्लेटों के टकराव से हमाले का नमाड हुआ है, यहाँ पर आपको देखने को मिल ही है समझ गए ना चलिए ट्रांस हिमाले के बारे में बात करते हैं कि ट्रांस हिमाले के बारे में बात करते हैं ट्रांस का मतलब पार पार का मतलब इस पार या उस पार तो यह हिमाले की पार हिमाले का पार का मतलब मैं आपको देखाता हूं हिमाले के तेन बागों में इस तरह दिमान ये हमाले हैं इंदे माले मद्देमाले सिवालिक के सिवालिक पार का जो हमाले उसको कहते है ट्रांस हमाले चए च्छोडी प्रफ्शि ऋडियों में बर्टा हुआ है, कारा कोरम, लग्दाieurs कारा कॉरयम, जासकर, लदाक, केलास इस तरह छुट ज़ीच रंक्लाओं में आइए देखते हैं ट्रांस हिमाले महान हिमाले के उत्तर में दिप्बत में इस्तित है यहाँ से लेकर ये छेत्र जो है आपका ट्रांस हिमाले वाला छेत्र तक आ जाएगा ट्रांस हिमाले में दच्षिड से उत्तर के किरम में अगर देखा जा तो कुछ पाहड़ी आपको देखने को मिल जाएगी जिसमें आपको कैलास, जासकर, लद्दाक, कैलास, जासकर, लद्दाक और कारा कुरम, कुन-कुन इस तरह से तो मैं फिर से बता दूँ, कैलास परवस परवस रेड़ी आपको देखने को मिल जाएगी, जासकर परवस रेड़ी, लद्दाक परवस रेड़ी और कारा कुरम परवस रेड़ी, उत्तर से दच्षिड के किरम में अगर देखें, उत्तर से दच्षिड हैनि उपर से नीचे देखें, तो सबसे पहले आएजाएगा क आरा कोरम, जासकर, लदाक और कैलास, तक्षिट दे उत्तर की और देखें, तो लटा कर दीजिए, कैलास, लदाक, वो कैलास, जासकर, लदाक और कारा कोरम, ठीक है, समझ गाना, भारत की सबसे उंची चोटी, के टू यानि की या फर इसको गौर्डविन औरस्टिन कह सकते है है, भारत की सबसे उंची चोटी, के टू याक है, गौर्डविन औरस्टिन, आठ जार छे सो ग्यारा मीटर, जो की कारा कोरम, स्रेडी परिस्तित है, हिमाले की सबसे उंची चोटी, नहीं कूछी जा रही है, यह पार हिमाले की बात हो रही है, तो भारत की सबसे उंची चो है राका पूची लगदाक सिनखला की सबसे उंची चोटी है जो की ट्रांस हिमाले का भाग है समझ पाना है चलिए आगे बात करते हैं सिंदु नदी लगदाक तता जासकर परवर सेड़ी के मच्च से होकर गुजरती है कहाँ पर है मैं आपको दिखा देता हूँ यह आपकी सिंदु नदी जो है यहाँ पर इस तरह से यह आपकी आ रही है यहाँ पर यह इस तरह से सिंदु नदी हाँ आपको देखने को मिल जाएगी यह है आपका जासकर और यह लदाक लदाक और जासकर के बी पीचते होकर गुजरती है कौन सी सिंदुनदी ते एडंन ने कारा खॉर्म म्द्धि को उच एसिया events कीई रीड किसने कहा सूइन हडंन किसने सूइन हडंने लग्दा कारा कॉर्म म्द्धि की रीड कीई हड्डी कहा हिंज-लाईने अस-चर-जौन बिरध हिमाले को अलग करती है समझे ना कारा कॉरम पश्चिम में क्या है कारा कॉरम पश्चिम में पामीर की गांट में जाकर मिल जाती है कारा कॉरम कहां पर मिल जाती है इस तरह थे पश्चिम में पामीर की गांट में जाकर मिल जाती है ठीक है चलिए नेक्ट बात करते है ट्रांस हिमाले के कुछ किलो मेटर हुजा बातुरा ट्रांस इमाला की इमाले की बात करना है अठावन हुजा घाटी व्याफो साथ किलो मीटर कि शिगार वाल्टोरो पचास इसकी मैं यहां पर दिखा जेता हूँ बातुरा हिस्पर व्याफो वाल्टोरो सियाचिन फिर से बता दूं सियाचिन हिसपर वातुरा वालतुरो ठीक है? यह सियाचिन वालतोरो व्वाफो, हिसपर वातुरा समय न? यह क्या है? टांस इमाले के क्या है? इन देखे चलिए विरद हमाले के बारे में बात करते हैं ग्रेट हमाला है महाने विरद हमाला है विरद हमाला है मद्ध यानि की लगू से मैं सेंट्र त्रस्ट दारा अलग होता है फिर से बता दूँ ट्रांस हमाले महाने वाले किसके किस से अलग होता है सचर जोन से सचर से महाने वाले और यह लगू हमाला किसके द्वारा अलग होता है किसके द्वारा मैं सेंट्र त्रस्ट से मैं सेंट्र त्रस्ट से अलग होता है कि लिए रोना चलिए बिरद हमाले मद्ध या लगू हमाले से में सेंटर त्रिस्ट दोरा अलग होता है यह हमाले की सबसे उंची तता सबसे उपरी या करें उत्तरी स्रेड़ी है हमाले की जाज़तर हमानिया इसी स्रेड़ी में है ब्रद हमाले या फिर हमादरी चाप के आकार में पश्चिम से नंगा परवसे पूर में नामचा तो आठ जार मीटर से भी अधिक हुंची है इसमें कई हमानिया है जैसे कि गंगोत्री, मिलाम, कुमायू, हमायू, कुमायू हमाले में, जेमू, सिक्किम में आपके इसकी चोडाई की अगर बात की जाए तो पच्चिस किलो मीटर, फिर से बता तूं हमाले पर क्या है हमाले च्छेत्र ये हमाले वाला है बिरद हमाले वाला ठीक है इस तरह से ये सबसे उपर वाला ठीक है ये यहां से सुरू होता है इस तरह से कहां पर जाता है नाम चाप पर होता है फिर से बता दू मैंने क्या बताया हां हमाले हमाले कहां पर है मैंने बताया कि ये जो है इसकी बिर देमाले या हमादरी चाप के आकार में पच्चिम से नंगा परवत से पूर में नामचा बरुआ तक फैला हुआ है यहाँ पर नंगा परवत आपको देखने को बिल जाए नंगा परवत से इस तरह से चलते चले आए चलते चले आएंगे और यहाँ पर पच्चिम से पूर में पहुँचेंगे तो यहां पर क्या है नामचा बरुआ तक यहां पर यह फैला हुआ है कितने किलो मिटर में धाई हजार किलो मिटर में फैला हुआ है इसकी उसत उचाई मैंने कितनी बताई छी सो छी हजार सो मीटर बताई लेकिन इसकी चूटियों की उचाई की अगर बात कर बुर्जिल दर्रा और जोजीला दर्रा दिखा देता हूं लग्दाक में जोजीला दर्रा और बुर्जील दर्रा कहां पर है आपका लग्दाक में हमाचर प्रदेश में बारा लाचला और शिपकिला दर्रा बारा लाचला ये हैं आपका शिपकिला और शिपकिला दर्रा और हिमाचल प्रदेस में बॉम डिला और बॉमला और बॉम गिरा बॉमला और बॉम डिला ठिक सिक्किम में नाथूला जेलेपला नाथू जलेवी यानि कि नाथूला और जेलेपला ठिक है चले भारत तिब्बत मार्ग जो कि सिमला वा गंगुटो को जोड़ता है सिक्मला कहा है सिमला आपका पड़ेगा यहां पर हिमाचल प्रिजिस में सिमला गंगटो कहा है या सिक्किम तो सिमला से गंगटो को जोडने वाला जो मार्ग जाता है वो कहां से जाता है आपका तिबबत और भारत को जोडने वाला वो किस में जाता है विरद हमाले में ही जाता है जो की 17 घाटी में स्टिपकला दर्रे से होकर जाता है जेलेपला दर्रे से होकर पस्मी बंगाल कलिंग पॉंसे सिक्किम को चुम्बी घाटी से तिबबत की राजधानी को लियासा तक जोड़ता है यानि की बंगाल का कलिंग प जाजधानी लेहासा से जोड़ता है तो वो कौनसे दर्रे से जाता है जेलेपला दर्रे से जो कि किसमें आपका बिरद हमाल है मैं समझ जगा है ना जोजीला दर्रे का निर्मार सिंदु नदी द्वारा सिपिकिला का निर्मार सतला नदी द्वारा तता जेलेपला का निर्मार आपको देख जाएका यह आपको देख जाएगा इसा थरह से ठीक है से लेपला वह थे लेफला में योन करके दिखा दे था हूं इहां पर शिंदुन थी के दौरा जोझी ह लादारा शप्रणी के दौरण कंसा दाएपला दार मिनें तीस्ता के द्वार आप बनाया गया है बुर्जिल ला या बुर्जिल दर्रा सिरी नगर से गिलगित को तता सिब्किला दर्रा सिमला को तिब्बत से जोड़ता है फिर से बता दू बुर्जिल दर्रा जो है सिरी नगर से गिलगित को तता सिब्किला दर्रा सिमला को तिब्बत से जोड़ता है ठीक है कौन से चेतर में ये अंदर रहे हैं आपके हिमाले वाले चेतर महान हिमाले हिमाले की सबसे उची चोटियों की अगर बात करें तो महान हिमाले में हैं हिमाले की सबसे उची चोटियों की अगर बात करें तो हिमाले की जो महान हिमाले है उसमें सबसे उची चोटिया है माउंट एवरिस्ट की सबसे उंची चोटी है माउंट एवरिस्ट को तिब्वती वाता में चेमा लूंगमा यानि की परवतों की रानी कहा जाता है चेमा लूंगमा कहा जाता है यानि परवतों की रानी कहा जाता है किसको माउंट एवरिस्ट को वहीं नेपाल में इसको साग 48 पर कालेस मीटर की है नेपाल में इस्तिता है दुनिया की सबसे उच्छी चोटी है दूसरी कंचन जंगा जो की भारत में है 8598 भारत की है सबसे उच्छी चोटी दूसरे नंबर बे भारत की हमाले पर सबसे उची चोटी कंचन जंगा पिस्ट्व की सबसे उची चोटी जो हिमाले पर इस्तित है एवरेश्ट ठीक है चले मकालू नेपाल की है 84001 881 मीटर दौलागीरा नेपाल में 81002 मीटर नंगा परवत भारत में 8126 नंपूरा नेपाल में नंदा-देवी भारत में 7870 नंचा भरुवा मैं आपको दिखा दूं यहाँ पर नंचा बरुवा देखने को मिल जाएगी नंगा परमण। एवरेस्ट जोickets देखने को मिन जाएगी यहीं पर मांट यह है ठीक है यहाँ पर गौरी संकर मिल जाए मांट एवरेष्ट सबसे उची चोटी मकालू यहाँ पर देखने को मिल जाएगी मांट एवरेष्ट मकालू मानासलू अन्नपूरा दौला गिरी ठीक है यहाँ पर आप बना सकते हैं नामचा बरुवा कंचन जंगा मकालू मांट एवरेष्ट चोणू मानासलू अन्नपूरा दौला गिरी नंगा परवर्द राका पोसी या हर्मूस समझ गया ना फिर से बता दू दुनिया के सबसे मुची चोटी मांट एवरेष्ट यहाँ पर आ पर आपको देखने को मिल जाएगी मकालो नेपाल में है यह आपकी माकालू । इंत एस सो से लेकर पैन तारी सो किलोएटर के बीच में आपको दिखा दूяж में पहले इस तरह से कहा para सबसे ऊपर इस तरह से आपका जो गया है यह है आपका नहीं हमाले का भाग नहीं है इसकी बाद आ जाती आप की नंगा प्रव्स्षि लेकर है इस अब ररत प्रेस के आगान इंचा खावर 좌만ब टक उसकी बाद फिर इसके आपका पर आजाता है इस सी वाले ठेट इस तरह से संद्राव चलिए तो हमें किसके बारे में यह सचर ज़हंं से अलग होता है इसे ट्रांस वह ले और बिरहाद माले की बीच में सचर में त्रस्ट से आपका यह ठीक है इसकी प्रमक्स रंकलाओं में पीर पंजाल सबसे लंबी तथा प्रमक्स रंकलाओं में इसके मद्द में कस्मीर घाटी पाई जाती है किसके किसके मद्द में आपके इसके में आ यह मैं आपको दिखा देता हूँ यहां पर यहां पर यहां पर यहां पीर प्रवती नगर की बात की जाती ह। धर्मसाला डलोची नगर सिम्वा सूरी नरा kate manitaal armola और्दर्थिय ने पिर एकाथ लॉय पर देखा तूं यहांँ अपका नंगा प्रमिश्षय लेकर हिर यह इस तरह से चलता चलता चला जाता है और यहाँ इस कि पर यह यह चाग के आकार और में आपका कि यह इस तरह से सब्सक्रेट है स्वाधे से फालिए चलिए मते ल मेर्य में पीर पंजाल तथा बशंप लिए नाम के तो बनिहाल नाम के दो दर्रेन को मां कि हम देखें गे ठीक है पिल पंजाल की उच्छाई की बात कर देवाध करने से 344 मीटर इसकी उचाहिए भानिया न रहे से उकर जमू कजमीर मार्ग गुजरता है जो जवारं श्वरंग भी इसी से गुजरती है ठीक है सिंगला जो है दोलादर सुरीडीरी परिष्टित है मैं आपको दिखातु हूँ यहां पर पीर पंजाल उसके बाद है दोल अधर सुरीडी में इस्तित है लगों माले के ढालों पर पाई जाने वाले छोटी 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 घास के मैदानों को कश्मीर में मर्ग कहा जाता है जैसे की गुलमर्ग और स्वामर्ग उत्राखंड में इन्हें बुवाल तक भुग्याल तता पयार कहा जाता है किनको जो ढालों पर पाई जाने पर चोट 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 कास के मैंदार होते हैं उत्रागण में क्या कहा जाता है पुग्याल और या फिर पयाल कहा जाता है पयार नेपाल गाटी कांगड़ा गाटी तरह कुल्लू गाटी मद्द हिमाले में से तो कौन्सी नेपाल गाटी कांगड़ा गाटी तरह कुल्लू चेत्र है निपाल वाले चेत्र में और आपको देखने के है की निपाल गाठी ठिके भी ने जी सिस्टेर भाँ मद्ञाव दिखती कि और जाने की कस्मीर बॉलिन दिखा देगे यह पीरर पंजालंटि Maxandra आपका दौल्रदी लुलादर स्रीडी जो है हाद ही माचल पृद्य स्रीडडि में इस तो है इमाचल पृद्य में जुम करके दिखने फ्रटी ऑफ की लाट महाबारष राडी और नाग डिल डिल जो है नेपाल वाले चेत्र में ठीक है चेत्र है तीसरा देखते है सिवालिक हिमाले या ओप हिमाले या फिर बाहरी हिमाले इसको कहते हैं परसे मैं बता दू इस तरह से हिमाले जो है इस तरह से पहला हुआ यह है आपका ट्रांस हिमाले जो की हिमाले का भाग नहीं है दूसरा जो आ जाता है इस इसी तरह से हेमाल है इस तरह बरेद या उसके बाद सिवालिक मौन है ठीक है बरद हेमाल न्यक्रिकोभ होता है यह मेंत्रस्ट से बरेद का नहीं है यहिण वाद यह है सिवालिक स्रीडी चलिए देखते हैं हिमाले की चोड़ाई 15 से 50 किलियो मीटर तथा उंचा यह उन्नों सो से 1200 मीटर के पीच में इसका बिस्तार पंजाब के पूतावर बेसिन से कोशी नदी तक है यहां से पंजाब के यहां से पंजाब के पूतावर बेसिन से यहां सुरू होता है और यहां से चलता चला जाता है और कोशी नदी के बेसिन तक देखने को मिल जाता है कहां पर कोशी नदी के बेसिन तक यह देखने को मिल जाता है सिवाले को जम्मू कस्मीर में जम्मू पाडियां त यहां पर का गारू का क्या यहां पर आपको देकर जा जाएनों मिल लेगा टाफला मेरी टीक है अबूर यह कुछ पाड़ियों के नाम से कौन सा डाफला मिजमज मी अलूर पाड़ियों के नाम से चाना जाता है लगवा इमलेक कि इस्तर बाला पूर वो जागा इस्तर बाला पक्षिम तो यहां पर पस्यम बाले चेत्र की अगर बात करें तो पस्यम बाले चेत्र में क्या का जाता है इनको तून का जाता है पूर बाले चेत्र में क्या का जाता है इनको द्वार का जाता है ठीक है पूर बाले चेत्र में दौार और पस्चिंबाले में दून चलिए हिमालय छेत्र के बिलंस देख लेते हैं ठीक तो हिमालय में बलन के काड़ अलग रहाइच चेत्रों के मद्द बिलंस गाटिया पाए जाती है जो कि दो सुर्णियों को क्या करती है अलग करती है मैं फिरस्ती बता दू मेने बताया था कि क्या करती हлись सचर जौन से अलग करती है मैं त्रश्ट से Tips ते अलग करती तो यह आँ पर माली जी यह है इसको कहते हैं आपका को मैं परन से वाले का दूसरा आ जाता है आपका इस तरह से बिरदेवाले तीसरा आ जाता है लगू हिमाले चौतरी सिरेडी जो आ जाती है हिमाले की तीसरी सिरेडी बोली जाएगी तो यह है सिवाले सिवाले इनमें क्या पाई जाती है बीच में गाटिया पाई जाता है या फिर मत्य जो है गाटि पाई जाती है तो यहां पर जो बीच का भाग है ये दो भाग क्या करते हैं तो ये वाला भाग जो है क्या करता है इस और इसको क्या कर रहा है अलग कर रहा है ये वाला भाग इ हमाले के मद्द इंडो तो त्ब्ब्ध हमालय के मद् Dharm सान्ग पो जोन इसल इंडो पो सचर जोन क्या करता अलग करता यानि कि जो आपका क्या है यह जो है भिड़ा іमालय जो है भिड़ा विरद हमाले है और ट्रांस हमाले या तिब्बत हमाले को क्या कर रहा है अलग कर रहा है कौन कर रहा है इंडस सांग को सचर जोन सचर जोन या इंडो इंडस इंडस सांग को जोन क्या करता है अलग करता है किंदो सेडियों को अलग कर रहा है तो ट्रांस हमाले और विरद हमाल एंप सिटी जो है कौन किन के बीच में आपका तो यहां पर माली की यह है इस का बाल आलाता है इस तरह से बीच की भी तो मैं आले के इस तरही एक बिरंस और दिखा देता हूँ मैं आपको और यहां पर यह आपका ट्रांस हिमाल है तो ट्रांस हिमाल है और इनके बीच में जो बिरंस है उसको क्या कहते हैं इंडस सांग पो सचर जौन इंडस सांग पो इंडस सांग को सचर जोन ठीक है दूसरा जो है मेन सेंट्रल ठ्रस्ट मेन सेंट्रल ठ्रस्ट ब्रद हमाले और मद्ध हमाले की बीच में किलियर हुआ चलिए मद्द्वा सिवालिक हमाले के बीच में जो है बाउंडरी फॉल्ट है मेन वाउंडरी फॉल्ट है मेन वाउंडरी फॉल्ट है किसके बीच में यह है लगू हमाले और यह है सिवालिक ठिक मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् लिजिए क्या है ये है आपका ट्रांस हमाले ये है ब्रद हमाले ये है लगो हमाले ये है हमालिक सिवालिक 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 तो ट्रांस हमाले और बिर्ध हमाले के बीच में इंडस सांगपो सचर जोन दूसरा जो है मद्ध हमाले और बिर्ध हमाले के बीच में मैं सेंटरल थ्रस्ट जोन टीसरा जो है तीसरा जो है वो है आपका लगू हमाले और स्वाले के बीच में मैं बाउन्री थ्रस्ट चोथा जो है यह है आपका स्वाले को नीचे जो है उत्र वारत का में तो वो है हमालियन फ्रेंटल फॉल्ट शेली नदी घाटी के आधार पर हमाले का बर्गी कड देख लेते हैं नदी घाटी के आधार पर हमाले का बर्गी कड एक बैग्यानिक थे जिनका नाम था सिड्नी केराल्ड बुराड तो सिड्नी बुराड के नाम के भू बैग्यानिक हमाले को चार भागों में बाटा है यह विभाजन नदी घाटियों के आधार पर था किसके आधार पे था नदी घाटियों के आधार पे इसका विभाजन किया गया था तो कैसे नदी घाटियों के क्यों कि मैं आपको यहां पर जूं करके दिखा देता हूं यह आपका यह जो ह तो यहां पर क्या है कुछ नदी आए जैसे कि मालीजी यहां से एक नदी निकलती है आपका लद्दा के साथी प्रिविस करती है और यहां पर गौर्ज को बनाती हो यहां पर यहां पर यह इस तरह से तो है आपका आती है उसके बाद यहां से एक नदी निकलती है जिसको हम कह नदी नदी काली नदी और सटला नदी के बीच का जो हमालय उसको कहते है कंवाय मले का लिल संधा थी और टीस्ता नदी के बीच का जो हमालय कहलता है वो है उन करके करते हैं तो मैं फिर से बता दू सिड्नी ब्राड नाम के भूबह ग्यानिक ने हिमालिव को चार भागों माटा यह है विवादे नदी घाटियों के आदर पर किया गया था सबसे पहला यहां पर देखते हैं पंजाब हिमाल है पंजाब हिमाल है इसको कश्मीर हिमाले भी कहते हैं यहां पर नदी निकलती है जिसको हम कहते हैं यह है यहां से निकलती है नदी जिसको कहते है सतलज नदी ठीक है इस तरह से सतलज नदी निकल वह तरी सिंद्धु नदी निकलती है और इस तरह से पाकिस्तान प्रिवेश कर जाती है यहां से इस तरह से ठीक है इसका य जाता है समझ गए ना इस तरह से लंबाई की बात की जाए तो लंबाई जो है इसकी 550 किलो posição है इसकी कुछ प्रुक सिर्डियों के बारे बात कर लेते हैं तो जासकर लटदाक और पीर पंजाल कौन सी आपकी पंजाब हमाले की या कसमी रिमाले की प्रुक सिर्डियां जासकर प्रद्दाख और पीर पंजल ठीक है उसके बाद नेक्स जो आता है बो आता है आपका color चैन्द करो तुषबसा नेक्स बाद सत्लज नदी कमाई उन्हे माले की बात करते हैं तो कमाई हुमाई उन्हे सत्लज नदी से काली नदी तक फैला हुआ है जो की 320 किलो मीटर की लंबाई फैला हुआ है यहां कि प्रोवक चोटियां देख लेते हैं बदरीनाथ जो है साथ सो चालिस सात जार चालिस मीटर की उचाहे पर तिरसूल गंगोतरी नंदा देवी कामिती यह कुछ प्रोवक इसकी चोटियां है नंदा देवी कुमाई हिमाले का सबसा उचा सिकर है नंदा देवी पर वस चोटी जो है वो सबसे उची चोटी है तो यहां पर आपको दिखा जेता हूँ यह काली नदी काली नदी है 17 नदी के बीच का जो भाग है वो क्या कहलाता है आपका क्या कहलाता है आपका कहलाता है कुमायू हमाले समझ गए ना यहां की सबसे उची चोटी जो है वो है आपका नंदा देवी तीसरा देखते हैं हैं नेपाल हमाले के अगर बात की जा तो काली नदी से तिस्ता नदी के बीच के भाग को क्या कहते हैं नेपाल हमाले कहते इसकी जो लंबाई जो है वो है आठ सो किलो मीटर आठ सो किलो मीटर की लंबाई में ये फैला हुआ है ठीक है तो यहां पर यह काली नदी और यह आपकी तेस्ता नदी इस तरह से यह इस तरह से नदी निकलती है तीस्ता नदी तीस्ता नदी और काली नदी के बीच का भाग जो कहलाता है क्या कहलाता है आपका कहलाता है नेपाल हेमाला है ठीक है इसकी कुछ चोटियों के बात की जा तो अन्नुपूरा दौलागेरी गोसाइनात कंचन जंगा मकालूत सता एबरेट जो है नेपाल हेमाले की या पूरे हेमाले की या पूरी दुनिया की सबसे उंची च ठीक है यहां पर आपको समझ में आ रहा होगा सिंदू और सतलज नदी के बीच का जो भाग क्या कहलाता है नेपाल हिमाले सतलज नदी काली नदी के बीच का बाग कुमाई हिमाले काली और तीस्ता के बीच का जो भाग कहलाता है आपका क्या कहलाता है आपका असम हिमाले कहला है समझ पार ना क्या कौन सा हिमाले कहल आए चलिए नेक्स बात आती है असम हिमाले की बारे में भी थोड़ा सा देख रहे थे असम हिमाले तीषता से दिहंग नदी के बीच में लगवग 720 किलो मीटर के छेत लंबाई में यह फैला हुआ है यहां की कुछ देखते हैं कुला कांगड़ी जांग सांगला चुमल हारी नामचावरुआ यहां पर आपको कुछ देखने हुआ हैं यहां पर नामचावरुआ मिल जाएगा तो यहां पर इस तरह से दिह देस्ता नदी के बीच का भाग जो है वो क्या कहलाता है आपका असम हिमाला कहलाता है क्लिए रहा तो आइक खुका सिन्दो नदी और संतलं रहतिता नती का बीच में इस तरह से कमाय। इसलमेले आपका श्रेक्ट हिंट्र जो अर अर काली नदी के उस्ष्षी जार, फिलिए इसी, ऊकर अर्दक नीड़े होँ, decorations, आरे सी Absolute की सीट कहें हुएं, सबसे उझाएं के एवरेट, कुमारी ह हिमाले के सब देन में सब्सक्राइह झाव करते हैं . चेलिए तो सबसे बहले मैं यहां पर बात करते हैं पंजाभ हिमाले के बारे में जिर्टेर से हैं कशमीर हिमाले या कस्मीर हिमाले शिर्ण रुदे से बारि का वे किता में बभी कहा जाता है कि क्या बताया कि यह है जो है सिंधु नदी से लेकर इस तरह से सिंधु इसकी लंबाई जो है पानसो साथ किलो मीटर है इस भाग की मुख जो पर वस्रेडिया जो है कारा कोरम लदाक पीर पंजाल धौलादर और जासकर है कौन कौन सी जों करके दिखा जेता हूँ आपको यहाँ कारा कोरम लदाक जासकर पीर पंजाल और धौलादर है कौन कौन सी ह ऐख को देखने को मिल जाएगी यह यह अच्य तो यहां पर दिख रही है उसका यह पीर पंजाल होगा और यह दर हो गया धौला-दर ठिक है पीर पंजाल यह वाले पीर पंजाल उसके बाद यह अध्वह धौला-दर जूं करके दिखा ज़ेद हूं तुम मैंइं सबसे पहले यांपर आजाती है काराकूरम फिर लद्धाक उसके बाद आ जाती है पीर पंजाल उसके बाद आती है ध्वुलादर इसके बाद आ आती है जासका को ठीक है यहां पर आपको देखने को मिल सब्सक्राइब के नाम से जाना जाता है या पंजाब हमाले से अधिक उंचा है कौनसा कस्मीर हमाले से या पंजाब हमाले से यह जो भाग है कौनसा आपका कुमाई हमाले उंचा है नंदा देवी नंदा देवी जो है साथ आजार आट सुस्तर मिटाया की सबसे उंची चोटिया अन्य चोटियों के बात किने तो कामेत तिर्सूली पद्रीना दूनगिरी तथा नंदा कोट यह कुछ प्रमुक चोटियां हैं गंगा यमना जैसी महान यहां इसी से निकलती हैं नैनितालके निकट नैनिताल बहिमताल यह जैसी कुछ पर भी मुख सीए कवी matar में यहां पर मैं आप दीखा देता हूंACE है यहां पर इहां पर आपको देखने को मिल जाएगा ठीक चलए समझ है यहां प्रोबारेया के बारें मत करते हैं यह है भाग नेपाल में सिते है इसलिए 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 पॉरन भिस तार से लगूनि लिए इस तरह से चैनक सित्क की बात कर रहे दो यह आपका कश्मीर भेमाल से कुमाइव मानओ माल आपने लिए तो हिमाले के सबसे उचा है हिमाले के इस वाग में सबसे उची चोटी मांट एवरेश्ट आठ देखने को मिल जाए काटवांडू यहां पर एवरेश्ट ठिक है यह एवरेश्ट नेपाल और तिब्बद की सीमा पर है अन्य चोटियों की अगर बात की जाए तो यहां पर दोला गे रही है आठ हजार एक सबसे उची चोटी है जो की हमाले पर इस्थित है आठ है बाहर की सबसे उची चोटी का अगर बात करें तो कोड़िविनास्टर नेया केटू है जो की कांपर इस्थित नहीं है एक बात कर लेते हैं यह है आपकी तीस्ता नदी और यह है आपकी दिहांग नदी इस तरह से तीस्ता नदी से लेकर बिर्मोपुत्र नदी तक लगवक सथ साथ सो कि पचास किलो मेटर लंबा भाग असम मिमाले कहलाता है यह सिक्किम असम और अनाचल प्रदेस में फैला हुआ है जून करके दिख आपको देखने को मिल लागा इस तरह से यह है आपके तीस्ता नदी चले में चले हमाले के प्रमुक्खिमनद देख लेते हैं उकलेसियर्स सबसे पहले बात करते हैं आपार को रन सरलउडी पर है 52 कि लंबाई है इसस पर कारा कूरम सर्डी पर साट किलोमेटर इसकी लंबाई है बे आफो कारा कोरम स्रीडी पर साट किलोमेटर इसकी लंबाई है वालतोरो कारा कोरम स्रीडी पर है 58 किलोमेटर बातुरा कारा कोरम स्रीडी पर है खुर्दोपिन कारा कोरम स्रीडी पर जेमू नेपालिया सिक्किम हमाले पर है यहां पर जे प्रादेता हूं सबसे बड़ी स्याचन हिमनत यहां पर कारा कॉरम चेड़ी का दूसरी जो है हिस्पर यह इस तरह से तीसरी जो है बयाफ हो इस तरह से उसके बाद बाल तोरो एहां पर ठीक है उसके बाद है तो सबसे बड़ी यहां पर देख लेते इस समय दूसरे नंबर पर आपका हिस पर यह आपका काना कुल तरी पर जोगी टरांस हराश का बना थिचकतं पर यहां पर जूम करके दिखा देता ooh सियाचिन इस पर दूसरे नमबर पर बेयाफो तिसरे नमबर पर वालतो तो उसके बाद यहां पर गंगोतरी हिमलेट यहां पर है सिक्श्च इमालय वाले बीचेत्र पर में एक प्रस्म बनता है जो बनता है कि ससाइनी और अक्सर पूछा जाता आए भारत की सबसे लंबी जो हिमनद है कौन सी या सबसे बड़ी हिमनद कौन सी या तो वो आती है ससाइनी ऐसा क्यों माना जाता क्योंकि कुछ बुक्स जो है उसमें दिया गया है, एक पुस्तख है, बहुतिक बुगोल का स्वरूप सबिंद्र सीम, ससाइनी उसमें दिया है 150 km, दूसरा है जिगरफी ओप इंडिया, BS चोहान, ससाइनी दिया है 157 km, फिजिकल जिगरफी के भार्द्वा सियाचिन दे रहे हैं 72 km, भारत का बुगोल प्र की हिमनत है ठीक है किलियर हुआ तो ससाइनी सबसे बड़ी दूसरे नंबर पर सियाचिन तीसरे नंबर पर आपका हिस्तवर तीम काफी है गंगोत्री हिमनत यह यहां पर देख रूख मिल जागा मिला मुझे मुहमनत सिक्क्य महिमाले का भाग है चली आगे बात करते हैं कुछ घाटियों के बारे में बात कर लेते हैं हिमाले की घाटिया हैं खाफ कर हिमाले वाले चेत्र पाई जाती है बेताव घाटी मर्खा घाटी और नुब्रा घाटी लद्दाक चेत्र में पाई जाती है कौनसी लद्दाक चेत्र में भागी रती दर्मा पिंडर टॉंस लद्द ना भागी रती दरमा पिंडर टां्थ उत्रा किंडवाले चेत्र में इस तरह से अ basis?. थिए जो नहीं से पे में थे किंशने से जुद्विति आपको देखने को मिल जाएगार to दीजो गाटे North Line नागा लेंड में नागा लेंड लेंड में यहां पर इसतरे तक उसको नागालेंड नागा लेंड म मिजूरम है तो नागालेंड ना MOC कुछ दो आश्पुकाटे यहां मैं है शिख के मैं, किम आपको इहां पर देखने को मिल ज़ा गाई, č மला ची मिलेगा. काफी है नेट्टाइक करते हैं बारत के प्रमुक दर्रे देख लेते हैं कुछ प्रमुक दर्रे हैं जिनको हमå मुतिओं के पायख बॉमबदे लॉह्ब लाई यांग पाङ कंगरी कार्कॉलो यांग सांग लिखा पानी तुजू दर्रा ठीक है इसके बाद करते हैं बार्त के दर्रे दो भागों में बाट सकते हैं हिमाले के परवती राज्यों पाए जाने वाले दर्रे और प्राज दीपी भारत के राज्यों में पाए जाने वाले दर्रे इन दर्रों का मेहत तो क्या ह तरहां युद्द वह अन्य उद्द्दिस के लिए ऐसे बता दो मैने क्या बता है भारत के दर्रों को दो भागों में बंठ कर पड़ सकते हैं पहला जो है हे माले छेतर कांは है है हमाले फिर पर यह ऊपर या यह म गये माले खेतर है हिमाले फिर पाय जाने इनी से आवागमन हो पाता है और इद से जोड़ी होई कोई गतिविदिया है ठीक परिभन आने जाने के लिए ठीक है तो कि दर्रा होता क्या है दर्रा किसे कहते हैं पहाड़ों के बीच की जगे को दर्रा कहते हैं पहाड़ों के बीच की जगे को दो पहाड़ पहाड़ के बी है दर्रा कहते हैं यह हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि पर्वतों पहाड़ों की बीच पाए जाने वाले आने जाने के लिए प्राक्रतिक रास्तों या मार्गों को हम क्या कहते हैं दर्रा कहते हैं यह प्राक्रतिक मार्ग जिन से होकर पहाड़ों को क्या किया जा सकता है पार कि भराट देखने के महाराष्ट और तो भारत पाय जाने वाले दर्नों को दो भागों में ब्हाइट आ जा सकते हैं कि रहे थैढ़ु के परवस्ती राज्चियों आप बात की जा जैते हैं तो नद्टा की अगर बात करते हैं हमाले के दर्रे हमाले के दर्री तो आप जैसे पढ़ना चाहिए हमाले के दर्रे, हमाले के जंगा आती है ठीक है समझे आया तो कि कंचन जंगा जो है भारत की हिमाले पर इसे सबसे उची चोटी होती है और भारत की सबसे उची चोटी जो है वह के टू यानि की गौडविन आश्टिन ठीक है समझेगा ना ठीक है तो मैंने क्या बताया मैंने क्या बता आप सभी लोग ये जानते हैं कि हिमाले पिस्ट्डू की सबसे उची हैं और इसी पार-करना जो है बहुत ही मुश्केल है लेकिन इसको पार-करने के लिए कुछ दर्रेए हैं जिन के दारा इन परवठ सेटिडियों को पार किया जा सकता है। तो हमाल Yay के जर्रों में सबसे पहले हम बात करतें लग्दा कि सांसे प्रेश के कुछ प्रूंग तर्रे आगे हम केलियर कर के क्रके कारा कुरम खार दुंगला बुर्जिला जोजी ला ठीक है बुरूर झ्ला कार दुंगला कारकुरम ठीक जम्मू कस्मीर कें साथ प्रदेस की दर्रों की अगर बात की जाए तो पीर पंजाल स्रीडी के दर्रे जिसमें बनिहाल पीर पंजाल ये कुछ आपके दर्रे हो जाते हैं ठीक है पीर पंजाल से एन एच बन एमार की जाता है हिमाचल प्रदेस की दर चलिकरा और रोतांग तर्राँ तर्रा जाता है जिसके बारेंगे आगे बात करेंगें देखते हैं तुम और कि दर्रHeis नाथुला और चेलेपला अरना चलर पे इसके दर्रों के अगर बात की जाए तो बुम्ला या इसको ए मामिला भी कह ज़ेते हैं बॉमडिला कांगरी करपूलो, अथिक है यांग पा यांग आप दीफू, यांगसान, लिखा पानी पांग सो या पांग सो धर्रद ठीक आई एक एकर के बात करते हैं लद्दाक के दर्रे सबसे पहला जो दर्रा है बो है कारा कुरम दर्रा यह दर्रा कारा कुरम सेड़ी पर यहां पर आपको दिख जाएगा यह आपका लद्दाक वाला छेत लद्दाक में हमें ने बताया था कि किस तरह से हमाले जो है फैला हुआ सबसे उपर आ जाता है एक सिर्डी जिसको हम कहते है ट्रांस हिमाले आपके कारा कोरम लग्दाक जाजकर और कैलास करके जैसे तीन-चार सिर्डियों में पटा हुआ है तो यह जो है हिमाले का भाग नहीं मैंने आपको बता है तो दूसरा जो आ जाता है ब्रद हिमाले जो की ह सबसे उस ही चोटो जिवली के तो फार्वरा मौजब है यह भारत के लग्दाक को भारत के जो लद्दाक है उसको सिंग्क्यान प्रांस से मिलता है फिर से दिखाती हूं कौन सा मैंने बताया कारा कोरम दर्रा यह है यहां पर है चीन और यह है आपका यहां से लेकर यह जो छेत्र है यह क्या कहनाता है आपका लद्दाक वाला चेत्र है यहां से मैं आपको दिखा दूँ इस तरह से यह लद्दाक वाला छेत्र जो है लद्दाक जो की किन साथे प् इस तरह से यहां पर एक दर्रा है इसको यहां पर एक दर्रा है जिसको हम क्या कहते है कारा कुरम दर्रा यह कारा कुरम स्रेडी पर है दुनिया की सबसे उची चोटी के उत्तर में ठीक है सबसे उची चोटी के उत्तर में है यह समझ रहा न यह भारत को किस से मिलाता है चीन से के मिलाता है या हम कह सकते हैं सिंक्यांग प्राण से मिलाता है लगता को भारत का सबसे उंचा दर्रा है कारा को रंदरा समुद्र जल से इसकी उंचाई कि अगर बात करना है पाँच हजार छीज सो चोवन किलो मीटर है वो मीटर है कारा कॉरम परवस सिर्डी में ये कारा कॉर कौन से चेत्र में यहां पर आपको पाधी जर्स कश्मीर दिख जाएगा और यह किस से जोड़ता है आपका चीन से भी जोड़ता है चली चली कश्मीर का एक दर्रा देख लेते हैं कश्मीर के दर्रों में एक दर्रा देख लेते हैं बनेहाल दर्रा नहीं तो कश्मीर जो है ब माले का भाग नहीं है दूसरी Sridi आती है इस तरह से विरदेमाले विरदेमाले तुछ दे को रती आप को मिल जाईगी सम привजोन करो सबस्टे मा परवस 치ा श्री और को ये चोड़ता है जवार सुरंग इसी धर्ड़े में बनी हुए जम्मू कखमीर से सीज़नर जाने वाला एन ऐच चेववनु ए इसी धर्ड़े से होकर जाता है यहांपर दिखा जिता हूँ बने हाल धर्णा पी पंजलके लगुया का इस्ता है विरत हमाल है और यह लगू हमाल है ठीक यहां पर आपको दिखा देता हूं जम्मू को कस्मीर से जोड़ता है ठीक है यह पीर पंजाल बनेहाल धर्वा चलिए लद्दाक में देखते हैं फिर से बारालाचला इससे होकर मनाली लिहे सडकमार होता है और यह सर्दियों में क्या रहता है बंद रहता है कौनसा बारालाचला बारालाचला कहां पर आपको देखने को मिलेगा बारालाचला जो है आपको बिरत हमाले पर देखने को मिल जाएग यह आपको देखे जाएगी जासकर परवस्यडी यह इस तरह से जासकर परवस्यडी मंडी और ले को यह जोड़ता है कौन मंडी और ले को जोड़ता है मंडी कहा है मंडी यहाँ पर है आपका यह और ले यहाँ पर यह है इस तरह से जाएगा यह मंडी नमाचल प्रिदेश का जो है मंडी और लिए लड़ा की इन साथी प्रदेस का जो चिला है लें तो उसको जूरता है कौन आपका बारह लचाना समझे ना? चलाज है चांग्ला कि ये अगर बात की जा तो है टिब्बत को लड़ाँ से जूरता है चांग्ला कहाँ पर आपको पीर पंजाल परवस्रिडी पर है, इसमें जम्मू से शिर्न जाने वाला रास्ता से लेकिन विभाजन के बाद यह बंद हो जाता है, पीर पंजाल परवस्रिडी पनहाल दर्रा इसे से और जाता है इसकी समुत्र तल से उंचाई की अगर बात करने ते 3490 मीटर है पीर पंजाग सेड़ी में ये आता है पुल गाउं से कोठी जाने का रास्ता जो है आपका पीर पंजाल परवत सिंखला में इस्तित आपका पीर पंजाल दर्वा से यह है चली नेक्ट बात करते हैं खार ठेटर में छिप ठाहिए ने क्वाद करते हैं थांग लाक वारे में से बारत की दूसरी सबसे मुछी सड़क चटी तब से कार दुंगल से नेक्ट बात करते हैं जो जीला या दर्रा स्यरीनगर क्रता कारल लेग के बीच संपर का साधन एं सीर्व कहा है आपका जमू कसमीर क कारगिल कहाँ पर है आपका लद्धा का एक जिला है और लेवी इ dificil लद्धा का यह तो यह त्विस्टरा के इन है इन हेच को पांचा जो है गास्मीन को मिल जाएगी यह आपका है चार्जकर परबर सेड़ी ठीक है कौन सा चो जीला मैं आपको दिखा देता हूं जो जीला ठीक है इसमें नहीं है मैं इसमें दिखाता हूं जो जीला जो जीला जो जीला इस वाले में हैं जो जीला लगदाउक वाले कितर में ठीक है शली लीपु त्हुल एक दर्णा जो है वह आपका उत्राखंड के पित्थौ अगड जिले में इस चित ow इसी दर्ण तो उत्राखंड के पिथोरागड जिलेव में इस्तित है इसी दर्वे से मांतरोगर की यात्रा की जाती है क्योंकि यहां से इस तरह से जाते हैं और तिबद में प्रिवेश कर जाते हैं कहां पर है आपका यह आपका लिफू लेख दर्रा लिफू लेख दर्रा यहां से इस त जोड़ता है तिब्बत किस जगे से जोड़ता है तकला कुट से जोड़ता है यह दर्रा कैलास मानसरोबर की यात्रा के लिए विशेष महत रखता है यह दर्रा भारत से कैलास परवत मानसरोबर जाने वाले यात्रों दर्रा विशेष रूप से इस्तमाल किया जाता है मैं करदा उत्राखंड में माना ला देख लेते हैं या बदरीनात मंदर के पास इस्तेते यह भी उत्राखंड को कि भट से जोड़ता है ठीक है उत्राखंड के अंतिम गउन माना या माना में इस्ते है दर्रा पांच जार पांचों पैतालिस मीटर की मिचाई पर इस्तित है उत्त्रा खंड के गाउं माना को तिबस से जोड़ता है मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं माना तो नहीं दिया होगा माना यहां पर जो है आपका लिपू माना ला जो है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा यह माना ला है इस तरह से माना ला यहाँ पर जो आपको देखने को मिल जाएगा माना पास है माना ला जून करके दिखा जेता हूं यह माना ला नेक्ट बाद करते हैं नीती ला यह उत्तरा खंड पत्शिव्बत को यह भी जोड़ता है नमंबर mur se मैं तक बंद रहता है ये दरनाद पांच ह,शार शार्त मीटर के महा लिपः की ऐस research k questo है ये उत्तरा कहंड को ये ति भजाता है इसका है मुलिंगला मुलिंगला जोगर को भी sneez लोगर ये चार जीव आप देख सकते है। उन्हें काफी है हमा चार्व प्रतेश् स को तूड़े मria मिएक दर्वासटे बात करते हैं शीपी किला दर्वां दर्वा सब्सक्रा नदी इसी दर्वे के उस्तर से भारतेश्च करते यह मिंजूम करके दिखा जाते हूं यहान पर आपकी एक आपकी सी सिपकिला दर्रे के उत्तर से क्या करती है सतला जनदी इस तरह से यहां प्रिवेस्ट करके इस तरह से इसमें प्रिवेस्ट कर जाती है तो सिपकिला दर्रा सतला जनदी इसी दर्रे के उत्तर से भारत में प्रिवेस्ट करती है इसकी समझत तल से उंचा जो है चार जार तीन सो मेटर है जासकर स्रीड़ी में है इस्तेत है जासकर स्रीड़ी में कौन सा आपका ये है आपका जासकर में हापर दिखा देता हूँ जासकर जासकर वाला है तो जासकर स्रीड़ी में ऐसे सिमला को तिबबत से मिलाता है आपका तिबबत का संपर कराता है कि इस और क्या है तिब भारत में इसी के पास से प्रिवेश करती है यानि कि हिमाचल प्रदेश में तत्र जन अधी इसी दर्रे के पास से याग है उत्तर से प्रिवेश करती है ठीक है के लिए रुखा चलिए रोतांग धर्रा के बारे में बात करते हैं रोतांग धर्रा यह है माचल की लाहो तेव में इस पीती घाटियों के पीछ संपर्क स्थापित करता है ठीक है कहा पर है रोतांग धर्रा यहां पर आपको दिखा देता हूं रोतांग धर्रा रोतांग इस वाले में देखते हैं रो यहां पर दिख जाएगा आपको लाहोत और स्पीति इसके कोसिस कर रहा हूं है मंडी तो आपको दिख रहा है यहां पर शिमला उसके बाद लाहोत और स्पीति एक जिल्ले के दो नाम है यह लाहोत और स्पीति एक साथ यह पूरा जिला है लाहोत और स्पीति घाटियों के बी बीस मीटर है यह मनारी और ले को आपस में जोड़ता है मैं आपको दिखा देता हूं मनाली और ले यहां पर आपको देख जाएगा कुलू कांगडी मनाली कुलू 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 मनाली और यहां पर यह मनाली यहां पर बोल सकते हैं मनाली यहां पर कुलू को भी जोड़ता है मनाली को भी उड़ता है तो लेहे जो है आपका लद्दाग का जो एक चिला है लद्दाग में दो प्रमुक चिले हैं कार गिरोज ले उसके बाद यह जो है चेतर जो है प्यों के वाला इस्सा पड़े जाता है चलिए नेक्ट बात करते हैं चलिए सिक्किम के दर्रे में हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा सिक्किम के दर्रे में आपका नाथुला के बारे में बात करते हैं नाथुला थोड़ा सा इंपोर्टेंट है कहां पर पहले तो यह देखते हैं यह सिक्किम का भाग है सिक्किम ही काफी है कहां पर है सिक्किम में ठ करते से संपन हुआ करते में आप पर देखा दो आपको पहले तो चीन में यह सिक्किम आ जाता है लब चीन की सीमा पर यह सिक्किम आ जाता है यहां पर भी आप सिक्किम देख सकते हैं यह सिक्किम गंगुटो किसकी राजधानी है यहां पर सिक्किम नातुला ठीक है यह भारत चीन भारत और चीन के पीछ जब वुज़ दूज़ था उनिस सो बान्सट के उज़दी की बाद बंद कर दिया गया था लेकिन दो जाट चैमें ये खोल दिया जाता है ये दर्णा सिक्किम राज में डौगे क्या डौगे क्या सीडियों में लगबक चार जार तीन सो दस मीट की उसाए पर दिश्टेत है ये दर्णा सिक्किम की चुम्भी घाटी से जोड़ती है फिर से बताने ये दर्णा सिक्किम को चुम्भी घाटी से जोड़ती है चुम्भी या चुम्भी यहां पर देखने को मिल जाएगा यहां पर यह है जेमूं गिलेसियर के पास यहां पर कंचन जंगा देखने को मिल जाएगा चुम्भी घाटी से जोड़ती है ठीक है उसके बाद भारत चीन की सीमा पर होने काड़ यह है इसका सामरिक महत बहुत अधिक हो जाता है सामरिक मतलब होता है युद्धी की दिरश्टी से महत जो होता है कि बहुत अधिक हो जाता है 1962 के बात जो भारत चीन उन्यतिक के बाद इसे बंद कर दिया गया था अबर 200 varios में इससे ब्यापारिक कारियों के लिए फिर से खोल दिया गया था बारत और चीन ब्यापार का लगवग 80% ब्यापार इसी दर्रे से किया जाता है ठीक है? चलिए आगे बात करते हैं सिक्किम के दर्रे देख लेते हैं जेलेपला यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा जेलेपला सिक्किम में दो ही प्रमुक दर रहे हैं नाथूला और जेलेपला यह सिक्किम भूटान सीमा पर इस्ते था और चुम्भी घाटी से सिक्किम का तिबबत के लिहासा से संपर कराता है नाथूला आपका किस संप 70 मीटर है इसका निर्मार जो है तीस्ता नति के द्वारा किया गया है कितनी जानकारी काफिर है जोम करके दिखा भी देता हूँ यह ना थुला और जेलेपला ना थुला और जेलेपला भूटा ने सो रहे था तो इस सूर पड़ेगा चलिए इस बात करते हैं चलिए आना चल प्रदिस के थोड़ी सद्र्रे देख लेते हैं पहला जो दर्राया बॉम् डिला या प्मॉला या चैनु कि भूता है छीडा यहां पर मैं आप को जोंब करके देता हूं अब टाने और थोड़ा सा टिबत भीग बोल देंगे या रॉनाता फर्देश वाला की चलता चलाता है तरह से रॉनाता फर्देश के तवांक और प्रेपद को जोड़ने बाला ये औ FR a далее तवांक आपका तिबत में एक बहुत मच है बहुत पिरसिद हैं तवांग में एक फिर या भूटान के पूर्व में तता भारत व चीन सीमा सिमा के थोड़े से दछट में indra माले में इस सिर्टे वी पिर से बता दूँ मैंने क्या बता यहां पर है यह आप भूटान वाला डीत भूटान के पूर्व में बोमडिल आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा और भारत चीन के या भारत वा तिवदत की सीमा के थोड़े से दक्षर में आने की ये है आपको मैं दिखा दूँ इस तरह से बोलेंगे तो उत्तर दक्षर पूर्व पश्चिम तो मैंने क्या बता है थोड़ा सा पूर में और यह बूटान तो बूटान के पूर में थोड़ा था और यह चीन तो चीन भारत चीन सीमा के थोड़े से दक्सर में तो यहां पर पढ़ेगा आपका बॉम्म डिलाव के नि JEN क्त दे लिए यह दर्रह भारत है दिधबद में इसी दर्रे के पास प्रशित है है अबश्ड करती अ आइए देख लेते हैं यांग याभ याभ दर्रा यहां इस ऑना चरफ प्रदेस के पूरी भाग में यह देखने को मिल जाएगा यांग याभ दर्रा फूरी हान देखने को पर यहां पर यहां पर यांग याभ दर्रा ढक Conf identify तो इन्या को सेङ की दिफू अनार प्रिदेस ब व तो ब्यामार के मांडले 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 त्याल के हैं, आंजाल के पूरू भाग में इस्टे आए, यह मैमार को मांडेले से जोड़ता है, काँंसा आप का देहांग दर्रा, यहां पर आपको देखने को मिलती है, यह देहांग दर्रा, ठिक, यहांगे आप भी बिरमापत्र के पास में हो और दिखार्णा भी प्रमुत्पत नतिये के पास में यह कुछ पर तर्दे हो गए परनाचल पर देश के ठीक है चले नेक्स बाद करते हैं मडीपूर के दर्दे में देख लेथा है तुजू दर्णा मड़पूर के दर्दे में तुजू दर्णा इंफाल को म्यमार से जोड़ता है क्या क्यालाथा थुजु दर्रा क्यालाथा यह है यह पर आपका इस तरह इसके और मड़ुपूर है तुजु दर्रा कोण से चेत्र में है आपका मणिपूर में ने सबसे पहले देखते हैं पश्चिमी घाट के प्रमुक दर्रों में उत्तर से दख्षड देखेंगे उत्तर से दख्षड नीचे की वह चलते चलेंगे सबसे पहला जो है थाल घाट दर्रा मुंबई विन्नागपुर कोलकाता रेलमार्ग तथा सड़कमार की इसी से कोई दरते यहां पर राजानिया पश्चिमंगाल की तो मुंबई पूने यानि कि हमें सीधा सा मिंटलरी है क्या में गूए है अच Еще अचा आये समझते हैं पश्चमीहाट के प्रमॉउवततर से द रचव कि लिए रहा यांऔर शार पये जाते हैं आपके पश्चमी गवाली छेत्रम में सबसें पहरा जो है थाल घणवार्ग नाप पुर कोलकाता रेलमार अकर आप ते प्श लेंगा यह आप का मुंबई मुंबई से यहां पर आपको चलते चले आएंगे पूरे पूरे तो नहीं जाएंगे नागपूर किदर गया नागपूर यहां से मैं आपको खीच के दिखा जेता हूं यहां से गए नागपूर से सीधा आपक कलकत्ता वाला रहा है तो मुंबई से नागपूर न रिफाध जाता है मूूम्बाई से पूने पूने इथा आएए क्या पिन्स तरह से छेन नई तरह से को ठीकर करें को चरिब भूरन्घार दर्डा के बारे में बात कर लेते हैं मुंबाइब पूने पूने से बेल शेडनेफ दर शेन नाई से केंग नहीं प्रेट मार्क जो जाए तो यहां पर को मिल जाएगा यह है आपका मुंबई मुंबई कौने पुम 220 यह lie आपका यहां पर सभी है को तो इस तरह से यहां पर यहां पर यहां पर यह को भील ज鉄 सणके मार्क यह थी से कुछता है है next बात करते हैं पालगारड दनरा में जून करके भी दिखा देता हूं मंबई से पूने पूने से बेल गाउं बेल गाउं से आप का यह चेन नहीं मार के इसी से चाहता है कि लियर हुआ है नेट देखते हैं इसी में पालगाड दर्रा पालगाड दर्रा काली तिर्चूर को यंबर्टूर कोची के रेल मार वा गुए सड़कमार इसी दे वो जाते हैं तो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूं इहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कालिकट मे कोजी कोड की नाम से जाना चाता है यहां पर है आपका पालगाड दर्रा ठीक है यहां पर भी दिखा दूए है पालगाड दर्रा ठालगाड भोरगाड पालगाड ठीक है यहां पर है आपका कौन कौन से बताएं मैंने यह आपका कोजी कोड कोजी कोड से थिरसूर थिरसूर स इस तरह से कोंसा किस से जाना पड़ेगा तो यह आपका इस तरह से बोल सकते हैं चैन नहीं से तो इसंहें पाल ड्र रहा गाट से जोड़ता है ऐसे न कोटा तरा यहां पर आपको देखने को मिल जागे कि मत्रुंद को पूट भूट कहा मज़ीद्ध्यन स इसверж तरह तरह से मद्री खुरता है है पर मज़ हूँ पर आपको देखने को मिल जाए आपको यह थे पाल से देख लेते हैं इसकी समुझ समुंचाइए कि अगल बाद आया सब 34 0 कोजि कोड के रल में फ् weeks day कोजि कोड कोड को आपको this my को मिल जाएगा कोजी कोड काली कट के नाम से भी इसको जाना जाता है यह है कोईवजी कोड को कोईवटूर से जोड़ता है ठीक है के लिए रुआ शरी अन्ना मला भी नीलगिरी की पाड़ियों के पीछ में यहां पर है अन्ना मला यह नीलगिरी की पाड़ियों सैन कोटा पा वाला पास क्या क्या लाता है आपका सेनकोटा बस महाराष्ट का देख लेते हैं महाराष्ट का थालगाट दर्रा देख लेते हैं थालगाट दर्रा मुंबई वे नासिक को जोड़ता है या पर आपको देखने को मिल जाएगा मुंबई और नासिक को जोड़ता है नासिक कहां पर है आपका नासिक नासिक यहांइए था फी मैं नहीं यह इस तरह से मूंबई को नासिक से जोचता है इस तरह इस तरह से ठेख है एंच इस दालियो चैन नहीं इस तरह मुंबई से नासिखने what चलता चला जाता है और ये इस तरह च्यूयद नहीं में ता ये ऊपर बाद हौ लडग तरीके से बस्ट को अलग तरीके से मिल जागा यहाना सिंपल है आपको थोड़ा सा मिना है प्रि önगे करद कर दिया है तो नदियों दवारा लाए गई माल आपसाडी के दौरा अफसादों के कार्ड मेज़मुदनों काुव किस तरे हूस को ये या एक अपनी लुद गाटी को क्या करती रहती हैं ये हिहरा पर क्या करती है भार मेज़ तो इसको की करती हिं और कभी कभी मुहाने पर भी पिछा लेती हैं तो इससे क्या होता है एक निर्माड होता है कि इसका मैदानों का का निम्मार होता है आए समझते हैं तो नदियों तारा लाए गए माल यानी के अफसादों के गाड़ मैदानों का निम्मार होता है भारत के मैदानों को हम तीन भागों में पांट सकते हैं कैसे तीन भागों मैदान सकते हैं एक तो उत्तर भारत का मैदान हो जाता है दूसरा बागों में और उत्तर भारत के मैंदान को हम ती इस एक करके समझते हैं सबते पहले बात करते हैं तट वरती मैदानों के बारे में चछली है कि यहां पर यह करता है महायारा सी प्रम पर हको तरह यह किस रहे हैं जजरत chamber को रहा है चलिए तो इस तरह से फ्यला हुआ है उडिसा के बाद यहां पर देखेंगे तो आपको गंगा ब्रह्मपत अनधी का डेल्टा मिल जाएगा तो गंगा ब्रह्मपत डेल्टा से लगब लगब के टोटल कितनी लंबा ही है शे जार सो किलोमेटर है तो भायरत की तर्टरेका च् कच्छ के रणसे पूर्मे गंगा ब्रहमपूर डेल तक फैली हुई है प्रादीभी पठार की पूर्वी सीमा तथा भारती तर्ट रेका के बीच के मैदानी भाग को हम क्या कहते हैं क्लियर करूंगा क्या इसका मतलब है इसको हम दो भागों में बाट कर देख सकते हैं पश्मी घाट तथा पश्मी तट रेखा के बीच के बाग को क्या कहते हैं पश्मी तटी मेदान कहते हैं वहीं पूर्वी घाट और पूर्वी तट रेखा के बीच के बाग को हम क्या कहते हैं पूर्वी तटी मेदान कहते हैं मैंने क्य बीच वाले भाग को हम क्या कहते हैं पच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च करते हैं इसी को ही सबसे पहले सब्सक्राइब तर्फ के तरफ है किसी और है जितनी नदियां आती है पर क्या कर आती है अपना जल लेकर आती है और अरब पश्चुमी घाट पश्च्य मीं घाट के पश्च्य में कच्छकी खाडी से लेकर कुमारी कुमारी adalah जब लगबग चोदे सो किलो मीटर की लंबाई में फैला हुआ है पश्चिमी घाट का यह जो छेत्र है हमने कच्छ का रड़ से यहां से शुरू होता है कच्छ की घाड़ी से यहां से शुरू होता है चलता चलता चला जाता चलता चला जाता है और कुमारी अंतरी प्यानी जिसको लग्वग कितने को मिल जाती है अगर अशी किलो मीटर तक देखने को मिल जाती है इसे पता तो या फिर इसको एस्चुरी भी कहते है ठीक है चलिए आईए देखते हैं आगे चलिए आकार में पूर्वी तथा उत्तर भारत के मैदान से जो पर्चमी तठी मैदान है यह थोड़ा सा छोटा है क्योंकि आपको पता है आप ज्वार नद्मोग कर निमार होता तो ज्यादा माल मैदान है ठीक है चलिए तो आकार में पूर्वी तथा उत्तर भारत के मैदान से यह चोटा है यहां पर यह जो तटी मैदान है यह तीन वागों में वैसे देखा जा सकता है सबसे पहला आ जाता है काटियावर तटी मैदान कॉंकर तटी मैदान मालावर तटी मैदान तो य इसकी चोड़ाई कम होने के काड़ यहां पर ढाल जो बहुता दिक है जिस काड़ से यहां पर नदियां जो इस तीब ढाल से चलती है और जहरने बनाती है नदियों में गती होने के काड़ नदियां डेल्टा नहीं बनाती बल्कि क्या करती है जौर नदमुका निर्मार करती ह है. मचली पालन के लिए यहां पर आधर्स दसाइं देखने को मिल जानी बीवाइब कि यहांसे जो आपका सुरह होता है माहराश्ट मतलब यहां से सुरू होँता है आपका. इस तरह से यह इस तरह से यहां पर देखने को मिल जा counting जाएगा गुजराथ गुजराथ से नीचे चलते के लिए महाराष्ट महाराष्ट फिर आ जाता है गोवा तो महाराष्ट का महाराष्ट से लेकर महाराष्ट से यहा का है गुजराथ महाराष्ट और गोवा वाला तट जो कहलाता है यहाँ पर सम्मिले जूरूर से इसको हम क्या कहते है कौंकर तट कहते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिल जागा, यह कौंकर तट है, तो कौंकर तट के जो किनारे वाला जो छेतर है, उसको हम कहते हैं, कौंकर तटी मैदान, उसके बाद करनाटक से लेकर केरल वाला जो छेतर है, करनाटक का जो मंगल वाला जो छेतर है, इसको को हम कहते हैं माला वार तट यहां से लेकर यहां सा जो कच्छ वाला छेत्र है यहां से इसको हम कहते हैं काठिया वार वाला छेत्र तो काठिया वार तटी मैदान तो इस चेत्र पच्छमी तटी मैदान को हम तीन भागों में देख सकते हैं यहां पर काठिया वार तटी मैदा लेकिन पश्चमी तर्टी मैदान का नहीं माना जाएगा वैसे मानना जाता है नहीं कहीं नहीं को दिखेगा तो कोई मेरे वपर केस नहीं करेगा फिर भी मैं यहां पर मांनने के चलता हूं काटियावार तटी मैदान कौंकर तटी मैदान और मनऑलाबार। कर्ना बद दो तट गुजरात महाराष्ट गोवा और करनाटक का मंगलोर तक का गोवा के बाद का करनाटक का जो मंगलोर मंगलोर से नीचे चलते जले आएंगे कन्या कुमारी तक तो बहाँ तक आपको देखने को मिल लाएगा क्लियर हुआ अद्येकट बात करते है पसी तक मेंदानव की बार मीं राद करते हैं यह तर्ट जो है काफी कटा चटा इसलिए यहां पर अन्यक लेगून जील मिलती है जिन्हें कैयाल कहते हैं जैसी कि अष्ट मुड़ी तथा बेम्बानात चील यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा अ यहां पर इस काड़ कई सारी लेगून जील मितनी है जिनको कयाल कहा जाता है इन्हें कुछ प्रमक जील है जिनको हम कहते है अश्टमोटी तता बेमबानाज जील आए नेक्ट बात करते हैं पूरवी तटी मैदान के बारे में बात कर लेते हैं और यह है पूर्वी घाठ और है पूर्वी तट्ट इनके बीच की बाग को क्या कहते हैं पूरवी तट्टी मैदान आज देखते हैं इसका विस्तार औरीसा अंध्रदे सदत तमिलनाडू के तटके सारे हैं इसको हम दो भागों में देख सकते हैं पहला है उत्तिरी सरकारता तो यहां से आपको देखने को मिले है औरीसा औरीसा आपका आंध्रदे सोरी है इस तरह से कुछ बाग ठीक दूसरा जो कोरुमंदल दूसरा यहां पर देखने को मिले हैं पूरा तमिलनाडू वाला जो छेत्र है इसको कहते हैं यहां पर जूम करके दिखाओं तो यहां पर एक नदी जाती है वो है आपका महा नदी फिर गोद गूत्री सरकार तक कहते हैं समझे यहां की एक प्रमग घील है जिसको हम कहते है चिलका जील नहां पर आपको देखने को मिल जादगी चिलका जील एकपर यहाँ पर काविरी नदि के डेल टा के बीच में ये फैला हुआ है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं आपर वैसे और देखाना देखना चाहें तो और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर पूर्वी यह उत्तरी सरकारय हो चेतरय वह खेलाता है आपका उत्तरी सरकार मैदान और यह को रूमन लग तक्टिय मैदान यहां पर जो इतना छेत्र है यह उत्कल तक्टिय मैदान जो उडिसा वाला छेत्र है आंद्र प्रद्रिस वाला जो खेलाता है आंद्र तक्टिय मैदान ठीक है क्योंकि उत्तरी सरकार तको हम द में ये क्या है उत्तर भारत के मैदान से चूटा है, लेकिन व्हिव्ह श्मी तटी ये मैदान thermometer से क्या है ये पड़़ा है गुदावरी किष्णा कावेरी नदी के पास मैदानों की चौडाई जो इसकी उसक चोड़ाई जो है सो से एक सो तीस किलो मीटर है कितनी है सो से एक सो तीस किलो मीटर है पस्चिम की पस्चिम बंगाल की हुगली नदी से लेकर तमिल नाडू तक यह फैला हुआ है यहां से पस्चिमी बंगाल की जो हुगली नदी है यहां से चलते चले आएंगे च तमिलनादू तक ये नीचे फैला हुआ है ठीक है उडिसा से आंद्र प्रदेस के तरफ का क्या कहला था उडिसा से लेकर यानि की मैंने बताया था उडिसा से लेकर आंद्र प्रदेस तक की का जो छेतर है यहां तक इतना यह क्या कहला था उतकल तटी अमयदान कहलाता है प्रजेस से यहां सुरू होता है इसके बाद तमिल्नाडू का पूरा तटक्या कहलाता है कोरो मननत तटक्या कहलाता है बारत की कई प्रमुक नदियों की डिल्टा इसी मैदान में बनते हैं इन नदियों के है यहां पर महाने इतना काफी है नेज सेखते हैँ जाली सत्य बात बात करते हैं उत्तर भारत के मैदान के बारे में नॉर्दन प्लेन के बारे में बात कर लेते हैं उत्तर भारत का मैदान उत्तर भारत का बिसाल मैदान को थोड़ा तर अच्छे समझते हैं आपर भारत के सभी मैदानों में सबसे बिसाल है इसकी और सच चोड़ाई की अगर बात की जाए तो और सच मीटर से लेकर तीन सो बीस किलो मीटर तक है इस मैदान की समुद्र तल से उंचाही कम होने के काड़ यहां पर नदियों की कत्रीक काफी धीमी हो जाती है अपने साथ लाए हुए अफसाथ को यहां पर जमा कर देते हूं जो कि इस मैदान की फिसालता का फिर वो कारें फिर से बता जो मैंने क्या बताया समुद्र तल से उंचाई कम होने के कार यहां की नदिया क्या करती है जब उपर से बहकर आती है मालीजे गंगा नदिया आती है या फिर कोई और नदिया आती है तो यहां पर क्या होता है समुद्र तल से इनकी उचाए कम होने का यहां की नदियां क्या होती है बहुत कम यह क्या है बहुत धीमी गती से चलती है जिसके लिए जो माल लेकर आती है गादा वगयरा लेकर आती है जो भी आता है वो क्या करती है अपनी नदी घाटियों में क्या कर लेती है डाल लेती है इस से क्या होती इसका मैदान की बिसालता गई है प्रमुकारड़े इसे कॉंप चार भागों में यहां पर बाट कर देख सकते हैं पहला आ भावर, तराई, बांगर और खादर, चारीकार से यहां पर देखेंगे भावर, खादर, तराई और खादर, चलिए देखते हैं, एके करके समझते हैं यह मैदान उत्तर में हमाले ताथ दक्षड में प्राइधी पतार के बीच में साथ लाग बर किलूमीटर की छेत्र फ्याला हुए यहाँ से शुरू होता है आपके इस तरह से यह यह इस तरह से यह इस तरह से शाथ लाख बर किलूमीटर चेत्र मेंBeंसाइख बारत का विसाल मेरान उत्तर के पर्वतों और दच्छड के प्राझ-दीपी उच्छ भूमी के बीच में यानि कि या जो प्राझ-दीपी प्ठा रहे है इसके और उत्तर मेहमाले के बीचों बीच में है समझे रहा ना इस मैदान का निर्मार सिंदू गंगा बिर्मपुत्र नदिया तता उसकी साइक नदियों के द्वारा लाए गए जड़ोर निच्छे पे आव साथ या फिर माल के द्वारा हुआ है जैसे बता दूँ इस उत्तर भारत के मैदान का या फिर कहें विसाल मैदान क निर्मार हुआ है काइसे हुआ है सिन्दु नदी गंगा नदी और विम्मपुत्र नदी के द्वारा लाए गए चलोल निछ्छेव के कारड़ हुआ है समझे आए समझ पार ना गंगा तथा सिन्दु नदी के महाने तक इसकी लंबाई जो है तरह से यह माना जाएगा क्योंकि पाकिस्तान वाला हम नहीं जोड़ेंगे भारत में इस तरह से इसकी लंबाई जो है वो कितनी है इस तरह से 2400 किलो मीटर है कितनी है 2400 किलो मीटर है कि अगर बात कितनी रह जाती है minimum जो रह जाती है नब्य से सो किलूमीटर तक ही रह जाती है कितनी रह जाती है नब्य से सो किलूमीटर तक ही रह जाती है समझे गए और से चोड़ाई किसनी है एक सो पेटास से लेकर पांचो किलूमीटर तक भारत में कितना इसके लंबाई है चोविस्तो क किल्यومेटर टोटल कितना है बतिस्टो किल्यومेटर कहां से शुरू होता है यहां से सिंधुनेदी के महाने से लेकर गंगा नदी के महाने तक पूरा फैला हुआ है ठीक है चलिए जिस आगे बात करते हैं उत्तर भारत का म्यदान में ही तो मैंने बतायए था उत्तर हों चार भागों में बंद्क कर धिए पर पढ़ने वाले हैं जो अवसाद जो है अवसाद है कहा पर जो जलोड निच्छे पर जो पहाड जैसे क्या है कि नदियां होती है नदियां जब होती है उपर से जब नीचे की और आती है तो क्या करती है उपर से पहाड़ी इलाके जाती है पहाड जो में क्या होता है कंकड पत्थर दीजे नदी है ये इस तरह से नदी ऊपर ढ़ाल से बैठी हो या रही तो यहां किया ढाल भॉकत दीजा तो बड़े-से-बड़े-माल जो होगा वो भी क्या करेंगी बो ला सकती है लेकिन जब धीमे से वो नीचे आई नहीं है और जहां उनका ढाल मंद हो जाएगा यानि कि हलका हो जाएगा, हलका जब ढाल होगा तो यहां पर क्या होगा? ओ उल्सक्ष्राशाईर ठीट जाक्तюсь होगा इससे बनाफम मारे भी नीचे लेकिन जब ढाल चाहल खत्म हो जाएगा तो क्या होगा उससे रागे नहीं बाड़ए माइना पढ़ना इसी तरह से यहां का समझना पढ़ा है जब रहा पाद के सारे सिंदू से तिस्ता नदी के बीच में यह इस तरह से सिंदू के नदी कौन सी है यह आपका सिंदू नदी इस तरह से यह सिंदू नदी जाती है यह तिस्ता नदी सिंद और तिस्ता नदी के बीच वाले भाग में यह मौजूद है कहां पर है यह इस तरह से सबसे पैर, गिरी मतलब परवत और पाद मतलब पैर, तो गिरी पाद के चड़ों में, यानि कि गिरी के चड़ों में, सीधा तो मतलब है कि ऊपर पहाड है, ये मालीजी पहाड है, मालीजी ये ऊपर पहाड है, पहाड के नीचे चलते चले आज़ेंगे, तो यहाँ पे, ये क्या है गिरीपाद, यह छेतर जो है गिरीपाद कहलाएगा, समझ पारा है, चलिए, तो यह है सिवालिक तलटी यानि की गिरीपाद के सारे सिंधु नदी से तिस्ता नदी तक इस्तित है, इसकी लंबाई, यह है, इसकी चोड़ाई की अगर बात की जाए, आठ से छबिस किलूमीटर की चोड़ी पट्टी में है, गिरीपाद पार इस्तित होने के एकाड़, इस शेतर में नदीयां जो होती है, बड़ी मात्रा में भारी, कंकर, पत्थर, पजरी, बालू, लाकर जमा कर लेती है, जिसके सारे क्या होती है, यह होता है, किरसी के लिए उपजाओ नहीं होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि क्या होता है, कि इस तरह से माली जीए, यह जो है, माली जीए पहाड़, पहाड़ से क्या है, यह इस तरह से, माली जीए यह पहाड़ का यह जो छेतर है, गिरीपाद है, नदियां उपर से बैती हुई आ रहे हैं, तो पहाड़ को काट का ले में आने कि नीचे तलटी में क्या करती है वो उस माल को लाकर क्या कर लेती है जमा कर लेती है जब जमा कर लेती है तो माल लिजी इस तरह जमा कर लेती है बहुत सारे पत्थरों को वहाँ सारे तो उसमें क्या होता बह रही थी इसलिए पत्थर पगे ना काट ले आ रही थी पत्थर है बजरी है बालू है कंकड है इस तरह से समझे ना यह जो कंकड बालू पत्थर होने के काड क्या है यह शेत्र में ग्रसी करने की इस्तिति नहीं बनती है क्योंकि बालू में कंकड में पत्थर में आप है भावर यह है आपका भावर ठीक है भावर बावर के नीचे आपको देखने को मिल जाएगी दल्दली पट्टी देखने को मिल जाएगी तो मैंने क्या बता है भावर के दच्छड में दल्दली पट्टी है भावर के दच्छड का मैदान जिसमें भावर की नदियां फिर से सतय पर आ जाती है यही तराई प्रदेश कहला था इसकी चोड़ाई जो है बीस से तीस किलो मीटर है या जाजता दल्दली भाग के रूप में फैला हुआ है यहाँ यहाँ ज्यादा नमी होने काड़ घने बन तता तरह तरह के प्राड़ी जैसे कीट पतंगे संप कीड इस तरह के पाए जाते है इसकी रचना जो है बाहरी कंकर पत्तर रेत तादा चिकनी मिटी से हुई है बैसे अकरसी होगी नहीं है लेकिन इसे करसी के लिए साफ किया जाता है मैं फिर से बतातू मैंने क्या बताया था मान लीजिए यह आपका परवत प अगरिपाद पर पहुंची हो अगरिपाद पहुंचने के बाद नदी ने क्या किया यहां पर अपने जो भी पत्तर कंकर लेकर आई वो यहां पर इसने डाल लिया जमा कर लिया चमता अब इसमें नदी में इतनी नहीं दे कि इस पत्तर को आगे बहा कर ले जाया जा सके तो नदियां जो होती है वो पारगम में यहां नदियां van आता है तो नदियां जो होती है उसमें प्रिवेस कर जाती है उपरी इस existen नहीं दिख रही होती है लोग नदियां पर पर चोट चोटी तो यहां पर क्या करती है वो ले कर आ जाती है कंकड़ पत्थर वालू तो यहां पर क्या हो जाता है दल्दली छेत्र हो जाता है यहां से बावर प्रदेश में नदिया जो होती है पारगम चटानों के असर प्रवेश कर जाती है यानि कि भूमिदत हो जाती ह वहीं तराई पिरदेश में नदिया फिर से सतय पर आ जाती है और यहां पर यह दलदली छेत्र हो जाता है इस छेत्र को क्या कहते हैं क्या कहते हैं इस छेत्र को हम क्या कहते हैं इस छेत्र को हम तराई कहते हैं तो फिर से दिखाते हैं मैंने क्या पता है हमाले वाला छेत्र य या तो यहाँ पर क्या है दल्दली छेत्र का निरमान हो जाता है? ठीक है? तो बाबर के बाद तराई ठीक है? हुलिए कितनी इसकी चोड़ाई है? इसकी चोड़ जो है 20-30 km है. करसी के लिए योग है? नहीं करसी के मेदान में ही भांगर देखते हैं, यह वैच छित होता है, जहां पर नदियों की बाढ़ का पानी नहीं पहुंचता है, यह पुरानी जरूर का बना हुआ होता है, इसमें काईल्सियम, कार्मोनेट या कंकर की गिरंधियों की मात्रा बहुत अधिक होती है, पंजाब में इनको क्या कहा जाता धाया का जाता पंजब ताहारे लाणा किस को बागों में लवंड युक सपेत परत बाली बैंगर को रह तरréal कहते प्रदस में कहीं वालू के ढियर पाए जाते हैं जिनहें हूर कहते है था है ये क्लियर करते हैं माल लिए यह है आपकी एक नदी नदी इस तरह से होती है नदी की जो घाटी होती है इस तरह से होती है पहले इस तरह से इस तरह से इस तरह से ठीक है पानी जो होता है अपनी नदी घाटी में बहता है इस तरह से इस तरह से जब बार का पानी होता है तो पानी पानी यह नॉर्मल रहता है यह कितना पानी नॉर्मल रहता है इस तरह से इस तरह से यहां पर इस तरह से नॉर्मल पानी इतना रहता है लेकिन जब बाड़ बगेरा आ जाती है बाड़ बगेरा तो क्या करता है बाड़ बगेरा जब आ है एक मिनिट इसका तोड़ा कलर कर दूं तोड़ा तालग लग अलग का नतिला वे है ये लाठ लगेगा कि one about आज़ा ता यह यह पानी होता रहो पर्सक्राइब है कि उपात जाता है इस तरह से किसूत तरह है इस तरह से एक प्रतक उपर तक इस तरह से नदी की गाटी में से पानी जो है आसफास के चेत्रों बेहने लगता है इससे क्या होता है इससे क्या होता है मैंने क्या बता है पुरानी जलूर काफ होती है इसमें क्या करती है जो नदिया होती है वो आसफास के चेत्र में क्या करती है मिट्टी को बिच क्याती क्या है मैंने बताए ता कि आस्था की चैत्र में कि पुराना अधे ुप्रना पुराना जणशन मतलब यानि कि इसथा ही इतना हो गया लेकिन जो इन चेत्रों में जब होता है जब बहुत ज़्यादा आती है काफी पानी जो है उपर हो जाता है समझ पाना तो चलिए फिर से बता दूँ बांगर को पंजाब में क्या कहा जाता है धाया कहा जाता है पंजाब रहना कि सुस्क वागों में लबड युक सपेद परत वाली बांगर और को रे या कलर कहते हैं उत्तर पर दें कहीं बालू की डेर पाय जाते हैं जिने बूढ का जाता तो फिर से बता दूँ यह है आपका सिवालिक सिवालिक के गिरिपाद वाले चेतर में यह बहावर उसके बाद तराई उसके बाद खादर ठीक है और बंगर चलिए इसको किलिए करते हैं समझते हैं दूसरा जो है खादर आ जाता है खादर यह निचला छेत्र होता है जहां नदियों की बाढ़ का पानी हर साल पहुंच जाता है नदियों की बाढ़ का पानी नई मिट्टी लाकर इन छेत्रों में बिचा दिता है हर वर्स नई मिट्ट की जमां होने काड़े है किरसी के लिए बड़ा उपचाय होता है खादर प्रदेस बालू का कंकर से युगत होता है इसलिए भूमिगत चल अच्छा भूमिगत जल का ये अच्छा संग्राक होता इसको आई ये क्लियर करता हूं मा लीजिए ये आपका मैंने बताया था कि ये इतने में इतने में इतने में जब बाल आई जब बाल आई तो बाल क्या हर साल पानी जो है बरसा होती है तो बाल इक तो नदी क्या करती है इतना उपर हो जाता है इस तरह से पानी जो है जब उपर हो जाता है तो नदी क्या करती है नदी क्या करती है इस तरह से मैं आपको नदी क्या करती है ये माली जी नदी है तो आसपास के छेत्र में क्या करती है नई जलोड मिट्टी को बिचा देती है इस तरह से नई जलोड मिट्टी को बिचा देती है इसको क्या कहते है खादर कहते है इस तरह से आसपास की घाटियों में आसपास के छेत्र में नई जलोड क्या करते हैं यह बिचा देते हैं इस तरह से क्यों यह निचला चेत्र है यह निचला चेत्र है ठीक है समझना बात को इस तरह से निचला चेत्र है यह इस तरह से इसके बाद दूसरा जो उपरी चेत्र की अगर बात करें तो उपरी चेत्र की बात अगर हम कर लें तो उपरी परिषे तरह जोन और तीका इस थ्रिया जाता है न दीका इस थी तरह से पानी ये वे बहुत आ रही तरह से यह ठीक है इस तरह से अब समझेना बात को पानी जब बैता हुआ है हर साल क्या होता है जो खादर है रेड कलर का जो आपको देख रहा है मैं आपको देखा दूँ जो खादर है ये रेड कलर का है जो खादर तो ये क्या है खादर में क्या होता है हर साल नई जलोड मिट्टी का क् उपिछा लेता है यह क्या होती है किरसी के लिए बहुत अधिक उपजाह होती है क्योंकि उपरी छेतर से नई एक दब मिट्टी चकाचक ले और इसमें बालू की बजरी की मातरा थोड़ी ज्यादे होती है तो यह क्या होता है जल का बहुत अच्छा संग्राक होता है के लिए हुआ ना ऊपरी अब ऐसे मालीजिए यह है छेत्र क्या मालीजिए उपरी छेत्र में थोड़ा सा लेट पहुंचता है तो इस तरह से अब आ कहलाता है और नई जलोड मिट्टी क्या कहलाती है खादर कहलाती है खादर कहलाती है खान सलमान खान करता सुनिया ना सलमान खान हर साल नई मूवी लेकर आता है इसी तरह से आपको याद रखना होगा कि खादर जो है वो क्या करती है खान मतलब नई मूवी लाता है तो खा जया होती है क्यों कि हर साल यह नई मिट्टी लेकर आता है और घाटियों में प्रविश करा देता है तो आपको पिर से समझ में आ गया होगा जो के आसपास का जो निचली घाटी है इसमें क्या होता है हर साल नई मिट्टी यानि की खान मतलब खादर वाला छेतर जो है ये कहलाता है क्योंकि हर साल नई मिट्टी लेकर आ जाता है और इसके बाद इसके बाद जो बांगर है वो पुरानी जलोड निच्छेव का छेतर होता ह किलियर हुआ न तो फिर से बता दूए है निचला छेत्र होता है जहाँ पर नदियों की बाड़ का पानी नई मिट्टी लाकर इन छेत्रों बिचा देता है हर साल नई मिट्टी की जबाओने काड करसी के लिए बड़ा उपचाओ ये छेत्र माना जाता है ठीक है खादर प्रि कि उसके पानी निकलना रगा चले देखते हैं विसाल मैदानों का प्रादिशीक व्वैजन देख लेते हैं समझते हैं कि सतरह से विवाजन का बारे में हलका थोड़ा सा बता देते हैं हमने खादर बांगर और तराई खादर घादर तराई वह भावर दात molecule का दर्द बार पहला जो है उत्तर भारत की मैदान का फ्रादिसी व्याजन की बात करें तो राजिस्थान का मैदान, पंजाव हर्याना का मैदान, उत्तरी गंगा का मैदान, मत्य गंगा का मैदान, निचला गंगा का मैदान और ब्रहमपुत्र यासम का मैदान, क्लियर हुआ, फिर से बता द तो मैंने आपको बताया था सिंद्धु नदी के महाने से लेकर गंगा नदी के महाने तक लगबग चोंतिस बत्यस्सों किलो मीटर भाग में गंगा का मैदान या सिंद्धु गंगा का मैदान फैला हुआ है ठीक है भारत में इसकी मैंने कितनी लंबाई बताया थी भारत में की लंबाई 2400 किलो मीटर बताई थी जिसकी यह पश्चिम बाला चेत्र में हमने चोड़ाई चीओ थी 500 तक बताई थी और इस असम बाले चेत्र में हमने बताया था कि इसकी लंबाई चोड़ाई जो होती है 90 किलो मीटर तक ही रह है ठीक है चलिए सबसे पहला देखते हैं तो किलियर हुआ ना तो सबसे पहले देखे रहे हैं राजिस्तान का मैदान या सिंदू का मैदान किलियर करते हैं इसका विस्तार राजिस्तान की अराबली सीडियों से भारत पाक सीमा तक है कहां से राजिस्तान की अराबली सीडियों से भारत पाकिस्तान सीमा तक फैला हुआ है कौनसा आपका क्या पैला हुआ है आपका सिंदु मैदान इस मैदान को दो भागों में पांटा जा सकता है मरुच्तलिय तथा बांगर शेत्र, मरुज्टलिवाला यह थार वाला शेत्र हो जाएगा और यह बांगर शेत्र next बात करते हो झावारे में देखते हैं पंजाब हर्याणा का मेधान तो यह मेधान दोआप का बना हुआ, दोआप का मतलब होता है दो नदियों के बीच का इस्थान ठीक है तो दो नदियों के छेत्र को हम क्या कहते हैं दूआप कहते हैं इस मेदान में पांच दूआप हैं कौन कौन से दूआप है एक दो तीन चार और पांच ठीक है कितने दूआप हैं पांच दूआप देखने को मिल जाएंगे ब्यास त बियास और सतलर नदी के बीच के बाग को क्या कहते हैं बिस्त दौाब कहते हैं बियास तता रावी के बीच का बियास और रावी के बीच के बाग को हम क्या कहते हैं रावी के बीच को बाग को हम क्या कहते हैं बारी दौाब कहते हैं रावी तता चिनाप के बीच का बाग है मैदान दुवाब का बना हुआ है कहां पर यह जो छेतर है यह दुवाब का बना हुआ है और यह पांच दुवाबों का बना हुआ है दुवाब जो होता है दो नदियों के छेतर के बीच के बाग को हम क्या कहते हैं तो आप कहते हैं इस मैदान में पांच दुवाब में कौ इस तरह से, गंगा नदी का मैदान इस तरह से है, इसको हम तीन भागों में देखेंगे, यह मैदान हमाले से निकलने वाली गंगा तता उसकी सायक नदीयों के निच्छेव से बना हुआ है, इस मैदान की लंबाई की अगर बात की जाए तो लगबग 1400 किलो मीटर है, उत्तर प्रिदेश, बिहार और पशी मंगाल में फैला हुआ है, उत्तर प्रिदेश, बिहार और पशी मंगाल वाले चेत्र में ये फैला हुआ है, इसका देल्टाई भाग, पशी भाग तता बंगलादेश में फैला हुआ है, इस तरह से वो बिस्तो का सबसे बड़ा देल्टा है, इस तरह से वो विज्टो का सबसे बड़ा गेलता है यह तीन इसको तीन भागों में बांट कर पर सकते हैं कि इसको गंगा के मैदान को हम तीन भागों में बांट कर पर सकते हैं पहला जो है वो है उपरी गंगा का मैदान यहां पर देखने को मिल जागा उपरी गंगा का मैद ठीक है कौन सा उपरी गंगा का में इसका दो त्याई भाग जो उत्तर प्रिजिस में फैला हुए यह मैदान नी मैदान गंगा की साइक नदियों यमुना राम गंगा गुमती घागरा से बना हुआ है यहां मैं आपको जूम करके दिखा दूँ यह जो है आपका गंगा नदी इस तरह से यह गंगा नदी निकल कर जाती है इस तरह से यह इस तरह से इस तरह से यह गंगा नदी निकल कर जाती है यहां पर बहुत सारी इसकी साइक नदियां जैसे कि आपको देखने को मिल जाएगा जमुना इस राम गंगा सोन इस तरह से कुछ आपकी गंगा नदी की स उपरी गंगा के मैदान को किस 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 नहां किस कितने वाग sympath सकते हैं अवद का मैदान अवद का मैदान और रुघ tätä का रुघ का मैदान और यिमना गंगा यमना दो कि नाम से यहाँ पर एक नदी निकलती है जो कि शी यह Learn नदी में आपको को दिखा दो यह और यह, गंगा यमना, दोाब, किस का भाग है, आप का, ऊपरी, गंगा का मैदान, किलियर हुआ, फिर से बता दो, यह दो- स्वेला राम इनको हम, तीन वागों में बाटते हैं जिसमें गंगा, यमना दुआप, रुवेल खंड दुआप और अवद का मैदान, नेक्स बात करते हैं, मद्द गंगा का मैदान, मद्द गंगा का मैदान ये आपको देखने को मिल जाएगा, उत्तर प्रदेश के पूरी वागताता बिहार में फ घागरा, कोसी, और सो नदियों के द्वारा बनाया गया है, किस किस के द्वारा? यह मैदान, घागरा, गंडग, कोसी, सो नदियों के द्वारा लाए गए, निच्छेपों के द्वारा बनाया गया है, इन तीनों, इन इसको, यानि कि मद्द गंगा के मैदान को भी हम तीन भागों में बाट सकते हैं तो गंगा घागरा दूआप गागरा गंडग दूआप गंडग कोसी दूआप क्योंकि मैंने बता इस दो नेदियों के बीच के भाग क्या कहते हैं गागरा यहां पर मैंने क्या बताया गंगा यह है गागरा गंगा दूआप गागरा गंडग दू अइसमें डेल नम गंगा को साविल किया ता कौं सा जो डेल टाइचेतर इसमें डेलिटाइचेतर को सामिल किया जता है है थिंक करते हैं भरहें पुत्र का मेताम को में जो निए असमगाटि वाले चेतय को इसमें सामिल केया असम घाटि कौनसी है यह इस तरह से यह असम गाटी गाटी चेत्र को इसमें सामिल किया जाता है इसका निर्मार ब्रह्मपुत्र तता उसकी साइक नदियों के द्वारा किया गया है नदियों के बारे में आगे पड़ेंगे इसमें कई नदी दीप बनाए गए इसमें माजुली दीप दुनिया का सबसे बड़ा नदी दीप है न 2929 बर किलोमेटर नदीप हम नहीं है आप पर दिखाई देता हूँ आपको यहां पर आप को देखी जाएगा माजली दीप यहां पर देखेने को मिलेगा नदीप है यहां पर ब्रममुप्त-ठनदीव यह है माजूली दीप ठीक है चले यतनी काफ़ी है आखे बड़ते हैं का चलिए साथ उसपाथ करते हैं प्राइज दीप्ये पठार के बारे में टो correct प्लेड़ है तो तो हम बात कर लेते हैं प्राइदीप यह भारत के पठार में तो प्राइदीप का मतलब क्या हो इसको हम सोड़ा समझते हैं प्राइदीप का मतलब होता है बहुमी जो तीन तरफ से क्या हो जलसे गिरी हुई हो उसको हम क्या कह देते हैं प्राइदीप कहते हैं तो जैसे कि हमा रहा पूर्म में आपका देखने को मिल जाएका बंगली खाड़ी पंगली खाड़ी ुद्च्ड में हिंद महा साकर ख्र Town पठार में कौन कौन से हिस्से आते हैं तो प्राजदी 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 गर बात करने हैं गुजरास से पस्षी मंगाल तक तो लगवक चौदे सो किलो मेटर तक सोले लाक बर किलो मीटर चेतर में फैला हुआ है नर्मदा नदी का विरंसन इस पठार को दो असमान भागों में बाटता है नर्मदा नदी का जो भिरंसन है यह इस तरह से नर्मदा पठार को हम किस तरह से पढ़ना है तो प्राइदी पठार को हम दो भागों में बाट कर पढ़ सकते हैं पहला तो आ जाता है पहाड में दूसरा आ जाता है पर पठार में ठीक है तो थोड़ा सा जानकारी ले ले लेते हैं कि पहाड पठार में क्या अंतर होता है तो पहाड का जो सिखर होता है यानि कि उपर जो चोटी होती है पहाड जो होती है क्या होती है उपर चोटी होती है इस तरह से नुकिली यहाँ पर क्या है रहा नहीं जा सकता बहीं पठार का कोई उपरी सिखर या चोटी नहीं होती है पहाड जो होता है वह पठार जो होता है पाड़ों की आराष्ट का पतार देंदगारिन का पतार तिलेंगना का पतार करनाटक का पतार राधियों में देखे हैं तो अराबली शीलडी शटप्रार शीलडी, महानदी बेसन, पच्छमी घाठ, पूर्वी घाठ, उडी और बिन्यांचर परवत स्रीडी के बारे में आपर बात करने बाले हैं आए देखते हैं सबसे पहले बात करते हैं अरावली परवत स्रीडी के बारे में अरावली यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से यह अरावली परवत स्रीडी वाला चिछेतर है इस तरह से के पठार के उत्तर पक्षिम में इस्तर मालवा देख लिए पहले यह है आपका मालवा का पठार यह मालवा का पठार मालवा का यह उत्तर है और यह पशिम तो अराबली परवसेडियां मालवा के पठार के उत्तर पक्षिम में हैं उत्तर पक्षिम में इस्तित हैं इसकी मुक पुराना बलित परuger्वत है जो लंबे परदन के बाद एक अफिष्ष्व परवत के रूप में रहे गया तुमें फिर से बता दू मैंने क्या बता आरावली पर्वत ट्री जो है वो बहुत पुराना य्या बहूत पर만 अफ पर रहा होगा हमाले से भी उंचा ये रहा होगा समझ पा रहा है ना चलिए तो मैं फिर से बता दो अरावली पहाडियां जो है मालवा पठार के उत्तर और पस्चिम छेत्र में फैला हुआ है और अरावली पहाडियां खास कर आपके राजिस्थान वाले छेत्र में हैं ये बहु होते हुए दिल्ली तक लगवग आzkst om facts you like फैला हुआ है का ऊपर मैंने बताया यहाँ पर आपका ये कई गु지राथ का इहाँ पालन पुर से लेकर चलते चले आएंगे गुझरात के पालन पूर तक चलते चले से लेके आपका राजिस्तान और राजिस्तान से लेके गुजरात तक ये छेत्र में फैली हुई है ठीक है लेकिन इसका सबसे ज्यादा जो भाग है वो क्यों से राजिय में है सबसे अधिक अधिक जो है वो राजिस्तान में है इसका सबसे उंचा सिकर यानि कि सबसे उंची चोटी जो है गुरू सिकर है सत्रे सो बाइस मीटर है आवू पहाड़ीयों में इस्थित है राजिस्तान के सिरोही जिले में माउंट आवू के पास में ये गुरू सिकर मौझुद है अरावली परवस्षिनकला की आवसत हूचा है जो है नो सो बीस मीटर है चोड़ाई की गटती जाती है इन्हें यानि की जो अरावली परवत है इनको उदैपुर में यानि की राजिस्तान के उदैपुर के उत्तर पस्चिम भाग में जरगा पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है तोरगड के पास मारवार की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है अलवर के पास हर सनात की पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है और उत्तर में दिल्ली में इसको रिज पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है कौन से किसको आपकी अरावली परवस्रेडी है इसको राजिस्थान में कई जगे अलग-लग नामों से जाना जाता है जिसमें आपको मैंने बताय कि उदायपुर के उत्तर पश्चिम में इनको जर्गा पाडिया कहा जाता है तोडगड के पास मारगाड की पाडिया कहा जाता है अलवर के पास हर्सनात के पाडिया और उत्तर में जो यहां पर दिल्ली इस्तित है यहां पर इनको क्या कहा जाता है इनको इनको क्या कहा जाता चर्ट डिल्ली कहा जाता है दिल्ली में राश्टपती जो है रावली पहाड़यों पर ही इस्तित है यह जो रावली पहाड़यों का ही अंग थे बता दूं दिल्ली में जो राश्टपती छहाइ सेल जैसे की सीषा, तावा, चस्ता. पिशिक बता दूं, अराबली परवस एडियो में कई परिकार के खनीज मिल जाते हैं. सीषा, तावा, और चस्ता. इस पहाडी में या इस परवश सिरक्रा की अन्य महतपूर चोटीों के पाते हैं. सबसे उंची जो थी आपकी गुरू- शिरोई जिले में ये भी है 15-907 मिटर रागुनात् hockey क्योटी जूटि यो है एक 05P saja का राजिस्थान में ये ए अच्छ अच्छब गड की ये है Deutsch टेरे इसी मीचली में ही है दिनवाणा के पास 1120amer है 1442 मीटर सिरोई जिले में यह वि! एक जैन मंदिर है, ठीक है, चलिए, नेक्स्ट बात करते हैं, बिंध्यांचल परवत के बारें बात करते हैं, यहाँ पर अरावली देख जाएंगे, अरावली के बाद मालवा का पठार देखने को मिल जाएगा, और आप मालवा के पठार के थी थोड़ा सा दस्च्छड में जाएगे, दस्च्ड पूर की और अगर देखें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी, बिंध्यांचल परवस्ट्री, ठीक है, चलिए, बिंध्यांचल पहाडियां, बिंध्यांचल पहाडियां जो हैं, मालवा के दस्च्छड में, सोन नदी के उत्तर में, तता गुजरात तता राजिस्तान की सीमा के पूर में, फिर से बता दूँ इदर है गुजरात और राजिस्तान, राजिस्तान और गुजरात यह है, गुजरात का मानिजी यह है आपका गुजरात, गुजरात है, तो गुजरात के पूर बालवा कौन सा होगा यह, तो यहाँ पर परवस्त रिड़ी है ठीक है यह परवत माना नर्मदा नदी के उत्तर में नर्मदा नदी के उत्तर में नदी के समाना अंतरब पश्चिम से पूर की और फैली हुई है फिर से बता दूँ नर्मदा नदी कहां पर आपको देखने को मिल जागी जूम कर देता हूं यहां पर आ क्या बताया मैंने बताया कि यह है परवत माला जो है या नर्मदा ददी के उत्तर में नर्मदा नदी है यह इसके उत्तर में उपर वाला भागी है तो नर्मदा नदी के उत्तर में समाना अंतर पश्चिम से कौन सा यह पश्चिम से पूर की और फैली हुई है यह ठीक है यहा पूर में उत्तर यह है आपका उत्तर दस्चर पूर पशिम तो उत्तर पूर कौन सा हो जागा इस तरह से तो यह क्या है आगे चल कर यह उत्तर पूर में मुड़ जाती है जहां पर यह भांडेर थाता कैमूर सेडियों के नाम से जाना जाता है मैं फिर से बता दूं यह जो ब न्यांचल परवस्रेडी को इसकी लंबाई की अगर बात करें तो 1200 किलिमीटर इसकी लंबाई है यह परमतमाला एक जल विवाजा का कार करती है जो की गंगा नदी के किरम को दच्छड भारत की नदीयों के किरम से अलग करता फिर से बता दूँ बिंद स्रेडी के दच्छड में नर्मदा की संकीड गाती है जिसका निर्माड अदो विरंसन या डाउन फॉल्टिंग के द्वारा हुआ है कि इसका फिर से बता दूँ मैं लिए यह है आपका नर्मदा नदी यह बिन्यांचल परवस्रेडी तो मैंने बताया कि बिन्यांचल परवस्रेडी के दक्षड में नर्मदा बिरंसन पाया जाता है जिसका निर्माड आदो बिरंसन के द्वारा की होता है या हुआ है ठीक है चलिए नेक्ट वात करते हैं बिंध्याचल परवस्रेड़ी गुजरास से शुरू होकर मद्य परवस्रेड़ी गुजरास से शुरू होकर मद्य परवस्रेड़ी गुजरास से मद्य परवस्रेड़ी गुजरास से मद्य परवस्रेड़ी गुजरास से मद्य परवस्रेड़ी गुजरास से मद्य परवस्रे आपकी मद्य प्रजेस में M.P. में कैमूर की पाड़ियां जो है आपकी उत्तर प्रजेस ब्यार और मद्य प्रजेस वाले छेतर में हैं पार्सनात की पाड़ यह है जो है वो है कहां पर जार खंड में आपको देखने को मिल चाहिए ठीक है चलिए next वार करते हैं बिंद्यांचल परवस रंकला की कुल लंबाई जो है एक अजार पचास एक अजार पचास किलो मीटर है कैमूर पारियों को मिला कर मोटा मोटी ठीक है बिंद्यांचल परवस रेड़ी की ओसत उचाई की अगर बात करें तो तीन सो से छे सो मीटर है बिंद्यांचल परवस रे भावना सिखर चलिए सद पुड़ा परवस्ति रड़ी यह नरमदा तापी नदियों के गाटियों के बीच में यह आपकी नर्मदा नदी नर्मदा नदी यह आपकी तापी नर्मदा नदी नर्मदा नदी यह आपकी तापी नर्मदा नदी नर्मदा नदी यह आपकी तापी परवस निकला बोल सकते हैं स्रेड़ी ठीक है चले तो नर्मदा नदी नर्मदा और तापी नदियों की घाटियों के बीच में यह मौझूद है इस स्रेड़ी में राज पीपला की पहाड़ियां महादेव की पहाड़ियां और महादेव की पहाड़ियां ति मैं क्लियर कर दे यह नर्मदा तता ताफी नदी की घाटियों के मत देश्टित है सत्पड़ा की पाड़ियों को तीर भागों में पांटा जा सकता है राज पीपला की पाड़ियां और महादेब की पाड़ियां और महादेब की पाड़ियां ठीक है आईए देखते हैं राज पीपला की बारे म का हिस्सा है महादेब पाड़ियां कहा है यह है सबसे पहले किस तरह से देखा जाएगा महादेब और राजपीबला राजपीबला महादेब और महादेब ठीक है तो मैंने क्या बता है सब पड़ा की पाड़ियों का सबसे उच्तम बिंदु धूपगड इसी का हिस्सा है धू तापती नदी जो है महादेब कहा गया कितर गया यह तापती नदी का जो है इस तरह थे ठीक है तापती या तापी एक यी बात रहती है इसकाद मेहकाल की पहाड़ियों के अगर बात करें मेहकाल की पहाड़ियों की तो अमर कंटक जहां से नर्मदा अमस्टोन नदी दो नदिया निकलती है उसी पहाड़ी को क्या कहते हैं मेहकाल पहाड़ी कहते हैं अमर कंटक की चोटी जो है मेहकाल पहाड़ियों का सबसे उच महादेव की लिए हुआ है और कंटक से क्या निकलती है नर्मदा देना निकलती है यह किस पहाडी की चोटी है...? महार है महादेव का किस का इसस्ञा है सध।बढा-कट का नंग्यों के बीच पष्चिम् में राजपीपला की पहाडीओं से सुरू होता है होती है और पूर में महादेब और उत्तरपूर में महकाल पहाड़ियों के नाम से इन्हें जाना जाता है इसकी लंबाई की अगर बात की जा तो 900 मीटर है सपड़ा की सबसे उची चोटी जो है पंच मड़ी के पास दूपगड़ में जिसकी नुचाई जो है तेरे सो पच्यास मीटर है यह मादे पहाड़ी पर है इसकी दूसरी चोटी जो है अमरकंटा के एक हजार पैंसट मीटर है महकाल पहाड़ी पर है यहीं पर नर्मदा और सोन नदी का उद्गम इस्तान है सत्पड़ा परवस स्रीडी में सत्पड़ा परवस छेत्र में नदीयों ने कई जलपड़ाव बनाई हैं जिन में से जवल पुर के पास नर्मदा नदी पर धुआदार जलपड़ पास बहुत जादा प्रसिद है यहां पर मैंने दिखा दूँ मैंने क्या बताया नर्मदा नदी जो है इस तरह से यहां से निकलती है और अमर कंटक चोटी से आपकी नर्मदा नदी निकलती है इस तरह से यह इस तरह से निकलती है और यहां से जो है महादेव की पहाडियों से महादेव की पहाडियों से नि जिसका नाम है दूपगड़ी दूपगड़ ठिक दूसरी सबसे उची चोटी अमर कंटक अमर कंटक सी दो नतियां रिकलती कौन कौन सी सोन और नर्मदा किलियर हुआ चलिए गरजाद की पाड़ियां देख लेते हैं गरजाद पाड़ियां जिने उड़ीसा उच्वोमी भी कहा जाता है किनको गरजाद पाड़ियों को ये लगवक तीनसो ब्याली 82 किलो मीटर की लंबाई में उत्कल तट के सहारे उत्तर पूर से दक्षिर पस्चिम की दिसा में फैली उत्तर तट कौन सा है जो उत्तरी सिरकार तट है उसको उड़ीसा वाले छेतर में क्या कहते हैं उत्तरी सरकार तट का ही आदा हिस्सा जो उड़ीसा वाले छेतर उसको उत इसको कहते हैं इन पहाड़ियों में कोईले के बंडार पाए जाते हैं जिसमें तलचर कोईला चेत्र बराकर कोईला चेत्र पिर्मुक हैं इसकी सबसे उची चोटी जो है महेंद्र गरी 1490 मीटर हैं कहाँ पर महेंद्र गर्जात पहाड़ियों की सबसे उची चोटी है यह ठिक चली चली साथ यो बात करते हैं पश्चमी घाट यानि कि सहात्री परवत के बारे में यह तापी नदी के मह महाने से लेकर कन्या कुमारी केप के महरें तक पश्चमी तटके साहरे लगबग सोले सो क्लिमीटर लंबे चेत्र पहला हुआ है कहाँ तापी नदी का महाना यह आपका तापी नदी का क्योंकि तापी जो नदी है वो कहां पर गितिया खंबाती खाडी में इस तरह थे नदी के महाने से लेकर कन्या कुमारी के याक है केप के महरें तक पश्चमी तटके साहरे लगबग सोले सो क्लिमीटर लंबे चेतर में यह फैला हुआ है यह एक अबरोधी परवत यानि की ब्लॉक परवत या ब्लॉक मांटेन है इसकी और सत मुचाई की बात की जाए तो ए पश्चमी घाट पराईदीब के बास्तिसवी जल्ब ववबाजक का का कार करते है तो इसको हम थोड़ा सा its करने का तरीका बता तूम मैंने क्या बताया है यह तापी नदी के महाने से तापी नदी कहां पर है तापी नदी देखने को मिल जाएगी यह आप को चूम करके दिखाता हूँ यहां पर यह खंबात की खाड़ी खंबात की खाड़ी में यहां से निकलती है आपकी आपकी निकलती है महादे पहाड़ी से महादे पहाड़ी से एक नदी निकलती है उसको कहते हैं तापी तापी जो खंबात की खाड़ी उठना चल जाती है तापी नदी के म तक लगबग लगबग कितना 600 किलोमीटर नंबे छेतर में प्षेला हुआ है तो यह जो पस्च्चमी घाठ है इसका निर्माड कैसे हुआ था तो निर्माड होने का तरीका मैंने आपको बताया था कि एक जमाना था एक जमाना क्या था कि एक समय था जब जो अफरीका से ये निकल कर क्या है उत्तरपूर की ओर चलने लगता है तो जब इसका ये वाला इससा जो टूटा था इससा जब आहां से टूट के आया तो नदियों ने क्या कर दिया बाद में जाकर जब वहाँ पहुचा, तो बहां से नदी जाये करती ती नदी जब जाती थी तो जो अरब सागर वाला जो हिस्सा था अरब सागर में क्या हुआ है इसका इस्थल खंड तूट जाता है तूट कर उसी में गिर जाता है तो एक डाल बन जाता है ठीक है फिर से बता दूँ इसका निमाण भारत के इस्थल खंड के अरब सागर में गिरने से हुआ है इसका पूर्व जो पश्मी इत्तठ है वो क्या है वो क्या है वो इसका तीब्र है सीधा तो मतलब यह हां कि ये वाला जो छेत्र इस तरफ बाला इस तरफ बाला जो है वो क्या है बहुत तीब्र है और इस तरफ बाला क्या है मंद है ठीक है तो समझ रहा ना मात को मंद और सीड़ी नुमा है पूर्वी इस तरह मैं आपको जूम करके दिखा तो माली यह क्या है पश्चिमी घाट है ठिक पश्चिमी घाट है पश्चिमी घाट का मैंने बताया कि यह पश्चिम बाला भाग है यह पूर बाला भाग पश्चिमी घाट का पूर और यह पश्चिम तो मेरा कहना यह है कि इ पूर्वी तर्थ है ये क्या है बहुत मंद है इस तरह से आप देख पारोंगे ये एकदम खड़ा है इस तरह से यहां से क्या है अगर कुछ जा रहा है तो दीमे दीमे जाएगा और यहां पर इस पीट थोड़ी दीमे जागी यहां से क्या है गिरा तो सीधे अंदर गिरा रहे हैं चलिए नेक्ट वाप करते हैं उत्री सयाद्री की सबसे उंची चोटी जो है काल सुभाई सो ले सो च्यालिस मीटर है इसका दूसरा प्रमुक चोटी जो है महावलिस्वर चोदे सो अर्थिस मीटर है सबसे उंची चोटी कहां पर है मैं आपको दिखा दूँ यहां प सोल है 446 मीटर काल सोँ ये आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी यहाँ पर यहक अंगर यह ठिक और इसकी दूसरी सबसे उच्ची चोसे चोटी जो है महा बलेश्वात 1438 मीटर यहां पर देखने को मिल जाएगी जो कि यहां पर ही आपको मिलेगी महावलेश्वर ठीक चलिए महावलेश्वर का सबसे उच्चितम बिंदु जो है विल्सन पॉइंट है विल्सन पॉइंट है ठीक आर्थर सीट पॉइंट नीडल होल पॉइंट यानी एलिफेंट महावलेश्वर पर ही इस्तेत हैं महावलेश्वर पर ही इस्तेत हैं मैं आपको यहां पर जूम करके दिखा देता हूँ महावलेश्वर यह है इस तरह से महावलेश्वर ठीक है यह जूम करके दिखाता हूँ महावलेश्वर पहली जो है काल सुभई पर भी टिक कर देता अधितरि नहीं इस क्लें निकलती है धे क्रीक मैं आपको दिखा दूँ महावलेश्वर की पहाड़ीयां यहां यह से कॉन, कौन, कॉन निकलती है आपकी पाच नतीयां निकलती है कौन से सबक्राध्य क्रभीक जो है फिर्शन सावत्री गौन ना गायतरी कोई ना निकलती है बाबा बुधन की पहाड़ियों पर कुंद्रे मुख अठारे सो बाने मीटर चोटी है यह चोटी लॉइस के खहन के लिए पिरसे द्याँ पर एक सरकारी या यानि की सार्जेंट छित्र के उपिकरम कुंद्रे मुख आयरन और कंपनी लिम्टे है कितनी इसकी उचाई है अठारे सो बानवे मीटर है यह चोटी लॉइस के खनन के लिए बहुत प्रिसिद्ध है कौनसी पाड़िया बावा भूधन की पाड़िया चलिए पूर्वी घाट तथा पश्मी घाट के परवत नीलगिरी परवती घाट के रूप में मिलते हैं ज या फिर इसको हम उटक मंडल भी कह देते हैं उटी भी कह देते हैं यहाँ पर सबसे उची चोटी जो है दोद्धा बेटा इस छेत्र की यह दच्छड वारत की सबसे उची चोटी है दूसरे नमबर पे सबसे पहले की आगे बात करेंगे ठीक है समझ में आ गया तो नीलगि आगी देखने को मिल जाएंगी तो अना मलाई के पहाडियों में अदा अनाय मुदी चोटी 2695 मीटर यह दच्ड वारत का सबसे उंचा उंची चोटी है दूसरे नमबर पे आता है दोद्धा बेटा कौन से मैं नीलगिरी में अनाय मुदी पहाड़ी चोटी देखने को मिले यह है पालगाट दर्रे द्वारा नील गिरी से अलग होता है यहाँ पर दिख जाएगा आपको पालगाट दर्रे से यहाँ है पालगाट दर्रे से नील गिरी से यहाँ पर है आपका अना मले की पहाड़ी यह पालगाट दर्रे से नील गिरी से अलग होता है अना मले की पहाड पहाड़ियां दच्छड में काड़म में इलाची की पहाड़ियों के रूप में फैली फिर से बता दू मैंने क्या बताया अन्ना मलगी जो पहाड़ियां हैं वो उत्तर पूर्ज में पलनी की पहाड़ियों के रूप में दच्छड में काड़म में इलाची की पहाड़ियों क का नाम क्या रख दिया गया इलाइची या काड़मम की पाड़िया रख दिया गया है काड़मम पाड़ियों के दच्चड में नागर कोईल की पाड़िया है कोड़ाई कनाल पलनी की पहाड़ियों में ही इस्तित है कोड़ाई कनाल जो है पलनी की पहाड़ियों में ही इस्तित है लेकिन इनमें चार दर्दे है जो हमें इस पार से उस पार ले जाने में मदद करते हैं कौन समय न cheesy वह वह कले से ओर र क्छिमी गाट जो है वह किस तरह से एक दीवार यह फ्र इतना खड़ा हूँ है लेकिन इसको पार करने के लिए वी चार प्रकार के चार परकाने चार दर्रे हैं जिसको मैं दर्रों में पढ़ा चुका हूं केरल और महराष्ट वाले चेत्रों में ठीक है आई देखते हैं कौन कौन से कुछ चारदर्रे हैं पस्च्मी घाट के प्रमक दर्रे उत्तर से दख्ड़े यहां पर सबसे पहले आ जाता है थालगा थालगाट भूरगाट पालगाट और सेनकुटा दर्रा ठीक है मैं पढ़ा चकाऊं पीछे थालगाट दर्रा की अगर बात की जा तो मुंबई नागपुर कूलकाता रेलमार्ग या सड़कमार्ग इसी से खोज़ता है थालगाट दर्रा यह आपका मुंबई मुंबई से यह आपका मुंबई मुंबई से पूने पूने से आपका बेल गाउं और बेल गाउं से सीधे यह आपका चेन नहीं साड़कमार को रेल मार्ग इसी दो जाते हैं जूम करके दिखाता हूं मुंबई से नागपूर नागपूर से कोल का था मुंबई से पूने पूने सतारा से सिदे चिन नहीं राज से उतरना नहीं िसलिए नहीं इसलिकर दरना कि बात करें काली काट तर्चूर या थिल सूर को यमक्र तूर कोची मेर् Genk Mark इसी से लिपस आप sprout है कालिकट या कोजी कोड यहां से जाता है थिरसूर थिरसूर से सीधा कोयमबटूर जुम करके दिया देता हूं कालिक कहां गया कहां गया भी कहा कि यह आपको कोजी कोड को मैं कर देता हूं कोजी कौड को यह कोजी कोड यानि कालिगाड ठियर सूर कोचई और्य थे कुल्ची और यह पूजी अतुर जाने के लिए आपका पालगार का इस्ते डियें को को जोड़ता है हैble पर आपका यह है तिर्वंत परम और यह मत्र है तिर्वंत परम को मत्रे से जोड़ता है ठीक किलिए रुआ तो एक बाद फिर से मैं किलिए करा दूं सबसे पहरे थालगार दर्रा इस तरह से पस्ची मंगाल नागपुर और यह मुंबई एक सब्सकराइब पर जैसे पुणत पर इस तरह से यह है पूर्वी घाट के बारे बात करते है पूर्वी घाट जो वह दखकन की पठार के पूर्वी सीमा पर है पूर्वी घाट जो है दक्कन पठार की पूर्वी सीमा पर इस्तिता है दक्कन का पठार आपको इस तरह से देखने को मिल जागा यह इस तरह से दक्कन के पठार पर पूर्वी सीमा पर आपका पूर्वी घाट परवत इस तरह से आपका पस्च्मी घाट परवत था पूरा ए है एक साथ नहीं है बलकि नदियों ने इसे जगे जगे काड़ दिया चाहें यह महा नदी हो चाहें फिर यह गुदावरी हो चाहें किसना हो चाहें फिर काविरी हो इस तरह से इन नदियों ने क्या कर दिया इसे काड़ दिया तो महानदी गोदावरी के बीच की परवत सिनकला के अलावा कहीं पर भी परवती लचड यहां पर दिखाई नहीं देते हैं महानदी और गोदावरी नदी के बीच की अगर बात की जाए तो उसके अलावा कहीं पर भी क्यो इसकी और सवत है ग्यारासों मिटर है यह स्रंखला लगाता नहीं विलकि स्रंखला को लगांतियों के जगे घर काट दिया है कौन-कौन सी नहीं जैसे की आपका महानती कुदावरी किसना काविरी चलिए नेक्ट पाथ करते हैं कि इसको अलग-अलग इस तानों पर अलग नाम सेवाराय पाड़ियां पंच मलाई की पाड़ियां सिरू मलाई की पाड़ियां ठीक है किलियर हुआ सिरू मलाई पंच मलाई सेवाराय जवादी ठीक है और यह है सेसा चलम पाड़ियां किलियर हुआ चलिए नीरगरी के पास दोनों पाड़ियां यानि कि पूर्वी घाट और पूरी गाट पर का मललन होता है कारे निदी नदी के बीच में में पहाड़ी पहाड आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पर मेलगरी की पाड़ियां ठीक है करनाटक वाले चेत्र में चलिए नेक्ट देखते हैं पूरी विजाट की कुछ पर वो पाड़ियों के बारे में बात कर लेते हैं उत्री सरकार तर्ट पर अगर बात कि जाए तो यह पाड़ियां है उत्री सरकार तर्ट वाली यहां की उडिसा यहां पर जो पारियां अगर बात कि जाए तो आंध्परद्प्रद्थ वाले चेत्र में देख जाएंगी आपके सेवाराय और तिरुमलाई पाडिया यह यह पर जो पाड़ें देखने हैं जवादी शेवर और सिरुमली ठीक है तमिलाड़ की पाड़ियों में यह पाड़ी जिसमें घारो खाशी जैंतिया और पटकाई बूम पाड़िया आ जाती है ठीक है छली देख लेते हैं पूरुतर की पाड़ियों ये पहाडियां हमाले परवत का ही इस्सा है क्योंकि हमाले परवत जो हता है इस तरह से जाता है और ये क्या कर जाता है चाप के आकार में हाँ पर जाता है इस तरह से मिल जाता है क्लिए हुआ तो ये पहाडियां जो है, माला एक परवत का ही हिस्सा है, ये पहाडियां मुख्यत है, पांच राजियों फेली हूँ, कौन-कौन सी राज हैं? मेगाले, असम, नागालेंड, मनिपुर और मिजुरम, इच दिखा जेता हूँ, आपका मेगाले, एक मिणड़, असम बाला चेत इनको गारो खासी जहिंतिया की नाम से जाना जाता है मेगाले में इनको गारो खासी जहिंतिया की नाम से यहां पर यह मेगाले में गारो खासी जहिंतिया की नाम से इनको जाना जाता है जैनती पाडियों को कुछ भाग असम में भी है जैनतिया पाडियों का कुछ भाग क्या लुसाई पहाड़ियों के नाम से यहां पर दिखा देता हूँ मैं आपको नागा पहाड़ियों मिजो और यहां पर थोड़ी देखने को मिलेगा आपको लुसाई पहाड़ियों ठीक है पटकाई पहाड़ियों को हिमाले परवत हिमाले पहाड़ियों के मियामार में पढ़ने यहां उनको किस नाम से जाना जाता है अराकान योमा के नाम से जाना जाता है ठीक है चलिए बात करते हैं भारत के प्रमुख पठारों के बारे में देख लेते हैं कुछ पठार हैं जैसे कि बंदिलकंड का पठार मालवा का पठार दक्कन का पठार बगेलखंड का पठार फ् पठार बिंद्यांचल बगिलखंड का पठार चुटानागपूर का पठार मेगाले का पठार महराष्ट का पठार डंकारिन का पठार तेलंगाना का पठार करनाटक का पठार तमिल नाडू का पठार यह कुछ इसमें पठार है जो कि हम यहां पर देखने वाले हैं तो पस्य में आपको अरावली इदर आपको देखने को मिल जागा बिन्यान चल ठीक है आईए समझते हैं यह मद्ध प्रदेश राज्जी में इस्तित है कौन सा मालवा का पठार यह जो आलमों की चट्टानों का बना हुआ है कौन सा मालवा का पठार इस इस से चंबल काली सिंध बेदवा क्या नदिया निकलती है इसकी सीमाओं का निधार उत्तर में अरावली दच्छड में बिन्यान चल सिर्डी तता पूर में बंदेलकंट पठार की द्वारा किया जाता है यानि की सीधा समत्रव यह है कि आपका इस तरह से मालवा का पठार है मालवा के पठार में उत्तर में आपका अरावली सिरेड़ी, दच्छड में आपका बिंद्यांचल और पूर में आपका बगेल खंड का पठार जो है पिरमुक रूप से देखने को मिल जाता है दिखा देता हूं में फिर से मालवा का पठार है यह उत्तर में अरावली, दच्छड में बिंद्यां चल और यहां पर जो है बुंदिर्खंड का पठार देखने को मिल जाता है तीन ओर से यह सीमाय बनाता है ठीक है कहां पर इस्तेत है मत्रदेश राजी में इस्तेत है चले आगे बढ़ते हैं इसी महीं इस पठार में बहने वाली जो नदियां है उत्तर पूर जिसा में बहते हुए यमना नदी में जाकर मिल जाती है यहां पर मैं दिखा देता हूँ इस पठार में जो नदियां आती है यहां से एक नदी है यह है आपकी चंबल जो नदी है इस इस पठार में बैने वाली नदिया जो है उत्तर पूर्दिसा में बैतुई यमना नदी में जाकर मिल जाती हैं, इन ही नदियों के प्रवह के गाड़ यह है पठार जो है अने के स्वानों पा क्या है उबड़ खावड हो गया है और बड़े बड़े बीहड और खड़ बन है यह जो नदी है जिसमें चंबल लदी बैती थी तो जो आपने अक्सर सुनाओगा चंबल के डाकु जो होते हैं चंबल के बीएड में रहते हैं तो इस तरह के जो बड़े बड़े यानि कि आपको देखने को मिल जाएंगे यह इस तरह से यह देख रहा है यह मालना बड़े खड से महसूस होंगे यह इस तरह से अंदर पानी घुष जाता है यह बहुत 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 अंदर गहराई में चला जाएगा तो यह आप नाले का अपरदन यानि की अपरदन कैसे हो रहा है बतला हम अंदर नालियां बना लिए और उसके बाद अंदर ये अंदर क ठीक है चली साचू बात करते हैं बुंदेलकंड बगेलकंड का पठार के वारे में आपको पताद दिया था मैंने मालवा का पठार महराश्ट वाले छेत्र में आपको देखने को मिल जाएगा अब नालिका अपरदन का एक पुर्मु खुधार है बुंदेलकंड बटा ठीक है यह भुबाग जो है गंगा के मैदान तक ता नर्मदासção घर्थ के बीच इस्थित बेंदे बलुआ पत्तर के कगार यानि कि ढाल पर पाई जाती है ठीक है यहां के कटकों पर सूर कटक की यानि कि होक बैक या सूर सूकर कटक की समचना मिलती है यानि की कटक है आप फिर सूकर कटक पाए जाते हौक बैकी सनचना पाए जाते हैं किसके इनके कटकों पर किसके बुंदेलखंट और बगेलखंट के कहां पर पाए जाता है मालगा के पठार के उत्तर में बुंदेलखंट और पूरभी भाग में आपका बगेलखंट का पठार देखन को मिलता है लेकिन इसका कुछ बाग जो है कुछ बाग जो है बिहार उडीसा पच्छी मंगाल में भी पाया जाता है जैसे कि यहाँ पर यह मुख्य बाग क्या है यह आपका चारकंड वाला चेत्र है यह प्रमुक्रूप से यह पाया जाता है लेकिन इसका कुछ बाग जो है बैहार में देखने को मिल जाएगा यहां पर मैंने क्या बताये यहाँ आप इस तरह से आती है और यह प्रिष्ट कर जाती है ठीक है छ्टा नाकपुर क्यों। फन्हें क्वित वाली अगर बात की जाए तो लोहां कोईलñas अब्रकत अमगा यूरेनियम तथा Tungsten फ्रोमक है चलिए आगे बात करते हैं राज महल की पाडियां इसकी उत्री सीमा बनाती है किसकी छोटा नाकपुर की पठार की यहाँ पर राज महल की पाडिया देखने को मिल जाएंगी छोटा नाकपुर की पठार की उत्री पाडिया बनाती है यहाँ पर गौंडवाना काल का कोईला है काल के कोईला बंडाने से लिए इस पठार को भारत का रूर पिर्देश भी कहते हैं भारत का लगवक तीन चौत्याई कोईला तीन चौत्याई कोईला जो है यहीं से निकाला जाता है कहां से छोटा नागपुर के पठार से इस यह पठार जो है कई छोटी छोटी पठारों मे से जारीबाद यहां पर दख्षड में देखने तो रांची का पठार और कूर अर्मां का पठार ठीक है यह हो की चुटी सी शेयर गषब को व्याजने का बेख लेते हैं, मेजने का पठार यहां सिलान का पठार ठीक है मेजने का बठार को इसलां का पठार को जाए देख से इस तरह से इस तरह से इस तरह से तो ये बीच में कुछ वाग कर जाता है और जा कर चाकर क्या होता है इस तरह से मेगाले में फ्यला हुआ है ठीक है तो आईए देखते हैं तो मैंने क्या बता है यह है प्राइदी पठार का उत्तर पूर्गी और विस्तार है प्राइदी पठार का क्या है उत्तर पूर्गी और यह विस्तार है क्योंकि प्राइदी पठार हमारा इस तरह से आ जा है मालदा गैप के द्वारा अलग होता है इसे इसे गारो खांस गारो राजमहल गैप भी का जाता है किसे आपका किसको का जाता है जो गैप होता है माल लीजे ये है आपका पूरा पिराईदीप ये पठार पिराईदीप पठार जो है इस तरह से यहां पर सिलांग का पठार जाता है बीच में जो गैप पड़ा हुआ है उसको क्या कहते हैं गारो राजमहल गैप भी कहा जाता है इसको क्या कहा जाता है मालदा गैप भी कहा जाता है किसको यह जो बीच में गैप है इस पठार के पश्चिमी वाग में गारो खासी जैंतिया तता पूरी वाग में मिकर और रेगमा पहडिया ऐं कौन सी आपके सिलोंग पठार के रिम पथार केस्षमी वाघ कौन सा यह ? he 5יה और पूरी वाग की बात करें तो मिकर और रेगमा पाड़ियां पाई जाती है वैं पूरी वाग की बात करें तो गारों खासी जैंतियां इस पठार पर फिर्मों को पाड़िया है, सिलोंग पठार की अगर बात की जाए तो सिलोंग पठार जो है उन्नीस सो इक सट मीटर, सिलोंग पठार पर उन्नीस सो इक सट मीटर, उन्नीस सो इक सट मीटर, उन्नीस सो इक सट मीटर, उन्नीस सो इक सट एक क्या है, सिलोंग क्या है, एक सिखर है यानि कि चोटी है यानि कि मेगाले पठार की सबसे उची चोटी जो है वो कौन सी है वो है सिलांग सिखर ठीक है जिसकी उचाई कितनी है 1961 ठीक है खासी पाड़िया मद्दिकाबाद मेज की तरह है जिस पर सिलोंग सहर बसा हुआ है गारो गारो खासी और जैंतिया ठीक तो जो जो खासी है इसका जो उपरी भागे कैसा है इस तरह का सपार्ट है जिस पर क्या बसा हुआ है सिलोंग सहर बसा हुआ है इस पठार के त पांच पहाड़ी आती है ठीक है कौन को मैंने बताई है आपका गारो खासी जैंतिया मिकर और रहिमा इतनी काफी है यह लिए टंड का रहने का पठार देख लेते हैं टंड का रहने का यह उडीशा च्छाथ तेलंगाना साथ आंध प्रतिस में लगवक नवासी हजार बार कि पहला हुआ है यह इस तरह से ठीक है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा आंध प्रतेश उडीशा तेलंगाना च्छतिस गर्ड़ ठीक है समझ रहना चलिए तो यह है उडीशा च्छतिस गर्ड़ तेलंगाना अंध प्रतिस में लगवक नवासी हजार बार क्यों में पहला हुआ है इसके तरह अबूज मार की पहाड़ियों में वेला डिला रेंच के पास उच्छ कोटी का लोह एस का जमाँ पाया जाता है कहां पर आपके डंड कारन के पठार में इस शेतर की प्रमु नदी की अगर बात की जा तो इंद्रावती है इसके अलावा तेल उदा कारन के पठार के अंतरगती आता है बस्तर का पठार भी डंड कारन के पठार के अंतरगती आ जाता है किसके डंड कारन का दक्षड वाला भाग जो क्या कहला था बस्तर का पठार कहला था चलिए आगे बढ़ते हैं दक्कन का पठार देख लेते हैं दक्कन का पठार या दक्षिड का मुक्य पठार दक्कन का पठार या दक्षिड का मुक्य पठार देख लेते हैं आई समझते हैं दक्कन का पठार या पठार तापी नदी के दक्षिड में यहां पहले तो आपको तापी नदी एक हलका सा बत इस तरह से ये एक सीमा बनता है इस तरह से ठीक है आईए समझते हैं किलिर करते हैं यह पठार तापी नदी के दक्षिड में तिरोजा का रूप में फैला हुआ है इसके उत्तर पश्चिम में सत्पड़ा परवस्रेडी बिन्यांचल परवस्रेडी उत्तर में महादेव ठीक है पूर्वी भाग में पूर्वी घाट पश्चिम में पश्चिमी घाट इसकी सीमा बनाते हैं यह पठार जो है लावा से बना हुआ है फिर से बता दू मैंने क्या बताया दक्र का पठार या पिर दक्षिड का मुक्र पठार जो है उत्तर में इसके क्या है बिन्द्य जान चल महादेव और मेकाल ठीक पूर्व की तरफ जाए तो पूर्वी घाट पस्चिम की तरफ जाए तो आपका पस्चिमी घाट इसकी सीमा बनाता है बीच में आपका पढ़ जाता है ये दक्कन का मुख्य पठार ठीक इस तरह से इस तरह से ठीक है दक्कन का मुख्य पठा चल उत्तर में महादेव और मकालू पूर में जो है पूर भी घाट पश्चिम में पश्चिम की सीमय बनाते हैं यह पठार जो है लावा से बना हुआ है ठीक है इस विसाल पठार की डाल जो है पश्चिम से पूर की और पश्चिम कौन सा है यह है पश्चिम ठीक पश्चिम से पूर की और मतलब इस तरह का बना हुआ है इस तरह से पश्चिम से पूर पश्चिम से पूर समझना ना यानि कि यह हमाल लीजिए यह है आपका पठार पठार पश्चिम और यह पूर तो पश्चिम से पूर की और यानि इस और की लिए है ठीक है तो इस यहां से जितनी भी नदीया निकाते हैं आपको पता किस ओर जल गिराती हैं आपका बंगाली खाड़ी में तो मैंने कहता है इस विसाल पठार की ढाल पश्चिम से पूर की और बैती है और इन नदीयों ने अपनी घाटियों काफी गैरा कर लिया पूरे दच्छी पठार को क्या है कई चोटे-च का पठार हो गया तेलंगाना का पठार हो गया और करनाटक का पठार हो गया फिर से बता दूँ मैंने क्या बताया आपका जो ये दक्कन का पठार है इसका ढाल किस और है इसका ढाल जो है ये पस्चिम ये पूर पस्चिम से पूर की और ढाल है पस्चिम से पूर की और ढाल है जैसे कि मैंने बताया महा नदी, महा नदी, कहां मर गई भे, महा नदी, गोदावरी, किसना, कावेरी नदिया क्या करती है, पश्चिम से निकलती है, और पूर में बंगाली खाड़ी में जाकर गे जाती है, इन नदियों ने क्या किया है, इस पठार को छोटे छोटे भागों का पठार करनाटक का पठार और महाराष्ट का पठार तो आई एक एक करके देखते हैं कौन सा मैंने क्या बताया सहाद्री यानि कि पक्षमी गाट को छोड़ कर और कौंकर्टत को छोड़ कर पूरे महराष्ट में क्या फैला हुआ अब कर त्कन का पठार वाला भाग फैला हुए है जिसको दकन के पठार के महराश्ट के पठार के नाम से जानाँ जाता है, फिर से बतानों कौंकर तथा क् possível यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी अ जो आइग आज गार्ज में फैला हुआ है इस पठार के पाँच छोटे चोटे वागया कौन से माराष्ट के पठार की माराष्ट का पठार किसका वागया आपके दक्कन का पठार का सबसे पहला जो आ जाता है वो है अजंता की पाड़िया यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी अजंता की पाड़िया ठीक है समझ रहा ना अजं कहते हैं इसको इसका महादेव उच्च भूमी इसके कुछ प्रिमों क्या है आपके यहां पर देखो अजन्ता सत्माला पहाड़ियां बाला गाट अहे मतलगर गोदावरी यहां से नदी निकलती है तो गोदावरी की घाटी यह कुछ में रूपके क्या हो गए आपके इसके छ सामिल नहीं किया था माहराश कर रुपके पाड़ सियाद्री पहड़ी यानि कि पक्षी मी घाट और सियाद्री पक्षी में जिसको एम सामिल नहीं हुता है मुल्यान गिरी 995 मे defa बाबाबुधन की पहाडियों की सबसे उंची चोटी है अब बाबाबुधन की पहाडियों की सबसे उंची चोटी है यहाँ पर यह बाबाबुधन की पहाडिया जो कि यह आपका करनाटा पठार के तहत करनाटा को केरल में यह फैला हुआ है दक्तन के पठार का भाग है समझ पार रहा ठीक है और बाबा बुदन की पहाड़ीयों की सबसे उची चोटिया कौनसी मूल्यान के रिभी नेक्ट बात करते हैं ते लंगाना आंदर पठार के बारे में बात कर लिए ते लंगाना आंदर प्रजाइस का पठार ठीक यह चेत्र जो है इस तरह से दो भागों में तता रायल सीमा उच्च भूमिया रायल सीमा पठार एक समतल भूमिय है यहां से महानदी बेसिन के बारे में बात कर लेते हैं यहां से महानदी आपकी निकलती है इस तरह से यह बैती हुए आती है और यह इस तरह से यह इस तरह से अपना महाना बना लेती है ठीक है महानद पहाड़ियान इसकी रचना दारवार की पहाड़ियां इस्तित हैं इनकी रचना काई से हुई है लुए है इतनी तनिकरी के लिए कफिया आ है है हाँ भात्ति दीफ समूं के बारें बात करते हैं इंडियन ऐसलेंड्स आए समझते हैं सुन है भारती दीफ समूं भारत मुक्ष इस तल के अलावा मितलब भारत का ये मुक्ष Wahand है इस तरह यह हिंदमाद सागरबाले चाहता है यह हिंदमाद सागरबाला तो मैंने क्या बता है भारत में मुखिस्तल के अलावा हिंदमाद सागरबाला में बहुत से दीब हैं जो कि क्या है भारत के कप्चे के हैं ठीक है तो भारत में बरतमाने में कुल बारेसो आठ दीब हैं निर्ज है था कि भारत जो आपका क्या है हिमाले है हिमाले इस तरह से चलता चला जाता है चलता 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 है और चाप के आकार में इस तरह से चला जाता है हिमाले जो है दच्छिड में जब जाता है और मियामार में छुप्षवला है हिमाले का ही भाग है जिसको अराका नियुमा के ही भाग है वही अरब सागर अरब सागर के जो दीप है वो पिरवाल भित्यों के जमाब से बने हुए दीप है दोनों में अगर अंतर देखें तो मैं पिने क्या बताया कि जो अरब सागर के जो दीप है अरब सागर के दीप पिरवाल भित्यों के निर्मा पिरवा हुआ हुआ है इसमें पंगाली खाडी में बहुत से दीब ठीक है जो भाग किसके हैं आपके हिमाले के जो की क्या है दच्छिड में बिस्तार जिसको किस नाम से जाना जाता है अराकानियुमा के नाम से इसके अलावा गंगा के मुहाने पर कुछ दीब मिल जाएंगे मननार की मुख्य हुआ गे इसके अलावा भी भारत के कुछ छेत्र हैं जो कि क्या है भारत के कबड़े में जैसे कि बंगाली खाड़ी में कुछ दीब मिल जाएंगे इसके बाद बंगाली की जैसे अंडवानिक ओबर दीब समुए इधर अरब सागर मिल जाएंगे लक्षी दीब कुछ नदी के महाने पर है कुछ नदी के अंदर दीब हैं तो इस तरह के दीब हैं तो आइए समझते क्लियर करते के का चलिए बंगाल की खाड़ी के दीब देख लेते हैं सबसे पहले इसमें बात करते अंडवान निंगो बदीब समुए मैं आपको दिखा दूम, इस तरह त़् प्हला हुआ है, यह है आपका अंडबान, अंडबान में एक, दो, तीन, चार्थ दिख जाएंगे, उत्तरीं अंडबान, Kombatzyं अंडबान, फिपन या कार की बात की जाए तो कार निकोवार दीप की बात की जाए तो निकोवार दीप समूँ, कार निकोवार, ग्रेट निकोवार, लिटल निकोवार, ठीक है, तमाम छोटों बोटे दीप हैं, आई ये देखते हैं, ये दीप समूँ जो है, दस डिगरी चैनल से क्या होता है, लिटल अंदमान को निकोवार से अलग करत तो 10 डिग्री चैनल जो है कार निकोबार तथा लिटल अंडवान या का है जो लगू अंडवान है उसके बीच में तो फिर से बता दूँ 10 डिग्री चैनल लिटल अंडवान और कार निकोबार के बीच में है इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं अंडवान को निकोबार से कौन सा चै देता है और डंकन पास छोटा अंडवान वा बड़ा अंडवान के बीच में इस्तिता है फिर से बता दू मैंने क्या बताया यहां पर मैंने बताया यह आपका निकोवार तीप समूँ यह अंडवान तीप समूँ अंडवान और निकोवार के बीच में धर्टीरी चैनल है यह जूम करते हैं तो सबसे दच्छिरतम बिंदु जो है आपका ग्रेट निकोबार ग्रेट निकोबार पर आपका इंद्रा पॉइंट इस्तित है जो की भारत का सबसे दच्छिरतम पॉइंट है इसके बाद डंक डंकन पास जो है छोटा अंडमान और मद्य अंडमान के बीच मे आईए मैं दिखाता हूँ आपको डंकन पास यह है आपका डंकन पास ठीक छोटा अंडमान का है लिटेन अंडमान और बड़ा अंडमान ग्रेट निकोबाद ग्रेट ठीक है इस तरह से कहाँ पर है आपका यह डंकन पास है ठीक यह इस तरह से यह इस तरह से ठीक है डंकन पा या सेडल पीक अंडमान निकोवर दीप समु की सबसे मूची चोटी है कितनी है सास सो बत्थिस मीटर फिर से बता दूँ आपका जो यह आपका देखने को मिल जाएगा बड़ा जो अंडमान है बड़ा अंडमान जो हैं यहां पर देखने को मिल जाएगा पेरनदी और नार सो रहा है बेरंदीब केसा सक्री जोनम फिर ङकरण का जेलां इस की कभी भी इसमें पिसपोर हो सकता है ठीक है और यहीन पर आपको क्या मिल जाएगीा बेरंदीब पर सबसे उंची चोटी अंडमा निकोबर और समूव क्या कहते है इसको से यै बात Mire लेंड फॉल दीप अंडवा निकोबर दीप समू का सबसे उत्री दीप है यहाँ पर दिखा देता हूँ लेंड लेंड फॉल दीप अंडवा निकोबर दीप समू का सबसे उत्री दीप है सबसे उत्री दीप यह है मैं हमार से कोको जलमार्ग द्वारा अलग होता है मैं हमार से कोको जलमार्ग द्वारा अलग होता है आई यह दिखा देता हूं मैं कोको जलमार्ग यह मैं हमार से क्या हो रहा है इस तरह से कोको दीप समू कोको जलमार्ग से या कोको चैनल से अलग हो समूं में कितने हैं 19 दीप है जिसमें निकोवर सबसे बढ़ा है मद्य अंडमान निकोवर दीप समूं का सबसे बढ़ा दीप है मद्य अंडमान जो है यह है मद्य अंडमान ठीक है अंडमान निकोवर दीप समूं का उत्तरी अंडमान मद्य अंडमान और दक्षडी अंडमान और लिटेर अंडवान तो मद्द अंडवान जो है इसका सबसे बड़ा दीप है ठीक है दच्छडी अंडवान में इस दीप समू की राजधानी पोर्ट बिलेयर इस्तित है किसकी आपकी पोर्ट बिलेयर जो है राजधानी किसकी है अंडवान निकोबर दीप समू की राजध पर तथा न्यो मूर दीब गंगा घंघाम बंकथ लिद्टा पर हैं इस पर भारत तथा बंगला ग्लादिस के बीच विवाद है है हाली में निकल कर आया है मैं फिर से दिखा दूँ गंगा सागर दीब कहा है उगली के महाने पर उगली नदी का है इस तरह से यहां से एक नदी निकलती है यह इस तरह से यह इस तरह से उगली नदी के महाने पर क्या है गंगा सागर्दीप ठिक उगली नदी के महाने पर गंगा सागर्दीप और गंगा नदी के महाने पर क्या है गंगा बिरम नदी के महाने प तरह है यहां पर कहा है इस तरह से यह चेन नहीं के पास उत्तर में देखेंगे तो स्री हरी कोटा दीब है ठीक है नेल लोर के पास इस पर क्या है इस रो का अंत्रिच अनुसंदान केंद्र है जिसका नाम क्या सतीज धन्रवन अंत्रिच केंद्र भारती अंत्रिच अनुसंद नक्स और बैग्यानिक 37 दवन की मिरत्यू के बाद उनके सम्मान में इस दीप का नाम बदल दिया क्या नाम बदल दिया है 37 दवन अनुसंदान केंदर ठीक है चलिए नेक्स बात करते हैं आके बहुं में इस तर उपग्राइब प्रिछे पढ़यान जी एस एल बी यानिकी जी बीलर दीप को अबदल कलाम आइसलेंड के नाम से भी जाना जाता है जहां से मिसाइलों का परिछड किया जाता है मिसाइलों का परिछड किया जाता है ठीक है कहां परिस्ते था यह चांदीपुर में बीलर दीप का नाम बरतमान में क्या कर दिया अबदल कलाम आइसलेंड इतनी जनकारी कापी है देखते हैं अअरप सागर के दीव देख लेथैं अरप शागर के इफ घर पड़े में जुम करके यहां पर दिखाता हूं लक्षी दीप यहां पर यह चेत्र जो है लक्षी दीप आला है इस तरह से है गई सारे स्यमें चोट्ट चोटी दीप हैं इसमें का सारे धी दींब में चोट्ट करके दिखता हूं हमें आपको यह पकवर्ति यह याँ पर कवरति जो है लुश्षी दीप की राइता हुं यहासी बर कि देप इंद्रोथ दीप समू लच्ची दीप का सबसे बड़ा दीप है यहां पर दिखा देता हूं एंद्रोथ या इंद्रोथ यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा यह है आपका एंद्रोथ दीप समू ठीक है एंद्रोथ यह इस लच्ची दीप का क्या है सबसे बड़ा दीप यह पर आपको देखने को मिल जाएगा मिनी कोय है मिनी कोय तस अन्यृ किसका लक्षीडीब का इस तरह से क्लियर हो राया है थिक्षे जो लक्षीडीब के सेश्डीब नो डिग्री चैनल से क्या होते हैं अलग होते हैं यानि कि यह जो ऊपर का हिस्सा है ऊपर का जो मैं हिस्सा दिखा दूँ यह है आपका लक्षदीप के बाकी और नो डिग्री चैनल जो है बीच में है यहाँ पर मिनी कोई जो है लक्षदीप का ही बाग है लेकिन नो डिग्र चैनल क्या करता है इसको सेस जो दीप है उनसे अलग करता है नेक्ट बात करते हैं आठ डिग्री चैनल जो है माल दीप से क्या होता है माल दीप से अलग हो जाता है मिनी कोई को अलग करता है ठीक है चलिए सबसे उत्तर में अगर देखें सबसे ऊपर में सबसे उत्तर में इस दीबी सबसे उत्तर में है अमीन दीबी दीप समु का एका भागे आपका लक्ष दीब का भागे इतनी जानकाली काफी है कुछ अनिदीब देख लेते हैं पस्चमी तर्टीदीब बैर टर्न कोस्टल आइसलें पीरम बेसला काटियावाड चयत्र में कच्छ वाल चथ्र कच्छ वाले में यहां पर लो खंबात की खाड Süddyo काटियावाण बाला। यहां पर खड़िया बेट और अलिया बेट नर्मदा томल कंड़ के हैं ठीकर्ट इस फ्रक में से नेक्ट वाद करते हैं घनगा नदिक है डील्टा पर देख करने तरह से तरह से अजा यहां पर बात करतें ईडा के वांडेण चों है आपका मनारी खाड़ी में देखने को मिल लएगा यह मनारी खाड़ी याँ पर देखने को मिल लाए खच्छा-धी कम Traffy मैं इस तैने है दीप बार्स Hybrid स्री ृस्टर कीया कर दिया थे दिया था लेकिन भारत और स्रीरणका जो थे दोनों ब्रेqs के आप लोगों उसा दॉनों देशों के वीच यह स्थिति बनती है कि यह दीब डॉनों देशों के आजा नोहने तक इए लेकिन जब निसो सेयतालिस में भारत और सीरिलंका निसो ड्यास में आजाद हो जाता है तब यह देश इस पर क्या वताते राधिकार जाता है दें इस देस्ट को कारवाही आदेस के तRE सृलनका को दे दिया जाते हैं ने भारत ने क्या किया चाट, सृलनका पर लेकिन संसद में है कि जब भारत देश क्या था दोनो भारत और स्री लंका यह घुलाम थे 1947 में आपका भारत हो जाता है Gobierno 1993 में आपका स्री लंका हो जाता है फिर बाद में कहते है मे cens सोorms कारबाय आदेश कook पारइबゃ दे दिया जाता है लेकिन भारती संसद है उसके द्वारा किसी भारत का जो अंग है अगर किसी को देना है तो एक संसद में कानून पारित करना पड़ेगा ठीक है तो मैंने क्या बताया लेकिन इसका संसद द्वारा अनमोदन यानि के अप्रूबल नहीं कराए गया था इस आधार पर हस्ताना अंत्रड की हो रहा है मैं सोचता हूँ इसी में ही हम निवट लेते हैं अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए नमसकार चैहिंद और पंदे मात्रम और पीडिये बगएरा को चाहिए कुछ भी नोट्स बगएरा चाहिए तो नीचे कमेंट वक्स में आप दे सकते हैं और कोई ज